कॉमन सेंस ये कहता है कि अंडे को ड्रॉप करने से वो नीचे गिरकर टूट जाता है, बट असल में साइंस के हिसाब से अंडा तो कभी नीचे गिरता ही नहीं, बल्कि पृथ्वी ऊपर आके अंडे से टकरा जाती है।
क्या सच में? वेल चलो इसी से पूछ लेते हैं।
जो अंडा है, जब आपने उसको छोड़ा तो वो ऑटोमेटिकली इनर्शिया में चला गया।
हम्म। लोग समझते हैं कि आपस में हम कॉम्पिटिटर्स हैं।
अभी ऐसा हो गया कि हम अपने राइवल्स के साथ भी कोलैबोरेट कर रहे हैं। चीजें, आप एक ट्रैम्पोलिन में पत्थर डालोगे तो पत्थर नीचे क्यों जा रहा है? क्योंकि Gravity है, वरना वो जाएगा ही नहीं ना नीचे।
Gravity के करेक्ट।
तो आप Gravity को एक्सप्लेन करने के लिए आप Gravity यूज कर रहे हो और बोल रहे हो देखो मैं Gravity समझ गया, मैं जनरल रिलेटिविटी को समझ जाऊंगा, ठीक है, because after all I am a बुद्धिजीवी। देखो कभी भी मैं एक चीज बताऊंगा, वैदिक वैदिक टाइम वैदिक टाइम्स में और इवन हिंदू धर्म में कभी भी ऐसे किसी को फोर्स नहीं किया गया है कि आप ये चीज में मानो, मानो ही मानो, अदरवाइज कॉन्सिक्वेंसेज होंगे,
हम्म। लाइक लाइक गैलीलियो के साथ हुआ।
राइट। अगर समझ लो अंडे को अपन शूट किए जो कि लाइक हजार हजार मील्स की रफ्तार से स्पेस में ऐसे ही ट्रैवल कर रहा है स्ट्रेट लाइन में, अब उसके बाजू में अगर अपन ने अर्थ ला लिया ना तो उसका जो डायरेक्शन है वो बदल जाएगा, वो अर्थ के तरफ जाने लगेगा।
हम्म।
उस ऐसा नहीं है उसकी स्पीड बढ़ेगी Gravity के वजह से, हाँ उसका सिर्फ डायरेक्शन जो है वो इस डायरेक्शन में आएगा, ठीक है।
हम्म। कर चलिए करेक्ट। तो गाइज आखिरकार आ गया है वो एपिसोड जिसके आप लोगों ने भर भर के, मतलब लिटरली बहुत ज़्यादा जो है एकदम मेरे कमेंट सेक्शन में हमेशा से भरे आए हैं कि कोलैब करो, साथ में बात करो गौरव के साथ। तो welcome to my podcast Gaurav के साथ, और ये गौरव के पास ही हम कर रहे हैं। तो गौरव, कैसा लग रहा है कि तेरे को अपने ही जगह पे बैठा के मैं podcast ले रहा हूँ?
यार बढ़िया लग रहा है, definitely was looking forward for this conversation. हमने बहुत डिस्कस किया इसके बारे में, डेट्स भी बनाए, लेकिन वो ऊपर नीचे के वजह से नहीं हो पाया, बट अभी फाइनली आ गए हैं। मुझे भी मेरे व्यूअर्स बोलते हैं कि यार थोड़े साइंस के कॉन्वर्जेशंस करो कौशिक के साथ, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस के जवाब हमें दो, मिस्ट्रीज़ के बारे में बात करो, एलियंस के बारे में, ब्लैक होल्स के बारे में, साइंस के पीछे जो वंडर होता है वो हम देखना चाहते हैं कि दो साइंस गीक्स जब आपस में मिलते हैं तो क्या स्पार्क्स निकल के आते हैं।
हम्म। तो सही बात है,
तो डेफिनेटली ये कॉन्वर्जेशन
बहुत ही अच्छी होने वाली है। और आज के इस वीडियो में हम ट्राई करेंगे कि जितने भी आपके कमेंट्स आए थे ना, जो जो आपने टॉपिक्स मुझे सजेस्ट किया इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पे, मैं चाहूँगा कि उन सबको जो है हम इस podcast में कवर करें।
यस
होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा। तो वीडियो स्टार्ट होने से पहले ही इस वीडियो को लाइक करो और लाइक किए बिना स्टार्ट मत करना। तो स्टार्ट करते हैं। लोग समझते हैं कि आपस में हम कॉम्पिटिटर्स हैं, बट हमारा शुरू से ही ऐसा रहा है कि कंपटीशन जैसा कुछ है ही नहीं।
हम्म
हमारा काम था कि हम लोगों को, मतलब एक यूथ को एक डायरेक्शन देना, क्योंकि अगर बात करें शुरुआत से कि जब अपन मिले थे, याद होगा आज से काफ़ी साल हो गए, 2017 में, तो हमने कोइंसिडेंसली साथ में स्टार्ट करा था फरवरी में ही, और अभी भी अगर चैनल के सेक्शन में जाके कोई देखेगा तो वहाँ पे वो डेट सेम ही रहेंगे।
हम्म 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 हम्म। हम्म।
तो उस टाइम पे कैसा था, उस टाइम पे तो तेरे को भी पता है, मेरे को भी पता है कि साइंस जैसा इंडिया में था ही नहीं।
हम्म।
टेक्निकल थे, थोड़े बड़े अच्छे चैनल्स थे जो टेक्नोलॉजी पे बनाते थे,
I think बहुत कम चैनल्स थे, लेकिन वो भी क्रैक नहीं कर पा रहे थे, मतलब वो बहुत ही कम ऑडियंस तक पहुंच पा रहे थे।
क्रैक नहीं कर पा रहे थे। करेक्ट, हाँ हाँ हाँ,
कंटेंट भी उन, उनका ऐसा नहीं था कि एकदम परफेक्ट था, मतलब उसमें बहुत इंप्रूवमेंट्स आ सकते थे।
हम्म,
तो मेरे लिए तो ये पर्सनली मैंने ये चीज़ देखा था और मैंने ये चीज़ ने मेरे को मोटिवेट किया कि यार ये गैप को फिल किया जा सकता है।
करेक्ट, हम्म। और मेरे साथ ये सीन था कि जैसे साइंस के लिए बहुत ज़्यादा प्यार रहा है मुझे। मैं स्कूल्स में भी रहता था तो मेरे को साइंस से ही ज़्यादा प्यार रहता था, खास करके ज्योग्राफी जब से हमारा स्टार्ट हुआ था, सिक्स स्टैंडर्ड से स्टार्ट हुआ था, और ज्योग्राफी अलग से एक सब्जेक्ट मिला, उसको पढ़ने के बाद मेरे को बहुत सही लगा।
हम्म।
मैं कॉन्स्टिलेशंस को पढ़ता था, रात में हम छत पे सोया करते थे तो छत से मैं कॉन्स्टिलेशंस को देखता था, मुझे ये काफ़ी पसंद था।
हम्म।
और जिस टाइम पे अपन आए चैनल बनाने के लिए, मुझे याद था कि हमारी जब बात हुई थी पहली बार, मैंने अप्रोच किया था तुम्हें कि यार हमारा सेम चैनल है, और तूने देख के बोला था कि कोइंसिडेंस है।
हम्म। हाँ यार, मतलब छः साल पहले की बात है, लाइक जब भी तेरा मैसेज, तेरा मेल आया था बेसिकली, वो टाइम पे मेरे आई थिंक 700 सब्सक्राइबर्स थे, तेरे 500 थे।
हाँ।
तो वो टाइम पे हम सब दोनों के दोनों क्लूलेस यूट्यूब को लेकर, अलग अलग सुपरस्टिशंस, अंधविश्वास की शायद ऐसे करेंगे तो वीडियो चलेगा, शायद ये कंटेंट बनाएंगे लोगों को पसंद आएगा, कुछ आइडिया नहीं। मतलब यूट्यूब का पूरा का पूरा जो इकोसिस्टम ही था वो अपने लिए नया था, राइट।
हम्म,
और दोनों काफ़ी क्लूलेस से थे और हम वो भी एक ऐसे ऐसे टेरिटरी में वेंचर कर रहे थे जो कि टेरिटरी टोटली, मतलब जैसे जैसे हम समझ सकते हैं कि इंडिया के उसमें हम यहाँ पे वास्को डगामा थे, <laughs> राइट।
हाँ,
तो आ, काफ़ी इंटरेस्टिंग टाइम था वो, और वो टाइम पे बहुत कुछ स्टार्टिंग में सीखने मिला, बट कहीं ना कहीं ये चीज़ वो आ, फील कराया कि आ, कि यार कोई तो देख रहा है कंटेंट, मतलब है लोग जो कि सिमिलर पैशन शेयर करते हैं, राइट। ऐसे लोग हैं जो कि भाई ये सब जिसको स्पेस और जिसको साइंस फैसिनेट करता है। <laughs> I was like कि यार ये वीडियो कहाँ तक पहुंचा, यहाँ तक कैसे पहुंच गया ये वीडियो।
वही,
तो वो एक मेरे लिए भी मोटिवेशन था कि यार वीडियो पहुंच रहा है, लोगों तक पहुंच रहा है, क्योंकि मेरे नज़र में ऐसा था कि साइंस मतलब यार बहुत मेहनत करना पड़ेगा, मतलब साइंस का कंटेंट है ही नहीं।
हाँ। हाँ।
वो टाइम पे जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स थे वो मोस्टली कॉमेडी वाले थे, राइट, कॉमेडी का हो, व्लॉग्स का हो, तो ये सारी ये टेक्निकल हो गया, ये निचेस डेवलप निचेस थे, तो हमें मालूम था कि हम इस पे कंटेंट बनाएंगे तो हमें व्यूअर्स मिल जाएगा।
हाँ, कॉमेडी के थे ब्लॉग्स। हम्म,
लेकिन साइंस को लेकर कोई इतनी ऑडियंस थी नहीं वो टाइम पे।
करेक्ट, थी नहीं, हाँ सही बात है,
मिस्ट्री मिस्ट्री चलता था, सेंसेशनल कंटेंट चलता था, भूतों के बारे में हो गया, ये सब रहस्य हो गया, ये सारी चीज़ें, you know हाथ की रेखा है, ये सारी चीज़ें बहुत चलते थे।
बहुत ज़्यादा। हम्म,
लेकिन जो टिपिकल कोर साइंस है, जैसे जो हम जैसे मैंने मेरा जो फर्स्ट वीडियो था तो ग्रेविटी के बारे में था, उसमें ग्रेविटी को एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि ग्रेविटी क्या है।
ओके,
उसमें न्यूटोनियन पर्सपेक्टिव से एक्सप्लेन किया गया था। फंडामेंटल फोर्सेस के बारे में बात किया, एयरप्लेन्स फ्लाई कैसे होती है, बर्नौलीज प्रिंसिपल हो गया। तो ये सब कोर साइंस की तरफ जा रहे थे हम, तो वो टाइम पे था नहीं, तो ये चीज़ है। अच्छा, बिफोर मूविंग फॉरवर्ड, एक स्टोरी कंटिन्यू करने से पहले, जैसे तूने कहा कि आ, इस चीज़ को लेकर कि लोग कंपेटिटर समझते हैं, ठीक है, तो ये बात तो है, लेकिन आज के टाइम पे ना बात ऐसी है कि कंपटीशन, जैसे अभी अपन कल वहाँ पे क्रिएटर कैंप में गए थे तो काफ़ी सारे क्रिएटर से मिले, मुझे याद नहीं आ रहा किसने ये बोला था, लेकिन एक पर्सन ने ये बोला था, आई थिंक राज शमानी ने ही बोला था वहाँ पे स्टेज पे, ने कहा था कि अभी ऐसा हो गया कि हम अपने राइवल्स के साथ भी कोलैबोरेट कर रहे हैं।
हम्म। हम्म हाँ। हम्म
तो आजकल का, और ये हमेशा से ऐसा ही है, राइट, कोलैबोरेशन से हमेशा मार्केट बढ़ता है।
सही। बढ़ता है, करेक्ट,
इट्स नॉट कि लाइक कोलैबोरेशन से मतलब ओ मेरा कट, देखो हम कोई धंधा, हम प्रोडक्ट नहीं बेच रहे कि जैसे कि लोगों को, लोगों को एक दिन में एक ही पेन की ज़रूरत होती है, ठीक है, या एक ही माइक खरीदना है, तो मेरी कंपनी भी माइक बेच रही है, तेरी भी कंपनी माइक खरीद रही है, तो भाई इधर मार्केट छोटा हो रहा है, ऐसा नहीं है।
सही बात है। हम्म।
इट्स लाइक कि जितने लोग ज़्यादा साइंस की तरफ इंटरेस्टेड होंगे उतना लोग तुम्हारा भी कंटेंट कंज्यूम करेंगे, मेरा भी कंटेंट कंज्यूम करेंगे, दूसरे क्रिएटर्स का भी करेंगे।
ऐसा नहीं है, सही है, उतना ज़्यादा कंज्यूम करेंगे, करेक्ट।
सो, बहुत सारे लोग मे बी ऐसे भी बोलते हैं कि कुछ क्रिएटर्स है जो साइंस साइंस जॉनरा में थे नहीं पहले, लेकिन अभी आ रहे हैं।
हम्म।
तो मैं बोलता हूँ अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, इससे हमारा जॉनरा बढ़ रहा है, कम्युनिटी बड़ा हो रहा है।
सही बात है, कम्युनिटी बड़ा हो रहा है और इससे फ़ायदा सबको है।
Because आज के तारीख में कॉमेडी कंटेंट क्यों इतना चलता है? बिकॉज कॉमेडी क्रिएटर्स ज्यादा है जिन्होंने ये टेस्ट फैलाया है।
हाँ, फैला है, करेक्ट,
तो गाइज मतलब मैसेज यहाँ पे ये है कि आप कभी भी, आप हमेशा कोलैबोरेशन के तौर पे देखो। अब द रीजन मैं इतने कम कोलैबोरेशन करता हूँ वो मेरा नेचर है। कुछ लोग का नेचर ऐसा होता है, राइट, कि मतलब मेरा ऐसा है कि मैं अपने काम पे फोकस करता हूँ, मेरी उसके बाहर भी एक लाइफ है, तो मैं इतना ज़्यादा इस चीज़ पे ध्यान नहीं दिया। लेकिन आई थिंक अभी मूविंग फॉरवर्ड मैं भी सोच रहा हूँ कि यार ये प्रोफेशनली एटलीस्ट करना चाहिए और पुश करना चाहिए अपने आप को।
सही बात है। जैसे काफ़ी टाइम से हम बात कर रहे हैं आपस में, और देखो मालूम होगा काफ़ी पहले ही मैंने ये बोला भी था।
हम्म।
मैं यहाँ पे एक बात और कहना चाहूँगा, कुछ लोग ऐसा आते हैं जो कभी कभी ऐसा लिखते हैं कि यार तूने गौरव की कॉपी की है।
हम्म।
काफ़ी बार कोइंसिडेंसली हमारा मैच हो जाता है। अब इनको कुछ लोगों को पता नहीं होता कि एक वीडियो बनाने में आपको मतलब हफ्तों की मेहनत लगती है।
हम्म। हम्म।
तो कई बार ऐसा हुआ है कि जस्ट एकदम से ना मतलब टॉपिक मैच हो गए, मतलब तेरा एक दिन पहले आ गया, मेरा एक दिन बाद में आया, और उसमें ना मतलब पता नहीं इतने ज़्यादा नेगेटिव कमेंट्स, एक बार हुआ था मेरे को याद है, उसमें इतने ज़्यादा नेगेटिव, अब मेरे को पता ही नहीं था कि कोइंसिडेंटली कोइंसिडेंसली भाई वो एकदम मैच किया।
हम्म। हम्म। हाँ, वीडियो क्या है?
और मेरा ना मतलब उसमें जैसे ब्रांड्स का था तो मैंने उनको दिया और उन्होंने लेट कर दिया, मेरा भी सेम डे में ही जाने वाला था, लेकिन उससे पहले तेरा चला गया और फिर एक दिन रुक के मैं गया, तो काफ़ी ज़्यादा गया।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो वहाँ पे मैंने एक चीज़ देखा कि लोग काफ़ी ज़्यादा ना इस चीज़ को पॉइंट आउट करते हैं कि यार कॉपी कॉपी कॉपी। तो मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगा कि सबकी अलग अलग एनालिसिस होती है।
अभी आप देखोगे तो अग- अगर इंफोटेनमेंट कैटेगरी में बहुत सारे लोग हैं जो एक ही पॉइंट को बना रहे।
हम्म हम्म
अगर आप देखोगे तो द केरला स्टोरी मूवी आई थी, बहुत हाइप बना, बहुत सारे इंफोटेनमेंट कैटेगरी कैटेगरी में बनाया उन्होंने, जियो पॉलिटिक्स सॉरी, हाँ तो बनाया ना
हम्म जियोपॉलिटिक्स में और ये सब में तो कॉमन है ये, मतलब लाइक एक ही मुद्दे पे अलग अलग अपनी अपने एनालिसिस को देना, अपनी टिप्पणी देना।
देना, हाँ तो मेरा कहने का मतलब यही है कि यार देखो, कोई मेरे लिए थियरी चेंज नहीं होगी ना तेरे लिए थियरी चेंज होगी, हम दोनों का प्रेजेंटेशनल वे अलग है, हमारा बताने का तरीका अलग है, हमारे पॉइंट्स अलग होते हैं कि कौन सा बात मतलब तगड़े तरीके से बताना, कौन सा नहीं बताना है, कहाँ पे कौन सा ज़्यादा ज़रूरी है, है ना।
हम्म हम्म
तो इस तरह से काम करता है वो, चीज़ें ऐसी वर्क करती है।
बिल्कुल। देख
बट वही है कि लोग इसको कंपटीशन के तौर पे ले लेते हैं।
एग्जैक्टली. और ये चीज़ ना हर कैटेगरी में है और हर लेवल पे है।
हम्म।
जैसे फॉर एग्जांपल अब यहाँ पे लोग क्या देखते हैं, लोग नंबर्स देखते हैं, लोग देखते हैं कि अरे भाई ये क्रिएटर में ज़्यादा नंबर्स है इससे ज़्यादा, तो मतलब इसने इसका कॉपी किया है, मतलब वो वो लिंक हो जाता है।
हाँ।
अब कोई क्रिएटर का मेरे से ज़्यादा नंबर होगा, ठीक है, जैसे मेरे केस में वो चीज़ मैंने मैंने फेस की थी फैक्टेक्स के साथ फॉर एग्जांपल, तो वो टाइम पे फैक्टेक्स के व्यूज़ ज़्यादा आते थे मेरे मेरे मुकाबले, तो लोग ये बोलते थे कुछ टॉपिक्स में लेकर कि अरे ये टॉपिक कॉपी है करके, लेकिन मेरा वीडियो तो पूरा अलग होता था क्योंकि मैं हमेशा कोर साइंस के तरफ ज़्यादा ग्रेविटेट करता था और मतलब मैं हाँ एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
हाँ। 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 वही है, सबका एनालिसिस सबका अलग है।
अब यहाँ पे एक मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि ये चीज़ आप लोग को समझना है कि टॉपिक्स जो है, टॉपिक्स हर किसी के लिए ओपन है, उस पर किसी का कॉपीराइट नहीं है।
हाँ। करेक्ट बात,
टॉपिक पे, कॉन्सेप्ट पे किसी का कॉपीराइट नहीं हो सकता। हाँ, अगर आपने वर्बैटम स्क्रिप्ट को एक एक करके आपके फुटेजेस भी मैच हो रहे हैं तो वो गलत है, राइट, कि सब कुछ सेम है।
हाँ सही बात,
तो मोस्टली टॉपिक तो शफल होते ही रहेगा।
हाँ यही चीज़ है। लोग जो है एस्ट्रोनॉमी को अ, पसंद कर रहे हैं, लोग अ, इस चीज़ को रियलिटी में समझ रहे हैं।
हम्म
मतलब कैसा है ना, मैंने अभी रिसेंटली देखा था चंद्रयान जब लॉन्च हुआ था, कभी भी तेरे को कुछ सीखना है ना, कभी भी तेरे को जानना है कि ग्राउंड लेवल पे लोग लोगों की थिंकिंग क्या है, तो मेरे हिसाब से ना सबसे अच्छा है पान की दुकान पे जा।
हम्म
मैं रिसेंटली गया था एक पान की दुकान पे, आ, मैं खाता वाता नहीं हूँ, मैं वहाँ जस्ट गया था अपने दोस्त के साथ और हम वहाँ खड़े थे, तो जो अंकल्स हैं वो आपस में डिस्कस कर रहे थे और हमारे उधर जस्ट चंद्रयान लॉन्च हुआ था सेकेंड डे, वहाँ पे तगड़ा बारिश, मतलब एकदम, और थंडरस्टॉर्म्स हो रहे, बहुत खतरनाक वाला, तो बढ़िया ये हो रहा था।
हम्म
तो उसमें से आपस में वो लोग डिस्कस कर रहे, तो वो क्या कह रहे पता है, चंद्रयान कल भेजा ना इसलिए आज ऐसा हो रहा।
हम्म
मतलब सोचो कि लोगों की थिंकिंग अब कहाँ तक है कि वो इसको ब्लेम कर रहे हैं कि चंद्रयान भेजा इसलिए ऐसा हो गया, और उसमें उसमें डिबेट चल रहा है।
हम्म
तो ये सारी चीज़ें हैं, इससे इससे ये समझ में आता है कि लोगों में जो साइंस की जो नॉलेज है ये अभी भी काफ़ी कम है, बट धीरे धीरे ये बढ़ रहा है। लोग इसको जो है काफ़ी ज़्यादा पढ़ रहे हैं और समझदार बन, बन रहे हैं। क्योंकि जब मैंने स्टार्ट किया था तो ब्लैक होल के बारे में जब मैं पहला वीडियो मैंने बनाया था तो लोगों मैक्सिमम लोगों का उसमें रिएक्शन आया था कि भाई इससे पहले तो ब्लैक होल के बारे में हमने इतने अच्छे से जाना ही नहीं, लेकिन आज के दिन में अगर मैं बना दूँ कि ब्लैक होल क्या होता है तो लोग उसको शायद से ही देखेंगे, क्योंकि उनको ऑलरेडी पता है ब्लैक होल क्या होता है।
हम्म। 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 हम्म।
उनको ऑलरेडी पता है कि ब्लैक होल कैसे इवेपोरेट करता है, कैसे स्टीफन हॉकिंग की जो थियरी है वो क्या है, कैसे क्वांटम फ्लक्चुएशंस के कारण वो जो है बनती है।
हॉकिंग रेडिएशन।
हाँ, हॉकिंग रेडिएशन जो है वो वर्क करता है। असल में तो वही है, मैटर एंटी मैटर का जो क्वांटम फ्लक्चुएशन में हो रहा है उसी से।
हम्म।
तो ये सारी चीज़ें भी, हाँ हाँ, क्वांटम टनलिंग कह लो, मतलब बेसिकली आइडिया यहीं से आता है ना कि एक एक मैटर एंटी मैटर जो बनता है और क्वांटम फ्लक्चुएशंस होते रहते हैं, बनते हैं टूटते बनते टूटते आपस में डिस्ट्रॉय होते रहते हैं।
क्वांटम टनलिंग भी कहते हैं ना, क्वांटम टनलिंग के वजह से। हम्म।
तो जो वही चीज़ होराइजन के एकदम पास में होता है तो जो नेगेटिव मैटर है वो अंदर चला जाता है, पॉजिटिव जो मैटर है वो बाहर आ जाता है।
एनर्जी। हम्म।
तो इससे क्या होता है, जो नेगेटिव मैटर अंदर जाता है वो उतने ही अमाउंट ऑफ एनर्जी, मतलब मास जो है उससे माइनस करेगा, और जो पॉजिटिव बाहर आ जाता है उस लाइन से वो उतने ही अमाउंट ऑफ ये बाहर करेगा, उसी को हॉकिंग रेडिएशन कहा जाता है, सिंपल वर्ड्स में एकदम समझे। तो यही चीज़ है।
मैं मैं इस चीज़ को इस तरीके से देखता हूँ कि साइंस में ना, लाइक जैसे लोग बहुत सारे हैं, इंडिया की आबादी कितना वन पॉइंट थ्री फोर हो चुकी है अभी, शायद फोर बिलियन हो चुकी है।
हाँ। हम्म हम्म हम्म
तो इंडिया की, हाँ, इंडिया की आबादी इतनी है।
वन पॉइंट फोर।
अब इसमें से जो 95% लोग हैं ना, वो लोग को साइंस से ऐसे कोई वास्ता नहीं है, मतलब वो लोग के करियर का साइंस पार्ट नहीं है।
हम्म
फाइव परसेंट ही लोग रहेंगे जो लोग मतलब करियर में साइंस को यूज़ करते हैं। एक्चुअली में मैं बात कर रहा हूँ रिसर्च फील्ड के लोग जो रिसर्च में है।
हाँ।
हाँ, बाकी लाइक इंजीनियर्स वगैरह हो गया, मे बी वो एक सेट सिस्टम को फॉलो कर रहे हैं, लेकिन वो लोग ऐसा कुछ इनोवेट नहीं कर रहे हैं कि जिसमें उनको कुछ अलग ground breaking like PhD level की कुछ थीसिस लिखनी है।
नहीं कर रहे, राइट। हम्म
तो अब ये जो फाइव परसेंट लोग हैं, ये लोग नेचुरली बहुत ज़्यादा क्यूरियस, लेकिन बाकी के जो नाइन्टी फाइव परसेंट लोग हैं ना, ये लोग को साइंस के कुछ पर्टिकुलर चीज़ें ज़्यादा अट्रैक्ट करती है।
हम्म करेक्ट।
जैसे फॉर एग्जाम्पल ब्लैक होल्स हो गया, एलियंस हो गया, टाइम डायलेशन हो गया, आइंस्टाइन ने क्या क्या काम किए थे वो सारी चीज़ें हो गई ओवरऑल, फिर कॉन्शियसनेस हो गया, ठीक है, सबकॉन्शियस माइंड, ये सारी चीज़ें हो गई।
हाँ। हम्म
तो ये सारी जो भी लाइक मिस्टीरियस, सीमिंगली मिस्टीरियस चीज़ें हैं, ये लोगों को साइंस की तरफ अट्रैक्ट करके लाती है।
हाँ।
95% लोग इसी चीज़ में, इसी चीज़ के वजह से साइंस तक पहुंचते हैं।
हम्म
अब यहाँ पे वो एक बहुत अच्छी बात है, क्योंकि वहां से क्या होता है, वहां से ये चीज होती है कि लोगों का एक core cause and effect based rational mindset develop होने लगता है।
डेवलप होने लगता है।
Because कैसा है कि दो टाइप के फ्रेमवर्क्स होते हैं थिंकिंग, मतलब दुनिया को देखने का नजरिया, मेंटल मॉडल्स कह सकते हो।
हम्म
एक मेंटल मॉडल होता है जो कि पूरा इमोशनली ड्रिवन है कि मुझे फील हो रहा है ये होगा, तो मैं डिसीजन ले लूँगा, ठीक है। मुझे फील हो रहा है कि मुझे इंजीनियरिंग लेना चाहिए, तो मैंने डिसीजन ले लिया।
करेक्ट,
तो कहने का मतलब ये है कि उनका जो मेन लॉजिक होता है ना, वो ये होता है कि वो देखो कुछ कुछ डिसीजंस में हाँ आप अपने गट इंस्टिंक्ट को कर सकते हो, फॉलो कर सकते हो, लेकिन when it comes to making complicated decisions in life, जैसे आप, आप एक, आप यूट्यूबर बनना चाहते हो, अब आप सोच रहे हो कि कौन सा जॉनरा मेरे लिए सही होगा, तो आप ऐसा नहीं बोल सकते ना मेरा गट बोल रहा है कि मुझे शायद ये कंटेंट बनाना चाहिए, ठीक है, तो that would be a losing strategy, because आपने अपनी सिर्फ दिल की सुनी और बाहर मार्केट नहीं है, बाहर कुछ ऐसा है नहीं, आपके, आप, आपका दिल जो बोल रहा है उस प्रोडक्ट में कोई फंडामेंटल वैल्यू नहीं है, तो फिर आप हार जाओगे।
फॉलो करते हैं। हम्म हम्म correct है।
तो ये एक इमोशनल माइंडसेट होता है। इमोशनल माइंडसेट की वजह से लोग गलत, गलत जगह पे रहते हैं, मतलब गलत प्रोफेशन कर रहे हैं जो उनको पसंद नहीं है, गलत काम कर रहे हैं, गलत लोगों के साथ होते हैं, गलत फ्रेंड सर्कल, भाई बचपन का दोस्त है यार, गलत रिलेशनशिप में रहते हैं, ठीक है, नहीं भाई ये तो सही है, इमोशनल वो हो जाता है, अटैचमेंट हो जाता है।
हम्म हम्म सबसे बड़ी प्रॉब्लम,
तो ये इमोशनल माइंडसेट है आपका। और एक होता है आपका लॉजिकल माइंडसेट जो कॉज एंड इफेक्ट बेस्ड होता है। वो ये है कि वो हर चीज के पीछे ना एनालाइज करता है, सारे के सारे जितने भी एलिमेंट्स है उस डिसीजन मेकिंग को सपोर्ट करते हुए वो सबको रूट लेवल पे समझता है कि भाई क्या है क्या नहीं है, और उससे उसको उस पूरे डिसीजन को लेकर एक बहुत ही डीप पर्सपेक्टिव मिल जाता है। उसको सारे डिसीजंस के पीछे के जो अंडरपिनिंग्स है वो उसको समझ में आते हैं, और उसका quality of decision far higher होगा, फार बेटर होगा इन लाइफ।
better बेटर होगा।
एक और एक चीज मैं क्लियर करना चाहूँगा, देखो लाइफ में कभी कभार हाँ इमोशनल डिसीजंस भी काम में आते हैं, लेकिन you have to be conscious कि कहां पे क्या लेना है, कहां पे क्या नहीं लेना है। ऐसा नहीं है कि इमोशंस मतलब सब खराब। फॉर एग्जाम्पल, जैसे हमारे जो एथिक्स होते हैं, हमारे जो मॉरल्स होते हैं, जो हमें एक अच्छा इंसान बनाते हैं, बहुत बार वो लॉजिक के, लॉजिक के परे होते हैं, Right.
हम्म correct.
Logic for example, अगर आपको, अगर मैं एक सिंपल सी बात बता रहा हूँ कि फॉर एग्जाम्पल अगर आपको एक आईफोन चाहिए, आईफोन आपके सामने रखा हुआ है, ठीक है, दुकानदार का ध्यान नहीं है, तो आप चोरी करके लेके जाओगे क्या?
हम्म
<laughs> लॉजिकल माइंड तो बोलेगा कि यार, यार, यार ये तो नहीं देख रहा है, उसको मेरा फायदा हो रहा है, ठीक है, लेकिन तभी आपके एथिक्स मोरालिटी आ जाएंगे कि भाई मैं ऐसा इंसान ही नहीं हूं, मैं अपनी आइडेंटिटी क्यों खराब कर रहा हूं, मैं अगर ऐसा काम करूंगा तो कल को मैं, मैं, मैं किसी ने मुझे नहीं देखा लेकिन मैंने खुद को तो देख लिया ना।
इसे फायदा हो रहा है, हाँ सही बात, हाँ सही बात है।
तो हर चीज में आप लॉजिकली नहीं देख सकते, तो इमोशनल दिमाग भी है, लेकिन कुछ चीज़ों में आपको एक लॉजिकल रैशनल फ्रेमवर्क रखना बहुत ज़रूरी है, और वो मेरे ख्याल से 80% ऑफ द डिसीजंस में काम में आता है लाइफ में, और साइंस आपको वहां पे हेल्प करता है। तो ये जो आपका फाउंडेशन है, यही आपका, आपका साइंटिफिक अप्रोच है, क्योंकि साइंटिफिक अप्रोच आपको नॉलेज गेन करने के लिए हमेशा प्रेरित करता है, आपको चीज़ों के इनर वर्किंग्स समझने में हेल्प करता है, जिससे आपकी डिसीजन मेकिंग बहुत स्ट्रांग होती है।
हम्म
तो मुझे ऐसा लगता है कि हम जो चेंज ला रहे हैं ना, वो ये चेंज ला रहे हैं कि हम लोगों को क्वेश्चन करने पे मजबूर कर रहे हैं, इवन when वो सब्जेक्ट इवन when वो सब्जेक्ट डायरेक्टली उनके लाइफ में, उनके एकेडमिक्स में, उनके करियर में उनको बेनिफिट नहीं कर रहा, बट इनडायरेक्टली बहुत ज़्यादा कर रहा है।
मजबूर कर रहे हैं, करेक्ट। हम्म। देखो वही है वैल्यूज़ जो है उनको मिल रहा है और साथ ही साथ वो रैशनली थोड़ा चीज़ों को ऑब्जर्व करना स्टार्ट कर रहे हैं।
हम्म एग्जैक्टली।
ठीक है, अब चलो इस पे तो हम बहुत आगे, जो हमने बोला ना कि लोग जो है एलियंस वगैरह इनको देखकर ही आते हैं।
हम्म हाँ।
तो एलियंस से अभी पता है रिसेंटली मैक्सिको में दो कॉप्सेस, एलियन कॉप्सेस जो है रिवील किए गए, तो इतने छोटे साइज़ के थे।
हम्म
और इनका क्या है कि पार्लियामेंट में, मैक्सिकन पार्लियामेंट में इनको गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ने एलियन बोल के रिवील किया है।
हम्म
और ये जो है खदान में मिले थे, खदान के अंदर। ये सीन है, इसने बहुत ज़्यादा मतलब तूफान ला दिया ट्रेंड पे, अच्छा खासा मतलब लोग न्यूज़ पे न्यूज़ देख रहे थे, मुझे भी काफ़ी सारे मैसेजेस आए, मैंने ऊपर ऊपर अभी उसका डिटेल्ड एनालिसिस चल रहा है हमारा।
हम्म
बट यहाँ पे मैं ये पूछना चाहूँगा, ये जो एलियंस है तेरे को क्या लगता है, क्या एलियंस वाकई में हैं?
हम्म
क्या जैसे अभी रिसेंटली काफ़ी ज़्यादा एलियंस का बोलबाला चल रहा है, नासा ने भी एक यूएपी रिपोर्ट प्रेजेंट किया जस्ट मैक्सिको के रिवील करने के बाद, और नासा हमेशा यूएफओज को यूएपी ही कहता है।
हम्म हम्म
बहुत सारे वीडियो प्रूफ्स भी है जो कि हमें दिखाते हैं कि ऐसे स्पेसक्राफ्ट्स हैं जो एग्जिस्ट नहीं करने चाहिए थे, एरोडायनेमिक्स के हिसाब से वो होने नहीं चाहिए थे, जिस तरह से वो जितने स्पीड में टर्न्स लेते थे, हम शार्प टर्न्स, ऐसे ह्यूमन मेड कोई भी जो जहाज़ है या फिर कुछ भी कह लो, तो वो अभी तक पॉसिबल नहीं है, क्योंकि एरोडायनेमिक्स काम करता है ना भाई।
हम्म हाँ।
तो तेरे को क्या लगता है, क्या वाकई ऐसा है क्या, मतलब गवर्नमेंट ऑफिशियल्स जो है वो सच में कुछ छिपा रही है या फिर इसके पीछे कुछ और चीज़ें होंगी?
तो मुझे ऐसा लगता है ना कि ये सारी चीज़ें मिर्च मसाला है बस, लाइक ये ये एकदम it sells like hot cakes और इस वजह से ये बहुत ज़्यादा फैलता है। देखो, हर चीज़ के पीछे ना एक लॉजिकल बेस होता है, ठीक है। साइंस हमें यही सिखाता है।
हम्म।
अब जैसे तूने खुद ने बोला कि एरोडायनामिक्स के लॉज को ओबे नहीं कर रहा, ठीक है, तो हम अपनी एरोडायनामिक्स की जो थियरी है, जो एरोडायनामिक्स के जो भी प्रिंसिपल्स है, जो शेप्स एंड स्ट्रक्चर्स है, जो लिफ्ट लेने में हेल्प कर सकते हैं, जो मैनूवरिंग में हेल्प कर सकते हैं, ठीक है, जो भी जो वो लाइक यार हमें एरोप्लेन्स बनाने में कितना समय लग गया, तो वो एक बहुत ही टेस्टेड फ्रेमवर्क है।
हाँ। हम्म। टर्न टर्न लेने में हेल्प करते हैं। हम्म।
आज लाखों फ्लाइट्स हफ्ते भर में उड़ती है because of these principles, right.
हम्म।
तो ये फ्रेमवर्क को हम ऐसे ही ब्रेक नहीं कर सकते जस्ट बिकॉज एक हमने फोटो देख लिया जो ये है। आज के ज़माने में हर कोई जानता है, फोटोशॉप है, दुनिया भर की चीज़ है। अब हम ये समझते हैं कि क्योंकि ये फ्रेमवर्क पे अभी अभी तुम आए हो अपना यहाँ से झारखंड से, तो फ्लाइट में आए, ठीक है, फ्लाइट में ऑब्वियस सी बात है ऐसे हज़ारों लाखों फ्लाइट्स उड़ रहे हैं, ठीक है, तो ये प्रिंसिपल किस लेवल पे काम कर रहा है, ठीक है, ये जो प्रिंसिपल्स है, ये जो पूरा फ्रेमवर्क है एरोडायनामिक्स का, तो हम ये पूरे फ्रेमवर्क को नहीं ब्रेक कर सकते, राइट, इतनी सी चीज़ के लिए।
हम्म हम्म
अब यहाँ पर क्या दिक्कत आती है कि मतलब किस वजह से ये चीज़ें ज़्यादा सर्कुलेट होती है, वो ये है कि इंसानी दिमाग में एक बहुत बड़ा लूप होल है, और वो ये है कि हमें ना स्टोरीज बहुत पसंद है, और स्टोरीज में जितने ज़्यादा इमोशंस होंगे, जज्बात, मिस्ट्री, थ्रिल, डेंजर, ठीक है, थोड़ा सा हॉरर, थोड़ा सा सस्पेंस, थोड़ा सा क्यूरियोसिटी, तो वो उतना ज़्यादा मज़ेदार हो जाता है।
हम्म
जैसे जबान को कैसे चटपटी चीज़ें पसंद है, पानी पूरी पसंद है जिसमें खट्टा मीठा, ठीक है, क्रंची, ठीक है, ये वैसे ही दिमाग को भी इमोशंस पसंद है, उसे वो फील करना है।
वैसा दिमाग को। करेक्ट।
तो ऑब्वियस सी बात है, अब क्योंकि खाने वाले बहुत ज़्यादा है तो बनाने वाले भी बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे फिर आ जाते हैं बहुत सारे नॉवेल्स, बहुत सारे बुक्स, बहुत सारे गुरुज, एलियंस एक्सपर्ट। अब एलियंस एक्सपर्ट जिसका साइंस का कोई बैकग्राउंड नहीं होगा, ठीक है, उसने सिर्फ नॉवेल्स लिखे होंगे और उसने कॉन्स्पिरेसी थियरीज पे ही फीड कर करके कर करके अपनी थियरीज बनाई होगी। तो that is philosophy at best, ठीक है, या सूडो साइंस कह सकते हैं, लेकिन मैं फिलोसफी एट बेस्ट कहूंगा।
हम्म।
बट वो लोग प्रेजेंट इस तरीके से करते हैं कि यही एकमात्र सच्चाई है, ठीक है। साइंस फील्ड खुद ऐसा है कि साइंस में तो साइंटिफिक कॉन्सेप्ट के भी मल्टीपल इंटरप्रिटेशंस होते हैं। अब जैसे अगर हम देखेंगे कोई भी, अब स्ट्रिंग फील्ड थियरी में भी मल्टीपल है, कलुजा है, सुपर स्ट्रिंग है, उसके बाद ऐसे तीन चार वेरिएशन है, राइट, जिसमें अलग अलग ये निकलते हैं।
हाँ।
इंटरप्रिटेशंस की अगर मैं बात करूं, अपना क्वांटम फील्ड में भी कोपेनहेगन इंटरप्रिटेशन है, मेनी वर्ल्ड्स इंटरप्रिटेशन है, ठीक है। फिर उसके बाद अगर हम इसको भी पकड़ते हैं कि जैसे आ, उसमें भी अगर और ज़्यादा डीप जाएंगे,
एक मल्टी डायमेंशनल हो गया, एक मल्टीवर्सनल हो गया, मतलब काफ़ी काफ़ी सारी चीज़ें।
वो आ, ये वो ये हो गया अपना।
अभी देख।
तो साइंस जैसे फील्ड में जो कि पूरा का पूरा टेक्निकल है, ठीक है, और उसमें ऑब्वियसली आपको अपने आपको चीज़ों को प्रूफ करना है। पहले आपको लाइक आपने कुछ थियरी बनाई, बट आपको एक्सपेरिमेंट करके आपको ऑब्जर्वेशन में उसको दर्शाना है, उसके बाद आप बताओगे, आप एक्सप्लेनेशन अपना दोगे। तो इतने हार्डकोर फ्रेमवर्क में भी जब लोगों के विचारधारा बदल सकते हैं, ठीक है, उनका दुनिया को देखने का इंटरप्रिटेशन है वो बदल सकता है, ठीक है।
हम्म।
जनरल रिलेटिविटी की भी अगर बात करें तो उसमें भी अलग अलग इंटरप्रिटेशंस है। लाइक जैसे एक रिवर मॉडल करके है, न्यूटन का अलग इंटरप्रिटेशन था, आइंस्टाइन का अलग है।
करेक्ट।
अभी एक अभी जो लेटेस्ट जो चल रहा है एक रिवर मॉडल है, ठीक है, वो इंटरप्रिटेशन मैं आगे मैं भी एक्सप्लेन करूंगा उसको।
सो, कहने का मतलब ये है कि ये इस तरीके से आप एक फोटो को देखकर आप अपना एक इंटरप्रिटेशन बना रहे हो, आप ये नहीं कह सकते कि यार ये यही सत्य है।
मैं अभी देख रहा हूँ कि अगर मान लेते हैं एलियंस, यूएफओज, यूएफओ साइटिंग्स, ये सारी चीज़ें होती है, और बहुत सारी ऐसी भी बातें हैं कि जैसे जो हमने ओशियंस को ओशियंस को उतना एक्सप्लोर नहीं कर रखा है। ओशियंस तो एकदम ही मतलब समझ कि एक समुद्र में हम बाल्टी भर का ज्ञान जानते हैं, ठीक है, ओशियंस ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं होते, वहाँ पर भी बहुत सारी अलग ही मिस्ट्रीज चलती है। तो
एक एक साइंटिस्ट का एक था ना कोट कि हमने स्पेस ज़्यादा एक्सप्लोर कर लिया है बट हमने अपने ओशंस को एक्सप्लोर एक्सप्लोर नहीं किया।
हाँ, ओशियंस को नहीं, मतलब अर्थ अर्थ को हम उतना नहीं जानते हैं जितना हम स्पेस के बारे में जानते हैं।
हाँ।
Thirteen point four billion light years तक जो हम स्टडी कर रहे हैं, गैलेक्सीज को देख रहे हैं।
हम्म
तो बात यह है कि जो लोग हैं जो लोग हैं हम हम क्या है, अभी तुम कभी भी गौर करना, जैसे लोग भूत देखते हैं, ठीक है, तो भूतों का कॉन्सेप्ट जैसे आता है तो लोग ऐसा ही क्यों देखते हैं कि भूत जो है वो चुड़ैल जैसा, उसका लंबा बाल होगा, वो ऐसे ही चलेगा, है ना।
हम्म।
तो ये क्यों रीज़न रहता है? एक मेरे साथ मैं इंसिडेंट बताता हूँ। मेरे साथ क्या हुआ था, मैं एक बार गर्मी के दिनों में छत पे सो रहा था और मेरे घर से थोड़े दूर में बाजू में एक कंस्ट्रक्शन चल रहा था, वहाँ एक पेड़ था।
हम्म।
तो मेरे जो भैया थे तो उन्होंने मेरे को दिखाया कि वो देख भूत है, और सही में वहाँ पे ना कुछ ऐसा था जो देख के मैं मैं डर गया।
हम्म।
रात भर मेरे को नींद नहीं आया, अंधेरे में मैं बस वही देख रहा था और मेरे को उसमें सब चीज़ दिख रहे थे, मेरे को उसमें आँख भी दिख रहे थे, हाथ पैर भी दिख रहे थे, कपड़ा है हिलता हुआ दिख रहा था।
हम्म।
तो मैं डर गया। रात भर जैसे जैसे पार किया, सुबह मेरी जब नींद खुली, जब लाइट आया, तो पता वहाँ पे क्या था, एक बोरी होती है ना, सीमेंट की बोरी खाली, वो फंसी हुई थी और वो हवा में हिल रहा था और एक पिलर के ऊपर बंधा हुआ था।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
तो वो जस्ट देखने में, तो मैंने यहाँ पे नोटिस किया ना कि हमारा जो ब्रेन है ना वो पैटर्न देखता है हर जगह पे।
हम्म।
अगर तू गौर करेगा तो हम सब जगह ना फेस का पैटर्न देखते हैं। जैसे मार्स की एक फ़ोटो वायरल हुई थी जहाँ पे फेस लाइक स्ट्रक्चर था, क्लाउड्स को भी देख ले, हाँ बहुत सारी चीज़ें देखते हैं, कभी एलिफेंट दिखता है, कभी लॉर्ड शिवा दिख जाएंगे, ऐसा बहुत सारा वायरल होता है।
क्लाउड्स को ही देख ले, ऊपर देखेगा चेहरे दिखाई देंगे। हम्म।
तो ये है कि हम पैटर्न्स को बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं। हमारा जो सबकॉन्शियस माइंड है उसको पता है कि ह्यूमंस कैसे दिखते हैं, हम लाखों सालों से देखते ही आ रहे हैं कि ह्यूमंस कैसे दिखते हैं।
हम्म।
और जब हम कुछ ऐसा मतलब थिंकिंग रखते हैं ना कि यार भूत है तो ये भी ऐसा होगा वैसा होगा, ये तो मतलब स्टोरी से उठ के आता है, तो उसी हिसाब से हम एलियंस को भी देखते हैं।
हम्म।
अगर तू देखेगा तो उसी हिसाब से हम, हम एलियंस को भी उसी हिसाब से हम देखते हैं कि यार एलियंस भी ऐसे ही होंगे। जितने भी साईफाई मूवीज़ तू देख ले, सब में जो एलियंस है उनको इंसान जैसे ही दिखाया गया, थोड़ा सा ऊपर ऊपर नीचे करते हैं,
इंसान जैसे दिखते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आंखें नाक थोड़ी सी होगी, लेकिन एक आंख होगा, दो आंख होंगे, एक नाक होगा, मुंह होगा, हाँ
करेक्ट। और मॉन्स्टर्स दिखाने तो एक आंख वाला मॉन्स्टर्स, मॉन्स्टर्स को भी इंसानों जैसे ही दिखाया गया।
आंख।
अब इसमें अंतर क्या है? अंतर यह है कि जब हम इंटेलिजेंट दिखाते हैं एलियंस को तो उनका सर बड़ा कर देते हैं, और सर बड़ा है तो बॉडी छोटा कर देते हैं, और इस तरह से हम एलियंस को देखते हैं।
हम्म।
बट जब हम मॉन्स्टर्स देखते हैं तो मॉन्स्टर्स को कभी गौर करना, वो जाइंट्स होते हैं, उन पे बहुत ताकत होता है, सर छोटा होता है, <laughs> उनकी बुद्धि कम होती है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह से हम जो है दिखाते हैं एलियंस को। और ये एक तरह से मेरे हिसाब से भी जो है, देखो एलियंस तो होंगे, इसमें कोई मतलब डाउट नहीं है, मेरे हिसाब से ये डाउट नहीं है कि एलियंस नहीं है, एलियंस होंगे, लेकिन अगर अर्थ पे है तो अभी तक मिल जाने चाहिए थे। और हो सकता है कि आगे जाके मिले भी या अभी ना मिले, लेकिन हम ऐसे ही देखते हैं। बट अभी के लिए तो प्रूफ नहीं है, स्ट्रॉन्ग प्रूफ कुछ भी नहीं है। ये बस एक आकर्षण, मतलब अट्रैक्ट करने का एक तरीका है।
एग्जैक्टली।
अब जैसे मैक्सिको का क्या हुआ, मैं मैक्सिको के बारे में बता रहा हूँ। जब मैक्सिकन पार्लियामेंट में इस चीज़ को रिवील किया गया, उसके बाद मैक्सिको में अच्छा खासा ध्यान गया, टूरिस्ट्स, ठीक है, पैसा, तो ये सीन है। अभी तू देखेगा कि बहुत सारे जगह है जहाँ पे लोग यूएफओ साइटिंग करने के लिए जाते हैं पैसे खर्च करके।
हम्म।
तो तेरे को नहीं लगता ये बिजनेस है?
बिजनेस ही है, सेम चीज़ होता है जैसे फॉर एग्जांपल एनाबेल डॉल के साथ, ठीक है, पीछे कहानी बना दी और दिखा, भाई डॉल है तो फिर आ, क्यों लोग उसको विजिट करने जा रहे हैं।
है ना? हाँ,
भानगढ़ फोर्ट हो गया, ठीक है। देखो जब तक कहानी नहीं है पीछे, क्योंकि बिकता तो असल में कहानी है ना, कहानी और जज्बात बिकते हैं, तो वही चीज़ है एक्चुअल में।
कहानी है, राइट राइट। अभी अभी अम, एक जगह है, मुझे याद नहीं आ रहा, मैंने एक वीडियो में बताया था। उसमें क्या है ना कि वहाँ पे स्ट्रक्चर्स जो है, मतलब जो आर्किटेक्चर है वो ऐसा बनाया गया है कि आप सीधे खड़े रहते हो, ठीक है, आप ऐसे ग्रेविटी से सीधे खड़े रहते हो, बट स्ट्रक्चर ऐसा है कि आपको आसपास देख के लगेगा कि आप टेढ़े हो, ऐसे झुक के खड़े हो।
हम्म। हम्म।
और वहाँ पे नाम दिया दिया गया कि नो ग्रेविटी जोन, यहाँ पे ग्रेविटी वर्क नहीं करती।
हम्म।
अब लोग जो है, लोग यूँ तो दिमाग जो है हमारा ऐसा बैठा है कि यार यार ये छत है, ये फ्लोर है, ये अपने वॉल्स है, इसको थोड़ा सा उल्टा कर दो और फिर तुम देखो तुम्हारा दिमाग चक्कर खा जाएगा एकदम से।
हाँ। हाँ। हम्म।
मतलब हमें लगेगा कि यार पहली बार अगर हम जाएंगे तो दिमाग चक्कर खाएगा, दो तीन बार ही जाएंगे तो फिर वो दिमाग में बैठ जाएगा।
हम्म। Used to.
तो वो जो जगह है वहाँ पे लोग जाते हैं पैसे खर्च करके सिर्फ उसको विजिट करने के लिए, अच्छा खासा।
हम्म।
तुम इसी हिसाब से मैं देखता हूँ कि जैसे बहुत सारे यूएफओ साइटिंग्स जहाँ पे होते हैं ना, तो उनकी टूरिज्म जो है वो सेक्टर काफ़ी ग्रोथ करता है, काफ़ी सारे लोग जाते हैं।
हम्म।
और
देखो अल्टीमेटली यहाँ पे सिर्फ एक लॉ है, the law of money, the law of economics.
हाँ। बस।
डिमांड जनरेट करो, सप्लाई आएगा अपने आप, ठीक है।
हम्म, अभी
डिमांड कैसे जनरेट करोगे? कहानियों के ज़रिए, और ये सब मतलब you know कहानी जज्बात क्रिएट करो तो अपने आप इसमें आएगा। इसीलिए यहाँ पर ना मुझे साइंस, साइंटिफिक थिंकिंग सबसे सबसे बड़ा बढ़िया सोल्यूशन लगता है, क्योंकि हमारे दुनिया में ना बहुत बार मोस्ट ऑफ दी चीज़ों में जो चीज़ें जैसी दिखती है ना वैसी चीज़ें हैं नहीं।
हाँ।
हम चीज़ों को देखते हैं हमारे इंटुइटिव अंडरस्टैंडिंग से, हमारे कॉमन सेंस से, जिसको हम इंटुइशन कहते हैं। इंटुइटिव इंटुइटिव मतलब जो चीज़ आपको समझ में आ रही है, ठीक है, कॉमन सेंस से समझ में आ रही है।
हम्म।
अब मैं एक सिंपल सा एग्जांपल दूंगा, इस पर मैंने इंस्टाग्राम पे भी वीडियो बनाया था, जो कि रील में काफ़ी सारे लोग मे बी लाइक आर्ट्स और कॉमर्स के स्टूडेंट्स होंगे, तो वो लोग ने इस पर रील बना दिया।
हाँ। मेरे नहीं मेरे को भी ये पूछना है, मेरे को भी ये पूछना है।
मैं बताता हूँ मैं बताता हूँ।
मेरे को मैंने तेरे को बताया भी था कि ये वाला सवाल मैंने मतलब काफ़ी सारे लोगों ने मेरे को भी बोला था कि यार ये I think तू लाइव ले रहा था, मैं भी आया था वहाँ पे, मैंने कमेंट्स डाले थे और काफ़ी सारे लोगों ने कहा, तो बहुत सारे लोग मुझे भी कह रहे थे कि यार आप इसका एक्सप्लेनेशन दो, तो मैंने कहा मैं एक्सप्लेनेशन नहीं दूंगा, मैं जाके सीधे गौरव भाई से पूछूंगा।
हाँ। हम्म। हाँ।
तो मैं तेरे से पूछता हूँ अभी, ये बता।
हाँ। बेशक। तो देखो, इंटुइटिव अंडरस्टैंडिंग क्या है कि हम कोई भी चीज़ को जब छोड़ेंगे तो वो नीचे गिरेगा, ठीक है। ये कब से आ रहा है? ये तब से आ रहा है जब से गैलीलियन टाइम से आ रहा है। ये गैलीलियन जो कॉन्सेप्ट्स थे मैकेनिक्स, तो तभी से ये आ रहा है जब वो लीनिंग टावर ऑफ पीसा में वो दो दो फॉल, हाँ वहां से मेन वो हुआ था, क्योंकि न्यूटन ने ना उनसे इंस्पायर होके अपने वो निकाले थे, तो उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था लीनिंग टावर ऑफ पीसा से दो बॉल्स को फेंक के कि मतलब मतलब अलग अलग वेट, अलग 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 वेट, मतलब अलग अलग वेट फेंक के उन्होंने वो ये किया था।
हम्म। उससे उस उससे भी उससे भी पहले से आ रहा है, बट वहाँ से हमने वहाँ से मेनली हमने देखा। हाँ दो करेक्ट, एक पंख एक पंख और एक बॉल को लेकर के। हम्म अलग अलग। हाँ हाँ।
वहां से न्यूटन को ये आइडिया आया कि भाई उन्होंने अपने लॉज ऑफ मोशन निकाले, उस पर और काम करके कि किस तरीके से एग्जैक्टली मोशन डिफाइन हो रहा है, क्या क्या चीज़ें हैं, क्या क्या एलिमेंट्स हैं जो वो मोशन को डिफाइन एक्चुअली में कर रही है।
हम्म हम्म,
अब ये इंटुइटिव अंडरस्टैंडिंग था कि मतलब जो कॉमन सेंस से समझ में आ रहा है, जो देखते हुए समझ में आ रहा है, इसके अंदर के डीप अंडरपिनिंग्स न्यूटन को भी इतने अच्छे से समझ में नहीं आए थे, और इसीलिए न्यूटन ने ग्रेविटी को क्लासिफाई किया था एज अ फोर्स, क्योंकि देखने में वो फोर्स लगता है, फोर्स ही लगता है, राइट।
हाँ। फोर्स ही लगता है, सही बात।
अगर मैं कोई चीज ऐसे ड्रॉप कर रहा हूं तो नीचे गिर रहा है, वो फोर्स है वो। लेकिन यहां पर जैसे मैंने कहा, साइंस का काम है इंटुइशन को ब्रेक करके रियलिटी तक पहुंचना।
करेक्ट।
देखो आज के तारीख में मैं बताता हूं कि क्यों इंटुइशन हमेशा मोस्ट बहुत बहुत टाइम पे गलत होता है।
हम्म।
बहुत टाइम पे जो चीज दिखती है वैसे होती नहीं है। अभी आसपास अरबों माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हमें दिखाई नहीं देता, ठीक है। एक टाइम पे अगर कोई ऐसा बोलता कि भाई इंसान मर रहा है, उसके पीछे कोई श्राप या कोई भूत प्रेत का नहीं बल्कि छोटे छोटे कीटाणु का दोष है, कोई बिलीव करता है ये चीज को?
कोई नहीं मानता।
ये अनइंटुइटिव है, राइट? क्योंकि वो टाइम पे कॉन्सेप्ट ही नहीं था कि भाई कोई छोटी चीज हो सकती है जो कि अंदर जाके आपको बीमार कर रही है।
अभी अभी जो प्लेग है, प्लेग का जो ये है कॉन्सेप्ट, तूने बहुत सारे मूवीज़ भी देखा होगा, और मैंने सबसे पहले प्लेग के बारे में मूवी ही देखा था।
हाँ
उसमें क्या रहता है कि जो चुड़ैल है वो श्राप देती है और वो ख़त्म करती है।
एग्जैक्टली, पहले यही लोग समझते थे क्योंकि वो ज्यादा इंटुइटिव लगता था, वो ज्यादा लॉजिकल कॉमन सेंस पे बेस्ड लगता था, राइट?
हाँ।
तो पहले अरे कितने सारे साइंटिस्ट थे जो पहले भगवान में बिलीव करते थे। इवन गलीलियो खुद पहले भगवान में बिलीव करते थे, पैस्कल, कॉपरनिकस, ये सब मैं वहां की बात कर रहा हूं। इवन अब हमारे साइड में भी जो ईस्टर्न जो वैदिक टाइम्स थे उसमें भी भगवान में बिलीव करके रिचुअल्स को साइंस से डिफाइन करते थे, राइट।
हम्म।
तो हमने जैसे वीडियो बनाया था कि पाइथागोरस थियरम का, तो उसमें जो साइंटिस्ट थे वो मतलब जो ऋषि थे उन्होंने ये कैसे रिचुअल कैसे करेंगे के लिए उन्होंने वो त्रिकोण को के कैलकुलेशंस वगैरह लेके पाइथागोरस थियरम को यूटिलाइज किया था, राइट।
हाँ, ऋषि थे। हम्म।
तो पहले लोगों का थिंकिंग ऐसा था कि भाई भगवान तो है, भगवान ने प्रकृति एक तरीके से डिजाइन तो की है, लेकिन हम सिर्फ ये डिजाइन को समझ रहे हैं, ये हमारा विज्ञान है, ठीक है।
हम्म। करेक्ट।
लेकिन फिर आता है दौर जब भाई डिस्कवर होती है चीजें जो कि अनइंटुइटिव डायरेक्शन में जाने लगती है। एक और एक एग्जांपल देता हूं, क्वांटम फिजिक्स।
हम्म।
आज के तारीख में अभी जैसे अपने सामने एक कप है, ठीक है, ये कप एक ही डेफिनेट पोजीशन पे है, डेफिनेट इसकी इसका वेलोसिटी है, मोमेंटम है, जो भी इसका डेफिनेट लोकेशन है। क्वांटम दुनिया में कैसा है, वेव्स की तरह चीजें चीजें बिलीव करती है, बिहेव करती है।
हाँ,
इसका मतलब वो एक ही टाइम पे मल्टीपल पोजीशंस वो एग्जिस्ट कर सकती है।
मल्टीपल एग्जिस्ट करती है। हम्म।
उसका उसका जो स्पिन है, उसका जो मोमेंटम है, वो डिफाइंड ही नहीं अभी तक। जब उसका वेव फंक्शन कोलैप्स होगा तब जाके ये सारे ऑब्जेक्ट लाइक प्रॉपर्टीज उसको मिलेंगे।
हम्म।
ये अनइंटुइटिव है, ये साइंटिस्ट लोग को समझने के लिए उनको नानी याद आ गई, राइट। इसमें बहुत सारे फिर वो आ जाते हैं कि लाइक जो भी फाउंडिंग फिगर्स थे क्वांटम फिजिक्स थियरी के, नील्स बोर हो गए, हाइजेनबर्ग हो गए, ये सब वेद, वैदिक फिलोसफी को रेफर करने लग गए कि देखो वैदिक फिलोसफी में ये सब लिखा था, वेदांत फिलोसफी में कि यार यूनिवर्स एक माया है करके।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो this universe by very definition is very unintuitive. तो अगर कोई भी ये बोलता है ना कि भाई कॉमन सेंस जो कहता है वही रियलिटी है, तो उसको ज्यादा ज्ञान नहीं है, और वो ये चीज को बिलीव नहीं कर रहा है कि भाई रियलिटी असल में ब्लैक एंड व्हाइट नहीं होती, बल्कि उसमें बहुत सारे शेड्स ऑफ ग्रे होते हैं।
हम्म।
तो ये चीज मैं स्टार्टिंग में बताना चाह रहा था ताकि लोगों को ये समझ में आए कि ओवरऑल इसमें कोई शौक होने की बात नहीं है कि ऐसा क्यों है करके, ठीक है, ये ऐसा है और साइंस ने इसको प्रूफ किया because general relativity use होता है।
तो हम्म।
और ये मैंने आ, हमारे जो हमारा podcast था एक इसरो के जो फॉर्मर डायरेक्टर थे इन ये जो मिशन है चंद्रयान टू और मंगलयान मिशन के, तो उनको भी मैंने पूछा था कि कौन से कौन से कौन से कौन से फ्रेमवर्क्स यूज होते हैं मैथमेटिकल इक्वेशंस बनाने के लिए जब हम एक स्पेसक्राफ्ट को किसी प्लैनेट पे भेजते हैं या मून पे भेजते हैं।
हम्म। हम्म। भेजते हैं।
तो उन्होंने बोला था कि जनरल रिलेटिविटी यूज होता है, तो it starts with the Keplerian model of how the orbits work, उसमें फिर इंटीग्रेट होते हैं जनरल रिलेटिविटी के कैलकुलेशंस, मतलब मून का ग्रेविटी का क्या इन्फ्लुएंस है, अर्थ का ग्रेविटी का क्या इन्फ्लुएंस है, जुपिटर का ग्रेविटी का क्या इन्फ्लुएंस है, सैटर्न का ग्रेविटी का क्या इन्फ्लुएंस है, ओवर इवन जो जो अपना जो स्पेसक्राफ्ट होगा उसका स्ट्रक्चर क्या है, ज्योमेट्रिक स्ट्रक्चर, क्योंकि ज्योमेट्रिक स्ट्रक्चर के हिसाब से उसकी ट्रैजेक्टरी इफेक्ट होगी, सोलर सोलर जो रेज है।
hmm. हम्म। करेक्ट। हम्म।
तो ये सारे के सारे जो अलग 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 ग्रेविटीज है वो इंटीग्रेट किया जाता है जनरल रिलेटिविटी यूज किया जाता है वहां पे। सो क्लियरली जो प्रैक्टिकल लाइफ में यूज हो रहा है that is not Newtonian mechanics.
हम्म।
और न्यूटोनियन मैकेनिक्स एक एक ही बॉडी को डिफाइन करता है, दो से ज्यादा दो दो बॉडी को तो डिफाइन भी नहीं कर सकता।
न्यूटन। हाँ। अभी अभी जैसा, हाँ, जैसा हम डिस्कस कर रहे थे कि जो न्यूटोनियन मैकेनिक्स है उसका यूज़ होता है, उसका यूज़ होता है कहाँ? ग्राउंड लेवल पे, अर्थ पे होता है।
ग्राउंड लेवल अर्थ पे होता है।
अर्थ पे आप जितने भी बिल्डिंग्स को देखोगे, जो भी मैन्युफैक्चर जब होता है, कंस्ट्रक्शन जब चलता है, तो न्यूटोनियन मैकेनिक्स को यूज़ किया जाता है। बट कैसा है ना कि न्यूटोनियन मैकेनिक्स जो है वो मतलब दो, मतलब एक सन है, एक प्लैनेट है, वहाँ तक वो बढ़िया वर्क करेगा।
It's
जैसे ही बाइनरी, ट्राइनरी या उससे ज़्यादा क्वार्टरनरी, हाँ।
या कर्व्ड सरफेस आ गया, कर्व्ड सरफेसेस आ गए जहां पे ग्रेविटेशनल जो पुल है बहुत स्ट्रांग है, तो वहां पे उसके उत, उतना ज्यादा प्रिसाइसली वो नहीं बता पाता मोशन।
हाँ, वर्क नहीं कर पाता।
और यही एक रीजन भी था कि न्यूटन न्यूटोनियन मैकेनिक्स से मर्क्यूरी के प्रेडिक्शंस नहीं हो पा रहे थे कि मर्क्यूरी की ऑर्बिट कैसा है, वो हर बार रॉन्ग जा रहा था।
करेक्ट। हाँ, और यहीं से तो वो आया था ना, एक एक ये आया था वल्कन, वल्कन प्लैनेट वल्कन का थियरी आया था, अ, जो हाँ, जो जो मरकरी और सन के बीच में एक प्लैनेट है, प्लैनेट वल्कन, और हाँ, जो उसके मोशन को इफेक्ट कर रहा है।
हाँ, कोई दूसरा प्लैनेट है जो मैं भी अफेक्ट कर रहा है, हाँ, तो उसके मोशन को अफेक्ट कर रहा है।
बट बाद में पता चला कि यहाँ तो है ही नहीं, यहाँ पे तो थियरी ही गलत थी।
थियरी गलत थी, राइट, क्योंकि सन सन का इतना स्ट्रॉन्ग ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस है कि देर इज नो चांस वहां पे न्यूटोनियन मैकेनिक्स काम में आएगा।
हाँ।
तो कहने का मतलब यह है कि यहां पर हमारे पास दो थियरीज है। एक थियरी है जो ग्रेविटी क्या है उसी को एक्सप्लेन नहीं कर पा रही है, वो ये मान के चल रही है gravity is a force, but वो फोर्स क्यों क्रिएट कर हो रहा है, कैसे क्रिएट हो रहा है, और वो फोर्स के एग्जैक्ट मैकेनिक्स मतलब अंडरपिनिंग्स को एक्सप्लेन नहीं कर पा रही, प्लस बहुत मतलब वो बहुत सारे जगहों पर रुक जा रही है, ठीक है, प्रेडिक्शंस उसके काम नहीं कर रहे।
hmm
एक ये फ्रेमवर्क है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि ये ये थियरी गलत है या ये थियरी खराब है, ये थियरी के लिमिटेशंस है, लिमिटेशंस है अपने।
हम्म लिमिटेड है, लिमिटेड है।
अब जैसे फॉर एग्जांपल अपन आज यूज कर रहे हैं, अभी आज आईफोन 15 आ गया, कल को भाई आईफोन 20 आ जाएगा, तो आईफोन 15 खराब थोड़ी ना था यार, आईफोन 15 उस जमाने के हिसाब से बेस्ट था।
हाँ। हाँ, अपने बस यही यही बात है।
यही है, थियरी अपडेट होती है।
थियरी
न्यू देखो साइंस में अपडेशन कैसे होता है, न्यू ऑब्जर्वेशंस हमें मिले, हमने अपनी थियरी को अपडेट करना पड़ा, क्योंकि अगर वो न्यू ऑब्जर्वेशंस को हम समा नहीं पा रहे हैं अपने थियरी अपने फ्रेमवर्क के अंडर में, तो इसका मतलब थियरी में कुछ तो फ्लॉ है, तो थियरी अपडेट होती है।
करेक्ट।
तो उसी तरीके से यहां पे जनरल रिलेटिविटी भी के केस में हुआ। अब मैं आ जाता हूं उस पॉइंट पे, ठीक है, कि भाई अंडा नीचे गिरता है तो पृथ्वी ऊपर आ रही है या अंडा नीचे गिर रहा है।
हाँ,
बताया कि क्यों इतना नॉन इंटुइटिव लगता है, ठीक है, किसी को भी, कोई भी इंसान जिसके पास कॉमन सेंस है उसको ऐसा लगेगा कि भाई ये रबिश है, लेकिन यहां पर अगर आपने इसको रबिश मान लिया तो आप में और बाकी के 90% एवरेज थिंकिंग वाले लोगों में कोई डिफरेंस नहीं है, क्योंकि वो भेड़ मेंटालिटी है।
करेक्ट।
साइंस हमें ये चीज सिखाता है कि हमेशा जो चीज दिखती है वो वैसी होती नहीं है, ठीक है।
यहाँ पे एक पॉइंट मैं बोलना चाहूँगा, होता क्या है ना दरअसल, अ, जैसे मैक्सिमम जो लोग हैं वो एक कदम आगे जाके सोचना नहीं चाहते।
हम्म। नहीं चाहते, because thinking is hard, thinking is टफ।
हाँ, उनको पता है, उनको, उन्होंने ये पढ़ा है कि, अ, आइंस्टाइन के हिसाब से ग्रेविटी कोई फोर्स नहीं है, वो स्पेस टाइम में कर्व है, ये वो पढ़ते हैं।
और, और हाँ,
लेकिन फिर भी अगर तुम जनरली उनसे जाके पूछोगे तो उ-, वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ही बोलेंगे ग्रेविटी को।
वो हाँ, उन, उनको और बहुत सारे लोग ना आइंस्टाइनियन कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रेविटी को ग्रेविटी यूज करके ही एक्सप्लेन करते हैं।
What is gravity, gravity is force of attraction. हाँ।
फॉर एग्जाम्पल, हम सबसे गलत, गलत चीज तो वो हमारा एक्सपेरिमेंट है। एक वीडियो है जो बहुत ज्यादा वायरल हुआ है, उसमें कुछ वो एक ट्रैम्पोलिन यूज करके बताते हैं।
हाँ, यही भाई, वो
अब वो क्यों गलत है? क्योंकि उसमें ग्रेविटी को यूज करके ही ग्रेविटी बताया जा रहा है। मतलब ऐसा थोड़ी ना है कि स्पेस टाइम में एक ट्रैम्पोलिन है और वो चीजों को नीचे पुल कर रहा है, तो because ये नीचे जाने से ग्रेविटी क्रिएट हो रही है।
उसमें
नहीं, मतलब आप ग्रेविटी को ही यूज करके ग्रेविटी को एक्सप्लेन कर रहे हो।
उसको विजुअलाइज करने के लिए वैसा मतलब फोर डी में देखना पड़ेगा ताकि
हाँ, वो बहुत रॉन्ग, अ, अ, वो है कॉन्सेप्ट है। उससे क्या होता है ना, लोगों को लगता है आधा अधूरा समझ के उनको लगता है भाई हमें सब समझ गया, राइट।
हाँ।
वो बहुत गलत है, क्योंकि देखो चीजें, आप एक ट्रैम्पोलिन में पत्थर डालोगे तो पत्थर नीचे क्यों जा रहा है? क्योंकि ग्रेविटी है, वरना वो जाएगा ही नहीं ना नीचे।
ग्रेविटी के करेक्ट है।
तो आप ग्रेविटी को एक्सप्लेन करने के लिए आप ग्रेविटी यूज कर रहे हो और बोल रहे हो देखो मैं ग्रेविटी समझ गया, राइट। तो यहां पे बेसिकली मेन रीजन क्या है, अगर मैं उस पर बात करूं तो इसके लिए ना हमें जनरल रिलेटिविटी के फ्रेमवर्क को समझना पड़ेगा। जनरल रिलेटिविटी का जो यूनिवर्स है, मतलब जो फ्रेमवर्क है, वो पूरा डि-, वो काफी डिफरेंट है as compare to Newtonian physics. क्योंकि न्यूटन, न्यूटन के हिसाब से अगर फॉर एग्जाम्पल अगर मैं अंडे को छोड़ता हूं तो अंडे पे इमीडिएटली फोर्स लग गया, ग्रेविटी का फोर्स लग गया, ठीक है।
हम्म,
बट आइंस्टाइन के हिसाब से जब मैंने अंडे को छोड़ा तो वो उस पर कोई फोर्स नहीं है, वो इनर्शियल फ्रेम में आ गया, ठीक है। तो एक फ्रेमवर्क में अंडे को छोड़ना इनर्शियल फ्रेम, फ्रेम है और दूसरे फ्रेमवर्क में इट इज एक्सेलरेटेड फ्रेम।
हम्म,
तो यही सबसे बड़ा कॉमन सेंस मतलब डिफरेंस है। मतलब अगर मैं चाय को कॉफी बोलूंगा और तुम कॉफी को चाय बोलोगे तो क्या हम दोनों एक पॉइंट पे कभी एग्री हो सकते हैं?
नहीं हो सकता,
नहीं हो सकते। तो अगर आपको आइंस्टाइन की थियरी को समझना है तो आपको आइंस्टाइन के फ्रेमवर्क को समझना पड़ेगा, वो लैंग्वेज को समझना पड़ेगा जो लोग नहीं समझते।
बस यही बात है।
लोगों को ऐसा लगता है कि मैं न्यूटन का वो यूज करके <coughs> मैं rela-, जनरल रिलेटिविटी को समझ जाऊंगा, ठीक है, because after all I am a बुद्धिजीवी, ठीक है। बट यहां पे एफर्ट्स लो भाई, थोड़ा और एफर्ट्स लो, थोड़ा समझने की कोशिश करो। मैं ये सब वीडियो बनाता क्यों हूं? ताकि आपके दिमाग की धज्जियां उड़ाऊं, राइट, ताकि आपको चैलेंज करूं, ताकि आप जब भी चैलेंज होगे तब आप सीखोगे ना।
करेक्ट।
जो चीज हमारे कंफर्ट जोन के बाहर जाएगी वही चीज तो हमें मजबूर करेगी और चीजें सीखने के लिए। जब भी मैं कभी भी ऐसे आइडियाज के अक्रॉस आता हूं तब मेरे को टेन एक्स मोटिवेशन होता है कि भाई अब तो मैं इसका सवाल, अब तो मैं इसको समझ के रहूंगा कि क्या है करके। तो ये वीडियोस बनाने के पीछे यही रीजन होता है कि मैं लोगों की थिंकिंग को चैलेंज करूं और लोगों को, देखो मैं आपको यहां पे ए टू जेड साइंस का ज्ञान नहीं दे सकता, कोई भी नहीं दे सकता, कोई क्रिएटर नहीं दे सकता, लेकिन मैं आपको इंस्पायर कर सकता हूं, मैं आपको मोटिवेट कर सकता हूं कि आप आउट ऑफ द वे जाके वो जान, ज्ञान खुद लो।
हम्म। और अगर देगा भी तो
और दे, देखो ज्ञान लेने के लिए ना, ज्ञान लेने के लिए सबसे पहले एक रिसेप्टिव माइंड चाहिए होता है, ठीक है।
करेक्ट है।
जिसको, जिसका रिसेप्टिव माइंड है ना वो ज्ञान ले ही लेगा। लेकिन दुनिया भर से, मतलब अब दुनिया भर से बेस्ट टीचर्स को लाओ जिसका रिसेप्टिव माइंड नहीं है, who is not open for change, जो ये समझता है कि एक थियरी जो हमें पहले पढ़ाई थी वही सत्य है, या जो ये समझता है कि एक किताब में मैंने ये चीज़ पढ़ी थी या बचपन में मैंने ये चीज़ सीखी थी वही सत्य है और मैं अभी अपने आप को बदल नहीं सकता, तो कोई भी टीचर आके उसको पढ़ा ले, he is not willing to change.
हम्म।
और आइडियाज कॉन्स्टेंटली अपडेट हो रहे हैं और होते रहेंगे आगे भी।
यहाँ पे एक पॉइंट ये भी है ना, जैसे जो चादर वाला ट्रैम्पोलिन वाला है, अब होता क्या है कि विजुअलाइजेशन के लिए सही से उसको विजुअलाइज किया ही नहीं गया।
हाँ। हम्म।
हम समझते तो हैं, हम बात करते हैं। अब जो लोग जो पढ़ रहे हैं आइंस्टाइन के ग्रेविटी को, तो उनको पता है कि क्या चीज़ें चल रही है क्या नहीं चल रही, बट कैसा है कि हम उसको विजुअलाइज जब करेंगे, फोर डी को जब तुम समझोगे तो कैसे समझोगे, टाइम को कनेक्ट करके
हाँ हाँ। देखो जो कॉमन पब्लिक है उनको इंटुइटिव लेवल पर समझना होता है, और जो रियल साइंटिस्ट है वो लोग मैथमेटिक्स क्या बोल रहा है वो समझ के बाद में उसको इंटुइटिव एनालॉजी में कन्वर्ट करते हैं एग्जाम्पल के थ्रू, ठीक है।
मैथमेटिक्स को पढ़ो। हाँ। हम्म।
तो ये जो जनरल रिलेटिविटी का जो एग्जाम्पल आया कि क्रिएट वार्प हो रहा है, ये निकला मैथमेटिक्स से कि मैथमेटिक्स क्या बोल रहे हैं।
हम्म।
मैथमेटिक्स ये बोल रहा है कि भाई अर्थ तो एक एक्सेलरेटेड फ्रेम है, राइट। मैथमेटिक्स ये बोल रहा है कि ग्रेविटी का प्रभाव अर्थ पे हम पर तो ना के बराबर है, ठीक है। जैसे जैसे हम, जैसे जैसे हमारी ट्रैजेक्टरी बढ़ेगी, हम जितना स्ट्रेच होते जाएंगे अर्थ से, उतना ज्यादा ग्रेविटी का क्योंकि ग्रेविटी जो है, जो टाइडल फोर्स जिसको हम बोलते हैं, सो ग्रेविटी एक्चुअली में it's like a tidal force.
हम्म।
जितना ज्यादा आपका, आपका आ, कह सकते हैं कि आपका डिविएशन बढ़ता है आपके, आपके लीनियर ट्रैजेक्टरी से, उतना ज्यादा ग्रेविटी का रियल इन्फ्लुएंस आने लगता है, ठीक है। ऑब्वियसली इसको विजुअलाइज करके ज़्यादा समझ में आएगा, बट मैं इसको इंटुइटिव तरीके से मैं वो, वो समझाता हूँ अंडे वाला एग्जाम्पल। सो अब आइंस्टाइन के frame, frame, frame of reference के हिसाब से कैसा है कि जो अंडा है जब आपने उसको छोड़ा तो वो ऑटोमेटिकली इनर्शिया में चला गया, ठीक है।
हम्म।
क्योंकि आइंस्टाइन एक प्रिंसिपल को हाईलाइट करते हैं जो है इक्विवेलेंस प्रिंसिपल। इक्विवेलेंस प्रिंसिपल ये बोलता है कि एक एक्सेलरेटेड फ्रेम में, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं एक स्पेसशिप में हूं, अब स्पेसशिप में, या पहले समझते हैं इसको एक रोलर कोस्टर के एग्जाम्पल से, जब अपन रोलर कोस्टर में ऊपर जाते हैं तो अपन वजन ज्यादा नहीं फील करते हैं।
हम्म।
जब ऊपर जा रहे होते हैं तो इवन अगर आप लिफ्ट में जाओगे तो हल्का सा आप ज्यादा वजन फी, फील करते हो।
ज़्यादा वजन है। हाँ।
अब जब रोलर कोस्टर में ऊपर जा रहे हो तो आपको ऐसा फील होता है कि मैं, मेरा वेट बढ़ रहा है, तो आप एक एक्सेलरेटेड फ्रेम में हो जो एक्सेलरेट हो रहा है। तो आइंस्टाइन के हिसाब से एक एक्सेलरेटेड फ्रेम, मतलब अगर आप स्पेसक्राफ्ट में लॉन्च होते हो, तो जब फ्रेस एस्ट्रोनॉट स्पेसक्राफ्ट में लॉन्च होते हैं तो आपने कार्टून में भी देखा रहेगा जी फोर्स बढ़, बढ़ जाता है और उनका फेस देखो कार्टून्स में दिखाते सब करके ऐसे नीचे खींचने लगता है।
जी फोर्स बढ़ता है एकदम, हाँ, जी फोर्स बढ़ता है तो उनका वेट बहुत ज़्यादा बढ़ता
जी फोर्स क्यों बढ़ रहा है? तो आइंस्टाइन के इक्विवेलेंस प्रिंसिपल के हिसाब से ऐसा था कि जो ग्रेविटी का जो फोर्स है और जो एक्सेलरेटेड फ्रेम में जो लॉज ऑफ फिजिक्स जिस तरीके से प्ले होते हैं, दोनों, दोनों में ना कोई डिफरेंस ही नहीं है, मतलब दे आर सेम।
है। हम्म,
तो इसका मतलब यह है कि आप स्पेसक्राफ्ट में एक्सेलरेट कर रहे हो जो वन जी के फोर्स से ऊपर एक्सेलरेट कर रहा है और आप पृथ्वी पे हो, तो आपको डिफरेंस पता ही नहीं चलेगा।
ऊपर आए,
आपके लिए फिजिक्स के लॉज उसी तरीके से काम करेंगे जैसे एग्जैक्टली पृथ्वी पे करते हैं। मतलब आपने ये ग्लास को छोड़ा तो उतने ही टाइम पे नीचे गिरेगा जितना पृथ्वी को, पृथ्वी पे गिरने पे लगता है उस डिस्टेंस से। अब जब जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ता है ना, वैसे वैसे actual gravity starts coming into play, क्योंकि ये जो नीचे गिरने वाला है ये तो एक्सेलरेशन की वजह से हो रहा है, बट एक्चुअल ग्रेविटी कब आता है?
हाँ,
एक्चुअल ग्रेविटी इज एक्चुअली में it's, it's deviation of the, of the path, वो कर्वेचर है। देखो स्पेस, स्पेस के जो हैवी बॉडीज होते हैं उनके अराउंड ना हमें ऐसे लगता है कि स्पेस टाइम फ्लैट है, लेकिन असल में द स्पेस टाइम इज कर्व्ड। जैसे सन के अराउंड जो स्पेस टाइम है वो कर्व्ड है, और कोई भी कर्व्ड और कोई भी कर्व्ड स्पेस टाइम में ना हमेशा एक स्ट्रेट लाइन या टू स्ट्रेट लाइन इवेंचुअली आपस में जाके मिल जाएगी। कभी तूने देखा रहेगा जैसे अर्थ में भी हम ऊपर से जो लैटिट्यूड्स और लॉन्जिट्यूड्स के जो लाइंस होते हैं ना, तो अपन लेते हैं तो ऊपर से जाके वो नीचे जाके टच होते हैं।
कोलाइड करेंगे। हम्म हम्म हम्म, टच होते हैं।
नहीं, वो, वो कर्व्ड लाइंस नहीं है, वो स्ट्रेट लाइंस है। कर्व्ड सरफेस ही ऐसा होता है कि उसमें दो स्ट्रेट लाइंस कहीं से भी स्टार्ट करें वो इवेंचुअली एक ही पॉइंट पे जाके मीट करेंगे। दिस इज ग्रेविटी। कि अगर आप एकदम ऊपर से कोई चीज को ड्रॉप करोगे, ठीक है, तो और, और कोई चीज को उससे ऊपर से ड्रॉप करोगे, तो अब ये जो दो के बीच में जो डिस्टेंस है, ठीक है, ये जो दो ऑब्जेक्ट्स के ड्रॉप के बीच में जो डिस्टेंस है, ये दोनों के ना नीचे गिरने के स्पीड और टाइम में डिफरेंस क्रिएट करेगा, बिकॉज ये दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है उसमें हल्का सा कर्वेचर आ गया जिसको अपने को अकाउंट करना पड़ेगा।
हम्म,
इसीलिए जब अर्थ पे आप कोई चीज को फेंकते हो ना, तो उस पे ग्रेविटी ना के बराबर होता है, ना के बराबर। जितना ज्यादा डिस्टेंस का डिविएशन आएगा उतना ज्यादा ग्रेविटी के इफेक्ट्स प्रोनाउंस होते हैं, राइट। अर्थ पे जो जिस रीजन से आप छोड़ रहे हो, that is precisely of the acceleration of earth की चीजें, and obviously the egg, egg भी एक्सेलरेट कर रहा है, लेकिन अर्थ हम जिस फोर्स से अंडे को हिट करते हैं, that is the force of earth का जो है 9.8 मीटर्स पर सेकेंड वो जो है, तो उस एक्सेलरेशन से हम हिट कर रहे हैं उस चीज को, तो वो that is precisely because of the acceleration of earth.
हाँ, नाइन पॉइंट एट मीटर। हम्म।
उसमें ग्रेविटी आया ही नहीं है। ग्रेविटी तब आएगा जब let's say कि आप बहुत ज्यादा डिस्टेंस का डिविएशन क्रिएट कर रहे हो, मतलब आप एक ऑब्जेक्ट ए को आप एकदम समझ लो बहुत ऊपर से फेंक रहे हो और एक को आप उससे भी ज्यादा डिस्टेंस है, और वो सारे के सारे एरिया, मतलब वो पूरा का पूरा जो डोमेन है वो अर्थ के ग्रेविटी के इन्फ्लुएंस में आना चाहिए, वो भी इंपॉर्टेंट है, वरना वो ऑब्जेक्ट कहीं और ही निकल जाएगा स्पेस में।
हम्म। स्पेस में।
अब यहाँ पे ये बात करते हैं, ये भी एक कॉमन क्वेश्चन है, लोग ये बोलते हैं कि अच्छा ठीक है, तो एक जन नॉर्थ पोल से, एक जन नॉर्थ पोल से अगर छोड़ेगा अंडा और एक जन साउथ पोल से छोड़ेगा तो अर्थ एक टाइम पे, एक ही टाइम पे दोनों जगह पे कैसे जा सकता है?
हाँ।
ठीक है, तो क्या भाई आइंस्टाइन बेवकूफ तो था नहीं? आइंस्टाइन बेवकूफ था। आइंस्टाइन ने इतनी सी बात नहीं जो इंस्टाग्राम पे लोग ढूंढ ले रहे हैं वो क्या आइंस्टाइन ने नहीं सोचा होगा? तो ऑब्वियसली इसके बारे में सोचा था और परफेक्टली इसका एक्सप्लेनेशन अगर आप जनरल रिलेटिविटी के मॉडल को समझोगे तो आप इसका जवाब भी दे सकते हो। It is very intuitive. अब जैसे हमने बात किया कि अब फॉर एग्जांपल समझो एक ने नॉर्थ पोल से छोड़ा, एक ने साउथ पोल से छोड़ा। अब जनरल रिलेटिविटी में जो स्पेस टाइम है, एक कॉन्सेप्ट होता है कॉल्ड फोर एक्सेलरेशन।
हम्म।
ये कॉन्सेप्ट है, अगर गूगल करोगे ना फोर एक्सेलरेशन को, ये कॉन्सेप्ट है। जनरल रिलेटिविटी में कर्व्ड स्पेस टाइम का एक्सेलरेशन बहुत डिफरेंट होता है एज कंपेयर टू जो नॉर्मल uh, जो अपना जो टू डिमेंशनल वाला जो एक्सेलरेशन होता है ना, जिसमें आप एक्सेलरेट करते हो तो आपके कोऑर्डिनेट पोजीशंस चेंज होते हैं।
हम्म, हम्म।
मतलब अगर मैं यहां पे हूं और मैं एक्सेलरेट कर रहा हूं तो मैं या तो आगे जा रहा हूं एक्स एक्सिस में, या तो मैं ऊपर जा रहा हूं वाई एक्सिस में, कहीं तो मैं मेरा पोजीशन चेंज हो रहा है।
या पीछे चेंज हो रहा है, करेक्ट,
बट जनरल रिलेटिविटी के फ्रेमवर्क में फोर डिमेंशंस ऑफ स्पेस में आप एक्सेलरेट कर सकते हो, but still your position is same.
Same, correct.
आपके कोऑर्डिनेट पोजीशंस चेंज नहीं हो रहे। This is unintuitive, common sense में समझ में नहीं आएगा, बट जनरल रिलेटिविटी में ये फोर एक्सेलरेशन का concept is very well known. तो जो ये फोर एक्सेलरेशन का कॉन्सेप्ट है, इससे ये निकला है। अब इसको, अब मैं इसको जब एक्सप्लेन कर रहा हूं व्यूअर्स को, तो ऑब्वियसली मैं यहाँ पे, और जनरल रिलेटिविटी में एक, एक इक्वेशन भी है जो मैंने रील में डाला था, सेकंड रील में, वो इक्वेशन एग्जैक्टली ये बताता है कि किस तरीके से एक, एक ऑब्जेक्ट एक्सेलरेट कर सकता है without changing its coordinate positions in a curved space time. ठीक है, अब ये मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट है, अब इसको लोगों के लिए इंटुइटिव बनाना है, क्योंकि मैथमेटिक्स बताऊंगा तो आप लोग देखोगे नहीं, है कि नहीं? मतलब व्यूअर्स तो यही बोलेंगे भाई ये क्या चिपका रहा है ज्ञान, भाई इंटुइटिव बनाओ, हमें समझ में आए, एनालॉजीज के थ्रू बताओ। तो एनालॉजी के थ्रू मैंने जो रील बनाया था सेकंड वाला, उसमें मैंने रिवर मॉडल का एनालॉजी दिया था, क्योंकि रिवर मॉडल बहुत ब्यूटीफुली एक्सप्लेन करता है कि किस तरीके से ये पॉसिबल हो सकता है। तो इमेजिन करो अर्थ है, अब अर्थ अपने जगह पे खड़ा हुआ है, अब स्पेस है, space is flowing
हम्म।
Inside earth.
Inside correct.
Space flow कर रहा है, जैसे एक रिवर कैसे फ्लो करती है, स्पेस फ्लो कर रहा है inside earth from all the directions, all the four directions, जितने भी डायरेक्शन, थ्री डायरेक्शंस, तो वो सारे के सारे मतलब टू डिमेंशन के हिसाब से फोर डायरेक्शंस, सारे के सारे डायरेक्शन से स्पेस कॉन्स्टेंटली अंदर की तरफ गिर रहा है।
हाँ हाँ।
अब अर्थ एक्सेलरेट कर रहा है विथ रिस्पेक्ट टू स्पेस, ठीक है। अर्थ इवन दो अपनी जगह पे है, लेकिन स्पेस ही अंदर घुस रहा है, तो kind of earth is accelerating. Once again this is analogy. हाँ, रियल में ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा है वो इंटरप्रिटेशन है। क्वांटम फिजिक्स में भी लोग अलग अलग interpretation, Copenhagen, multi many world, वो फिलोसफी है, बट ये आपको समझने में हेल्प करेगा।
हाँ।
एनालॉजीज का काम लोगों को समझाना होता है, बाकी मैथमेटिक्स काम कर रहे हैं और जो बात है वो फैक्ट है।
समझाना होता।
आप चाहे कितना भी बोलो कि ये गलत है, सही है, मुझे ऐसा, मैं इसमें बिलीव नहीं करता, but the good thing about science is it works whether you believe और नॉट, ठीक है। तो हम इसको, मैं रिवर मॉडल से समझा रहा हूं ताकि आपको इजीली इंटुइटिव तरीके से आपको समझ में आए, ताकि आपको कॉमन सेंस यूज करके समझ में आए, राइट। वो इसका मेन है। तो अब यहां पे फॉर एग्जाम्पल हमने पकड़ लिया अर्थ के अराउंड स्पेस कॉन्स्टेंटली एक वाटरफॉल की तरह, एक रिवर की तरह अर्थ के अंदर गश कर रहा है।
हम्म।
तो ऑब्वियसली अगर नॉर्थ पोल में एक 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 समझ लो आप एक आप एक अंडा फेंक रहे हो और एक साउथ पोल में फेंक रहे हो, स्पेस किधर जा रहा है भाई? अर्थ के अंदर जा रहा है। तो उसके साथ उसके साथ अंडा भी जा रहा है, क्योंकि ऑब्वियसली अंडा ग्रेविटेशनल ग्रेविटेशनल उसमें है, राइट, ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस में है अर्थ के।
हाँ। हम्म।
तो उसकी जो ट्रैजेक्टरी होगी, क्योंकि आइंस्टाइन का जो जनरल रिलेटिविटी का जो फ्रेमवर्क है वो ये बोलता है कि massive objects direct direct the trajectory. मतलब अगर समझ लो अंडे को अपन शूट किए जो कि लाइक हजार हजार मील्स की रफ्तार से स्पेस में ऐसे ही ट्रैवल कर रहा है स्ट्रेट लाइन में, अब उसके बाजू में अगर अपन ने अर्थ ला लिया ना, तो उसका जो डायरेक्शन है वो बदल जाएगा, वो अर्थ के तरफ जाने लगेगा।
हम्म।
उस ऐसा नहीं है उसकी स्पीड बढ़ेगी ग्रेविटी के वजह से, हाँ उसका सिर्फ डायरेक्शन जो है वो इस डायरेक्शन में आएगा, ठीक है, ग्रेविटी के वजह से।
हम्म। कर चेंज करेक्ट।
स्पीड बढ़ते हुए हमें क्यों लगता है? That is because of earth's acceleration, ठीक है। क्योंकि जब जब अगर आप अर्थ में भी अगर आप एक्सेलरोमीटर यूज करोगे तो 9.8 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर का एक्सेलरेशन दिखाएगा अर्थ पर। तो इसका मतलब अर्थ एक्सेलरेट कर रहा है ना, क्योंकि वो एक्सेलरोमीटर को थोड़ी ना हम एक्सेलरेट कर रहे हैं। तो अब यहां पर क्या हो रहा है कि नॉर्थ और साउथ पोल से अंडा, because space खुद ही अंदर घुस रहा है और वो दोनों के दोनों अंडों का ट्रैजेक्टरी कहां है? Towards the centre of gravity, जो कि अर्थ का कोर है।
और अगर ईस्ट और वेस्ट में भी अंडा फेंको तो वो सब अर्थ के कोर की तरफ ही तो जा रहे हैं, अट्रैक्ट हो रहे हैं ना, क्योंकि सारे कर्व्ड ऑर्बिट्स तो एक ही जगह पे मिलते हैं।
हम्म।
सारे के सारे जो कर्व्ड ऑर्बिट्स है एक कर्व्ड स्पेस टाइम में कर्व्ड ट्रैजेक्टरीज एक ही जगह पे जाके मिलते हैं।
करेक्ट।
आप, आप एक ही नॉर्थ पोल साउथ पोल में जो लॉन्जिट्यूड्स और लैटिट्यूड्स है वो एक ही जगह से स्टार्ट होते हैं और एक ही जगह पे मिलते हैं।
हम्म। ठीक है।
तो एक ही जगह पे क्यों मिलते हैं? क्योंकि सेंटर ऑफ Gravity आप उसको पकड़ सकते हो, सेंटर ऑफ, तो उसी तरीके से नॉर्थ से फेंको, साउथ से फेंको, ईस्ट से फेंको, वेस्ट से फेंको, हर, हर किसी का ट्रैजेक्टरी टुवर्ड्स अर्थ ही है, क्योंकि वही वो ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस में है वो।
कब?
और आप इसको विजुअलाइज ऐसे कर सकते हो कि अर्थ कैसे एक्सेलरेट कर पा रहा है, because space constantly उसके अंदर घुस रहा है। तो अर्थ यहां पे एक्सेलरेट भी कर रहा है, इस एनालॉजी से अर्थ एक्सेलरेट भी कर रहा है 9.8 metres per second square with respect to space. दूसरी चीज, सारे के सारे जो लॉज ऑफ फिजिक्स है वो आपको ऐसे ही लगे, ऐसे ही दिखेगा जैसे न्यूटन के केस में है, कहीं पे भी आपको कुछ इसमें वो नहीं लग रहा, राइट? क्योंकि आप नॉर्थ से फेंको अर्थ नीचे, अ, अंडा नीचे गिरेगा, साउथ से फेंको नीचे गिरेगा, बट एक्सेलरेट अंडा नहीं कर रहा। एक्सेलरेट जिस वजह से हिट हो रहा है 9.8 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर, जिस एक्सेलरेशन की वजह से अंडा फूट रहा है, that is because of earth's acceleration. You see, this is general relativity in a nutshell.
तो अब तू देख, जिस टाइम मैंने ये रील देखा था, और अगर ये वीडियो मेरे राइटर जो है वो देख रहे हैं, हमने इस पर डिस्कस किया था, तो उसने मुझे पूछा था कि आपका इसमें क्या थॉट्स है, तो मैंने सेम यही बात बोला था, ये रिवर मॉडल का है ना, सेम मैंने उसको समझाया, बट उसको वो चीज़ समझ में नहीं आया।
हाँ, हम्म, हम्म,
दो दिन बाद वो समझा और उसके बाद उसने बोला कि हाँ ये हो सकता है, बट फिर भी मैंने यहाँ पे ये बोला था,
इवन मेरे, मेरे टीम में भी डिबेट हुआ था इसको लेकर, और मैं तो हमारे टीम में तो कल्चर है भाई, क्योंकि अगर कॉन्फ्लिक्ट नहीं आ रहा ना तो आप कभी सच्चाई तक पहुंच नहीं पाओगे।
हाँ भाई होना चाहिए,
ऐसे तो फिर तो तानाशाही हो गया कि किम जोंग उन जो बोलता है वही सत्य, राइट?
<laughs> ब्लैक जैकेट नहीं पहनने का।
डिबेट, हाँ एग्जैक्टली, डिबेट, डिबेट तो होना चाहिए।
<laughs>
डिबेट कोई भी साइंस टीम का, तो मुझे बहुत अच्छा लगा मेरे टीम मेंबर्स जब इसको, इसको वो कॉन्फ्लिक्ट करने लग गए, क्योंकि ऑडियंस में मैं कुछ गलत डालूं उससे अच्छा मेरे टीम मेंबर्स ही मेरा विद्रोह करे ना, तो वहां पे कॉन्फ्लिक्ट हुआ, लेकिन मैंने वो सारी की सारी चीज़ों को अच्छे से कंसिडर किया और फिर उसके बाद डिसीजन लिया।
हम्म।
तो जो भी वीडियोस आपके पास आते हैं वो ऐसा नहीं होता कि एक दिन मैं सुबह उठता हूँ, मुंह धोता हूँ और वीडियो बना लेता हूँ, राइट?
और नहीं, ये, ये टॉपिक था भी बहुत अच्छा, क्योंकि अम, मेरे भी दिमाग में ये चीज़ आया नहीं था, और जिस टाइम मैंने देखा उस टाइम में वो क्लिक किया, और जस्ट हमने फिर अ, हमने आपस में बात किया था टीम में, तो उसने मुझसे पूछा था कि आ- आप क्या सोचते हो उसके बारे में, तो मैंने भी सेम यही वाला एक्सप्लेनेशन दिया था कि चारों तरफ से अगर हम मानेंगे तो उसको देखो, दिक्कत ये है कि हमारे लिए जो नहीं दिखता वो नहीं एग्जिस्ट करता।
वो पूरा इंटुइटिव नहीं है ना। अभी, अभी जैसे क्वांटम फिजिक्स को ही ले लो ना यार, स-, जो फाउंडिंग फादर्स थे उनको ही बिलीव नहीं हो रहा था जो ऑब्जर्वेशंस दिख रहे थे।
अभी तो कि क्वांट, हाँ,
जब अपन ने डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट की बात की, उसके पहले और उसके बाद इलेक्ट्रो, अगर, जब अगर हम बात करते फोटॉन्स के नेचर की, तो कुछ लोग बोलते थे इट इज वेव, कुछ लोग बोलते थे इट इज़ पार्टिकल, न्यूटन खुद बिलीव करते थे इट इज़ कॉर्पसल्स, मतलब पार्टिकल।
हम्म हम्म हम्म
फिर उसके बाद आइंस्टाइन ने ये आइंस्टाइन ने उसके पार्टिकल नेचर को प्रूव किया, ठीक है, जिसके लिए उनको नोबेल प्राइज भी मिला। आ, वेव का जो नेचर था, वेव का जो नेचर था वो अपन ने इसमें देखा, ये डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में देखा।
हाँ।
उसके पहले एक और एक एक्सपेरिमेंट था जिसमें ये प्रूव हुआ था कि उसका वेव का नेचर है। तो लाइट भाई एक टाइम पे वेव भी दिख रहा है, एक टाइम पे पार्टिकल भी दिख रहा है, राइट। तो लाइट है क्या? अब फिर उसके बाद नेक्स्ट आया वेव फंक्शन कोलैप्स को लेकर, उसमें लोगों ने कॉन्शियसनेस को घुसाया।
हाँ।
और ट्रस्ट मी, जो बड़े बड़े साइंटिस्ट है, जो फाउंडिंग फादर्स है, नील्स बोर, हाइजेनबर्ग, श्रोडिंगर, ये सब भी कहीं ना कहीं इस चीज में बिलीव करते थे कि जो वेव फंक्शन कोलैप्स होता है, मतलब एक वेव नेचर से एक पार्टिकल नेचर में जो ट्रांजिशन होता है, उसके पीछे consciousness is the reason.
हम्म पार्टिकल
Consciousness जो कि जिसको साइंस कम्युनिटी बिलीव ही नहीं करती है। ये क्वांटम फिजिक्स के फाउंडिंग फादर्स जो आइंस्टाइन से झगड़ा करके आए थे कि भाई क्वांटम फिजिक्स पे तुम, तुम इतने ब्रॉड माइंडेड नहीं हो कि तुम क्वांटम फिजिक्स को कंसिडर कर रहे हो, राइट। तुम आइंस्टाइन का तो क्रॉस था ना, वो डिटर्मिनिस्टिक पर्सपेक्टिव रखते थे, क्वांटम फिजिक्स में प्रोबेबिलिस्टिक पर्सपेक्टिव आ गया। तो कहने का मतलब ये है कि इतना अनइंटुइटिव ऑब्जर्वेशन कि भाई वैज्ञानिक लोग ही नहीं बिलीव कर रहे हैं, तो हम कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि कॉमन पब्लिक बिलीव करेगी? जो लोग ने आर्ट्स लिया है, जो लोग ने कॉमर्स लिया है, या जो लोग जस्ट इंस्टाग्राम पे they are just trying to be mean और कूल, तो लोग कैसे अंडरस्टैंड करेंगे? तो मैं यहां पे लोगों को सिर्फ यही चीज बोलना चाहता हूं कि भाई आप वो 90% लोग जैसे मत बनो जो लोग चीजों को सिर्फ फेस वैल्यू पे देखते हैं और बिलीव कर लेते हैं या नहीं बिलीव करते। आप वो 10% टेढ़े लोग बनो, रैशनल बनो, जो कि सच्चाई को डेप्थ में जाके खोजने की कोशिश करते हैं, बिकॉज वो चीज़ आपको लाइफ में बहुत ज़्यादा बेनिफिट करेगी। देखो 90% लोग मायाजाल का शिकार हो जाते हैं, जो दिख रहा है वो दुनिया में खो जाते हैं। इस वजह से 10% के लोग मचाते हैं, क्योंकि उनको कुछ चीजें दिखती है जो 90% लोग को नहीं दिखती है, राइट।
नहीं देख करेक्ट।
इकोनॉमिक्स का लॉ है, अगर हर कोई मचा रहा है तो कोई कैसे मचा सकता है हर कोई? इकोनॉमी का मतलब ही होता है, इकोनॉमिया मतलब स्टडी ऑफ लैक। कहीं पे अगर लैक क्रिएट हो रहा है तो कहीं पे एबंडेंस क्रिएट हो रहा है, हर जगह पे एबंडेंस क्रिएट हो रहा है तो कैसे लैक कहीं पे क्रिएट होगा? तो अगर आपको शाना बनना है, आपको लाइफ में एक कदम आगे रहना है, तो you have to have a critical rational mindset. आपको डेवलप करनी पड़ेगी थिंकिंग कि आप किसी को भी, इवन मुझे भी फेस वैल्यू पे मत लो, मैं तो यही बोल रहा हूँ, रिसर्च करो, general relativity, four acceleration, equivalence principle, ठीक है, कर्व्ड स्पेस टाइम, ये सारी चीज़ें, जियोडेसिक्स, ये सारे कॉन्सेप्ट को आप जब भी समझोगे तो आपको खुद समझ में आएगा कैसा क्या है। सो, अभी जैसे ये कॉन्सेप्ट तो है रिलेटिविटी में, अब क्वांटम फिजिक्स के जैसे मैं जिसकी बात कर रहा था कि कॉन्शियसनेस जो लोगों को लगा, मतलब साइंटिस्टों को लगा कि कॉन्शियसनेस एक्चुअली में वेव फंक्शन कोलैप्स कर रहा है। डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट तो पता है तेरे को कैसा है कि लाइक आप जब भी ऑब्जर्व कर रहे हो पार्टिकल्स को, तो भाई वो मतलब वो पार्टिकल की तरह बिहेव कर रहे हैं, मतलब पार्टिकल का एक definite location, position, momentum, spin होता है, ठीक है, अप डाउन स्पिन।
और वेव मतलब वेव एक ऐसे वेवी वेवी सा पैटर्न दिखाता है, एक जगह पे वो लोकलाइज अभी तक हुआ नहीं है, मतलब वो कहीं पे भी हो सकता है।
हम्म।
वेव पैटर्न कैसे होता है कि प्रोबेबिलिटी है कि वो इस एरिया में कहीं ना कहीं मिलेगा वो पार्टिकल, हमें मालूम नहीं एग्जैक्टली कहां पे मिलेगा, उसका एग्जैक्ट स्पिन क्या रहेगा, ठीक है, वो हमें मालूम नहीं।
हम्म। हम्म।
तो बहुत सारे लोगों ने ये सोचा कि भाई देखने से शायद वेव फंक्शन कोलैप्स होता है, तो इसका मतलब जब आप देख रहे हो तो कॉन्शियसनेस की वजह से उसका वेव फंक्शन जो है वो वो पार्टिकल में बन जा रहा है।
वापस में कोलैप्स कर।
मतलब कि मतलब कि आपके दिमाग, आपके आपके आंखों से कुछ मैजिकल सी चीज निकल रही है, कॉन्शियसनेस, और वो यूनिवर्स को मालूम पड़ रहा है कि ओ किसी ने मुझे देख लिया, तो मुझे वेव, माया, वेव मतलब इल्यूजन से मेरे को एक पार्टिकल में तब्दील हो जाना है।
हम्म। हम्म।
ये वो टाइम का ये था। लेकिन फिर आगे चल के ना, और कुछ बोल नहीं सकते क्योंकि वो टाइम पे साइंटिस्टों के लिए ये ऑब्जर्वेशन ही बहुत ही वियर्ड था कि भाई ऐसी चीज होती है, वो शॉक हो गए थे।
हम्म।
तो आगे चल के बाद में मालूम पड़ा, और इससे दो इंटरप्रिटेशंस निकले, और जो भी अपने फाउंडिंग फादर्स थे क्वांटम फिजिक्स के, वो सब बिलीव करते थे कॉन्शियसनेस में। बट then धीरे धीरे करके वो ये चीज़ समझने लगे कि भाई इसका कुछ फिजिकल एक्सप्लेनेशन होगा।
हम्म।
और बाय द वे कॉन्शियसनेस के घुसने से बहुत सारे मिस्टिकल थियरीज निकल गया, बहुत सारे मिस्टिकल फिलोसफीज निकल गए कि देखो दुनिया ये है, और बहुत सारे साईफाई भी निकल गए, जैसे जैसे फॉर एग्जाम्पल अपना ये सिमुलेशन थियरी निकल गया।
हम्म।
सिमुलेशन थियरी में कैसे होता है कि स्क्रीन पे जो चीजें दिख रही है, मतलब जैसे जी टी ए फाइव में पूरा वर्ल्ड है, लेकिन अपने को तो सिर्फ जो स्क्रीन पे दिख रहा है, ग्राफिक कार्ड को तो वही रेंडर करना पड़ रहा है ना, जो पिक्सल्स, बाकी सारे के पिक्सल्स नॉन एग्जिस्टेंट है।
वही एग्जिस्ट करता है, उतना ही है। करेक्ट,
जब तू देखता है उसको स्क्रीन में, तभी वो पिक्सल्स रेंडर होके तेरे सामने दे एक्ट लाइक पिक्सल्स। तो उसी तरीके से पार्टिकल्स भी ऐसे होते रहेंगे। ये सब लोगों का दिमाग ऐसा सोचने लग गया, ये थियरीज, माया, माया से सारी चीजें क्रिएट हो रही है। लेकिन असल में फिर बाद में over a period of time साइंटिस्टों ने ये चीज़ फिगर आउट किया। और अभी भी तू अगर मोस्ट ऑफ द लोगों को पूछेगा तो सब लोग, काफ़ी सारे लोग ऐसा बोलते हैं कि ये कॉन्शियसनेस की वजह से हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। और बट एक्चुअली मैं यहाँ पे एक जो कोपनहेगन इंटरप्रिटेशन है, जो मेन स्ट्रीम इंटरप्रिटेशन है, मेन स्ट्रीम कोपनहेगन इंटरप्रिटेशन, देखिए साइंस में अलग अलग इंटरप्रिटेशन होते हैं, लेकिन ज़्यादा साइंटिस्ट जिस इंटरप्रिटेशन को मानते हैं, साइंटिफिक कम्युनिटी की ज़्यादा कंसेंसस जहाँ पे है, उस इंटरप्रिटेशन को सबसे ज़्यादा, मतलब उस इंटरप्रिटेशन को साइंस का एक्चुअल स्टैंस हम बोल सकते हैं।
बोल सकते हैं, करेक्ट।
<clears throat> तो कोपनहेगन इंटरप्रिटेशन में ये आया, एक प्रोसेस होता है क्वांटम डीकोहेरेंस करके।
अच्छा।
क्वांटम डीकोहेरेंस, इस प्रोसेस की वजह से वेव फंक्शन कोलैप्स होता है, ठीक है। अब ये प्रोसेस काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ये प्रोसेस में कैसा है कि इलेक्ट जो पार्टिकल्स का वेव नेचर होता है ना, कि वो एक टाइम पे अलग अलग जगह पे रह सकते हैं, मतलब पोजीशन उनका अभी तक डेफिनेट नहीं हुआ है।
हम्म।
जब तू कोई भी चीज़ को ऑब्जर्व करता है तो एक्चुअल में हो क्या रहा है, तू इंटरैक्ट करवा रहा है उस चीज़ के साथ। फॉर एग्जाम्पल, अब यहाँ पे अगर समझ ले कि कुछ, कुछ पॉसिबिलिटी ऑफ पार्टिकल्स है, अब यहाँ पे मैं अगर हम किसी उस चीज़ को मेजर करने के लिए हम किसी, अ, हम, हम, अ, उस पे फोटॉन्स फेंकेंगे, डिटेक्ट फोटॉन्स। अब फोटॉन्स उसको हिट करके आएगा तो मतलब फोटॉन्स ने उस चीज़ के साथ इंटरैक्ट किया। अब फोटॉन्स जैसे अपन शूट करते हैं ना, तो क्वांटम प्रॉपर्टीज ऐसे होते हैं कि वो, वो एरिया में जो भी पोटेंशियल होगा पार्टिकल का, फोटॉन्स जब उसके साथ इंटरैक्ट करेंगे, बॉम्बार्ड होंगे, तो बहुत सारे पार्टिकल्स आपस में मिलके एक, एक basically quantum entangled system create करते हैं। क्वांटम एंटेंगल्ड, कि क्वांटम एंटेंगलमेंट क्या होती है कि प्रो-, आपस में जब एक पर्टिकुलर तरीके से हिट होते हैं तो फिर वो आपस में उस, उनके जो वेव प्रॉपर्टीज होते हैं वो एक हो जाते हैं। तो जैसे गोकू और वेजिटा एक हो जाते हैं गोजीटा, उसी तरीके से अगर क्वांटम एंटेंगलमेंट में अगर पार्टिकल ए है और पार्टिकल बी है, दोनों एक पर्टिकुलर तरीके से इंटरैक्ट करेंगे ना, तो उनके जो प्रॉपर्टीज है, वेव फंक्शन उनका, वो उनका अलग-अलग वेव फंक्शन एक हो जाएगा और दोनों आपस में लिंक हो जाएंगे।
गोजी का करेक्ट,
और इसीलिए हम कहते हैं कि अगर एक पार्टिकल को अपन ने उसका वेव फंक्शन ब्रेक किया, वो अप स्पिन निकला तो दूसरा इमीडिएटली डाउन स्पिन निकलेगा।
डाउन स्पीड, हाँ।
वो इसीलिए क्योंकि हमें, हम, हम उन, उनके जो मैथमेटिकल वेव फंक्शन है वो एक की वैल्यू प्रेडिक्ट करके हम दूसरे का बता सकते हैं कि ये चीज़ है करके। तो यहाँ पे वो क्वांटम एंटेंगल्ड सिस्टम पूरा का पूरा स्टार्टिंग में एक ही वेव से जो पार्टिकल ऑसिलेट कर रहा होता है, मतलब एक ही उसका वेव फंक्शन होता है, over a period of time वो जो सिस्टम क्रिएट हो गया पार्टिकल्स का, उसका जो वेवीनेस है वो with time out of sync जाने लगता है। तो फॉर एग्जाम्पल समझ ले कि जैसे रेडियो, रेडियो सिटी 93.5 एफएम एक फ्रीक्वेंसी है, अब उस पर 92.7 एफएम तूने मिक्स कर दिया, तो अब दोनों की फ्रीक्वेंसी एक साथ नहीं होगी, एक साथ नहीं वो हो रही है ना, सिंक हो नहीं हो रही है।
हम्म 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 हम्म, एक साथ आएगी। अच्छा, सिंक नहीं हो रही।
तो अब तू देख रहा है ऐसे बहुत सारे अगर लाइन से अलग-अलग रेडियो फ्रीक्वेंसीज एक साथ आ गए लेकिन उनका फ्रीक्वेंसी अलग है, तो एक पॉइंट के बाद क्या होगा, उसका जो वेव पैटर्न है वो ब्रेक हो जाएगा
अच्छा,
और वो it will no longer act as a break, as a, as a wave, but it would start acting like a particle. This is quantum decoherence. अब ये चीज़ बहुत सारे रिसर्च पेपर्स में प्रूव की गई है और क्वांटम रिकोहेरेंस को भी प्रूव किया गया है कि मतलब उसके वेव नेचर को, वेव नेचर से पार्टिकल कन्वर्ट करके उसको वापस से वेव कन्वर्ट करना करके।
हम्म हम्म। अभी जैसे एक और एक्सपेरिमेंट हुआ था डबल स्लिट के बाद, जिसको क्या क्वांटम इरेजर कहते हैं, तो हाँ हाँ हाँ, तो उसका एक्सप्लेनेशन क्या हो सकता है बता।
इरेजर, राइट, हाँ, अपना पास्ट फ्यूचर करके, हाँ,
जैसे उसमें क्या होता है बेसिकली, जैसे हमने उसमें क्या किया था, अलग अलग डिटेक्टर्स, जैसे लोग लोग यहाँ पे ना एक एक ये है कि लोग इसको ऐसा समझते हैं कि आँख से, मतलब एनिमेशन में ऐसे बना दिया गया कि आँख खोलते हैं तो ऐसा दिख रहा है, पर वो आँख से नहीं देखते थे, वहाँ पे डिटेक्टर्स लगे थे।
हाँ। राइट राइट मैं समझ गया। हाँ। हाँ हाँ। हाँ डिटेक्टर्स है। देखो, और इसीलिए ना यहाँ पे कॉन्शियसनेस का रोल ही नहीं है, क्योंकि आप वहां पे मशीन भी रख दो, एक्चुअल में क्या है।
हाँ। हाँ।
और और मैं मेरा दूसरा क्वेश्चन ये रहेगा, अब फॉर एग्जाम्पल यूनिवर्स के किसी कोने में चीजों को तो किसी ने देखा नहीं है, तो वो चीजें क्यों एग्जिस्ट कर रहे हैं?
हाँ।
वो चीजें एग्जिस्ट कर रहे हैं ना, तो वेव फंक्शन कोलैप्स होने के पीछे ह्यूमन ऑब्जर्वेशन तो एक एकमात्र रीजन हो ही नहीं सकता, क्योंकि यूनिवर्स के एज में तो स्टार्स ही नहीं होने चाहिए थे।
हाँ। हाँ, मतलब ये ये काइंड ऑफ एक हाइपोथेसिस ही है, बट वही है ना कि जब
नहीं, ये हाइपोथेसिस भी नहीं है, ये मैं कहूंगा कि ये वो टाइम का उतना नॉलेज नहीं था, तो लोग थोड़ा सा फिलोसफी का सहारा लेने लग गए थे।
हम्म हम्म, मज़ा आता है।
देखो साइंस स्टार्टिंग में साइंस स्टार्टिंग में फिलोसफी रहता है।
हाँ, मिस्टीरियस चीज़ें जानने में भी मज़ा आता है।
हाँ, फिर बाद में जब हम जब हम ऑब्जर्व करते हैं एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू, तब हमें जो ऑब्जर्वेशन से पता चलता है उसके बेसिस पर हम रियलिटी की धारणा बनाते हैं, राइट। पहले अब जब भी साइंटिस्टों ने ये, और इसीलिए तो आइंस्टाइन ये चीज में बिलीव नहीं कर रहे थे ना कि आइंस्टाइन को क्वांटम फिजिक्स का ऑब्जर्वेशन से इतना वो रूबरू नहीं थे, लेकिन जब वो बाद में ऑब्जर्वेशंस खुद देखने लगे तो he became more open for this view, क्योंकि वो अपने थियरी के पर्सपेक्टिव से माइक्रो लेवल के जो क्वांटम फिजिक्स के ऑब्जर्वेशन को समझ रहे थे कि भाई मेरी थियरी तो ये बोलती है कि information can not travel faster than the speed of light, by quantum entanglement कैसे हो सकता है। फिर वहां पे वो ईपीआर पैराडॉक्स आ जाता है, राइट, जो उन्होंने बनाया, अपनी थियरी बनाई पोडोल्स्की और रोजन के साथ मिलकर यूएस में, कि भाई ये गलत है, क्वांटम फिजिक्स फ्लॉड है, राइट। उन्होंने अपने लॉजिक पेश किए। फिर वहां से जॉन बेल करके, मतलब दो दो टीम में दो दो लोगों में झगड़े हो रहे थे, एक हो गया टीम क्वांटम मैकेनिक्स और एक टीम आइंस्टाइन, बोल रहे थे मेरा सही है, मेरा सही है, और डिटर्मिनिज्म वर्सेस प्रोबेबिलिटी, क्योंकि नील्स बोर का यह मानना था कि वेव से एक पार्टिकल जो बनेगा कोई दुनिया में नहीं बता सकता कि वेव से जब उसका वेव फंक्शन कोलैप्स होगा तो वो पार्टिकल एक्चुअली में क्या बनेगा, यूनिवर्स को भी नहीं मालूम, वो it's extremely random, wave function collapse extremely random होता।
अच्छा,
Einstein didn't believe that. Einstein का ये मानना था कि कुछ हिडन वेरिएबल्स है जिसके बेसिस पर यह प्रेडिक्ट किया जा सकता है कि भाई जब वेव फंक्शन कोलैप्स होगा तो जो पार्टिकल आएगा अप या डाउन स्पिन, उसके पीछे कुछ ना कुछ लॉजिक है, ठीक है। और इसके लिए उन्होंने ईपीआर पैराडॉक्स निकाला था, बट जॉन बेल ने बेल्स इनइक्वालिटी थियरम में ये प्रूफ कर दिया कि ऐसा नहीं है, इट्स टोटली रैंडम। और अभी जो नोबेल प्राइज हुआ वो वो उसके कुछ लूप होल्स थे, बेल इनइक्वालिटी थियरम के कुछ लूप होल्स थे जो ये नोबेल प्राइज वालों ने फिक्स करके वापस से करके बताया।
नोबेल प्राइज में, हाँ।
पर फिर भी वही है कि देखो एक पॉइंट यहाँ पे ये भी आता है कि जो साइंस है वो लगातार डेवलप होते रहता है, ठीक है।
हम्म।
अभी अम, मैं इस चीज़ से हटके दूसरे पे टॉपिक पे आता हूँ, ठीक है। तो जैसा तुमने अभी रिसेंटली बनाया था वेदास पे, Vedic science पे, आ, कि जैसे एस सोमनाथ ने भी कहा था, मैंने भी वो स्पीच देखा उनका, और कई बार मैं भी वीडियोस बनाता हूँ इन सभी चीज़ों को लेके, मेरे को बहुत ज़्यादा कमेंट्स आते हैं कि यार आप साइंस वाले बंदे हो, आप कहते हो कि मैं भगवान को ऐसा अंधविश्वास में नहीं मानता, भगवान को ऐसे नहीं देखता, तो फिर आप उन्हीं का गुणगान गा रहे हो।
हम्म। हम्म।
जैसे मैंने ना एक वीडियो बनाया था, स्टोरी थी कि हनुमान जी, जो वो स्टोरी है रामायण की, कि हनुमान जी जो है पैरेलल यूनिवर्स में गए थे, तो हमने वो बनाया था, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा गया था और अभी भी चलता है। तो लोग उसमें कहते हैं, तुम देखो मेरा कहने का मतलब ये है, मैं ये नहीं कहता कि भाई आप आप जाके मतलब आस्थावादी बन जाओ, भगवान को ऐसे मानो कि हाँ इन्हीं की वजह से ये चीज़ आया। मेरा कहने का मतलब बस ये है, मेरा पॉइंट ऑफ थिंकिंग बस ये रहता है कि जो वेदास में भी है, ठीक है, वो बहुत पुराने हैं, लेकिन बात ये आता है ना कि उनके दिमाग में ये आया कैसे।
हम्म। हम्म।
उन्होंने जब उन्होंने जब इस चीज़ को वो उन्होंने मैथमेटिक्स से नहीं समझा, उन्होंने इलेबोरेट भी नहीं किया, उन्होंने बस बताया कि ये चीज़ है, आज हम उसको मैच करते हैं तो वो मैच हो जाता है फिलोसॉफिकली, मैथमेटिकली उन्होंने नहीं दिया,
हम्म। हम्म। हाँ। मतलब एक प्रॉपर फ्रेमवर्क नहीं बना था, जैसे cause and effect based mathematical model, observations, मतलब कह सकते हैं कि उन्होंने, देखो साइंस में एक ऑब्जर्वेशंस और की भी बहुत बड़ी भूमि होती है।
प्रॉपर फ्रेमवर्क नहीं बना था। हाँ। हम्म
ऑब्जर्वेशन हो गया और एक्सपेरिमेंट पे आपने सबूत, एविडेंस दिखाया।
हम्म
सो ऑब्जर्वेशन एंड एविडेंस। तो अगर आपने कोई चीज बोल दी और फिर बाद में कभी जाके वो प्रूव होता है, स्टिल उसको वो साइंटिफिकली प्रूव नहीं बताएंगे जो पहले किया गया था, क्योंकि साइंटिफिकली साइंटिफिक मेथोडोलॉजी एक्सपेरिमेंट के द्वारा प्रूव करती है कि देखो ये मेरा प्रेडिक्शन है और ये ऐसे मैं एक्सपेरिमेंट कंडक्ट करूंगा और मैं ये एविडेंस दिखाऊंगा कि इस तरीके से ये चीज हो रही है, तब जाके ये प्रूफ, सबूत सामने रहेगा कि देखो ये ये मतलब बेसिकली प्रूव हो चुका है।
हम्म हम्म। तो मेरा जो कहने का मतलब है ना, मेन मोटो ये है कहने का कि देख, हम ये मानते हैं जो डिस्कवरी हो रही है, जो आज का है, मॉडर्न फिजिक्स में है, मॉडर्न साइंस में है, तो इनको तो रीड करना चाहिए।
हाँ। हम्म।
बट बात यहाँ पे ये है, तूने कभी गौर भी किया होगा, बहुत बार ऐसा हुआ है कि बहुत बार ऐसा हुआ है कि जो इंडियन साइंटिस्ट्स हैं उनको उतना ज़्यादा मतलब फेम नहीं दिया गया। जस्ट वो फाइबर ऑप्टिकल्स वाले को तेरे को याद होगा, फाइबर ऑप्टिक्स जो अ, है जिससे इंटरनेट ट्रैवल करता है, फोटोन्स के ये ट्रैवल करते हैं, तो उसको इंडियन साइंटिस्ट ने ही डिस्कवर किया था, बट नाम आज तक किसी को पता नहीं है कि नहीं।
हम्म हाँ हम्म। हम्म।
तो अ, मेरा कहने का बस यहाँ पे मतलब ये है कि वेदास और जो ये है, सरदार जी थे यहाँ, तो नाम मुझे भी याद नहीं है।
क्या नाम क्या था वो सरदार जी थे ना कोई? हाँ देखो यही है, ये सबसे बड़ा सबूत है।
अभी अभी ये है कि कहने का मतलब ये है कि जैसे अम, जो वेदास है, जो हमारे प्राचीन लोग थे, ऋषि मुनि थे, हम उन्हें साइंटिफिकली एक्यूरेट तो नहीं बोल सकते, लेकिन उनके दिमाग में ये थिंकिंग आई थी ज़रूर, है ना।
हम्म हम्म हम्म
मैं बस ये बोलना चाहता था कि क्वेश्चन करो कि क्यों आई। मैं ये नहीं बोल रहा कि यार अ, चल मेरे को एक बात बता कि जो ह्यूमन हिस्ट्री है, तेरे को भी पता है कि दो लाख साल पहले से होमोसेपियंस आए।
हम्म
होमोसेपियंस ने अपना ज़्यादातर जो लाइफ टाइम है वो जंगली जानवर के रूप में बिताया, जंगलों में। बट रिसेंटली ऐसा क्या हुआ कि इनको इतना दिमाग आ गया, है ना।
हम्म
इतने दिनों से एवोल्यूशन काम तो कर रहा था धीरे धीरे, फिर तू अगर देखेगा बीच में तो एक्सपोनेंशियली ग्रोथ हुआ, हम एआई तक आ गए, हम स्पेस तक चले गए, हम दूसरा मतलब स्पेस ट्रैवलिंग ट्रैवलिज्म इन सब चीज़ों में आ गए।
हम्म
तो मेरा ये कहना है कि सोचो कि क्या हुआ होगा कि लोगों के दिमाग में ये स्टोरीज क्रिएट हुई अलग अलग जगह पे, लेकिन सिमिलर स्टोरीज ही हैं।
हम्म
तो अगर किसी को भी देखेगा, कोई भी धर्म में जाके देखेगा, चाहे वो ग्रीक्स के ले ले, चाहे तू इंडियंस की ले ले, जो भी प्राचीन धर्म है, तो लगभग लगभग सेम ही है कि लोग हैं जो आसमान से आते थे, सबका स्टोरी यही है, आसमान से आते थे, उन्होंने जो है हमें ज्ञान दिया, उन्होंने हमें ये किया, हम उनको जाके समर्पण करते थे, हम उनको ला करके फल फूल देते थे, लगभग सब में ये। हमने एक वीडियो इस पर भी बनाया था बेबीलोनियन पे, उस पर यह था कि उसमें ऐसा दिखाया गया था कि जो लोग आए थे आसमान से, उन्होंने क्या किया, अपना ब्लड मिट्टी में मिलाया और उससे इंसानों को बनाया।
हम्म हम्म हम्म
और वो जो इंसान थे वो असल में इंसान नहीं थे, वो असल में गुलाम थे, जिनका काम था खदान से सोना खोदना और भगवान को जाके चढ़ाना।
हम्म हम्म हम्म
तो हमने इस पे यही क्वेश्चन उठाया कि जो ये स्टोरी है, ये एक अगर तू इस स्टोरी पे भी अगर जाएगा, है ना, मैं इसको ये नहीं बोलता स्टोरी सही है गलत है, जो स्टोरी अगर तू उसको पढ़ेगा और इसको अगर तू एक वे में लेके जाएगा तो ये ऐसा है ना कि वो लोग जो आए थे, गोल्ड तेरे को हर एक ये धर्म में दिखेगा, है ना, गोल्ड का इंपॉर्टेंस।
हम्म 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 हम्म
और गोल्ड हमको हमें भी पता है कि गोल्ड जो है वो इलेक्ट, हाँ नहीं, अगर तू टेक्नोलॉजिकली देखेगा तो गोल्ड जो है बहुत अच्छा है,
लिमिटेड है। हम्म हाँ, मतलब वो कंडक्टर की तरह है।
कंडक्टर की तरह बहुत ही अच्छा कंडक्टर है, हम उसे बहुत ज़्यादा स्ट्रेच करके एकदम फाइन तार बना सकते हैं, हाँ रस्टिंग में नहीं होता।
हाँ। हाँ, प्लस रस्ट रस्टिंग भी नहीं होता है।
तो ये चीज़ है। अब अब मेरा ना ये पॉइंट ऑफ व्यू रहता है, मैं इन वीडियोस को लेके आता हूँ और इनका इनका यही रहता है कि मतलब क्वेश्चन करो
एग्जैक्टली।
कि क्या है, क्यों हो रहा है। मैं ये नहीं बोल रहा कि आप जा कर के कल से एकदम मंदिर जाके पूजा करना स्टार्ट करो, बट
नहीं बिल्कुल, देखो कौशिक, लाइक जो तूने बोला ना प्रिसाइसली, और मैं यहाँ पे वैदिक जो टाइम्स थे, मैं अगर वो टाइम के माइंडसेट के बारे में बताऊंगा ना तो प्रिसाइसली यही माइंडसेट था वो टाइम पे, क्वेश्चनिंग। सो अगर अगर हम हिंदू धर्म को हम वैदिक वैदिक टाइम स्केल में हम आ, उससे वो कोरिलेट कर सकते हैं कि वैदिक उसमें। मैं हिंदू धर्म नहीं बोलूँगा क्योंकि हिंदू धर्म जो है उसमें लोग ये बिलीव करेंगे कि मैं सिर्फ थीस्टिक साइड, मतलब जो साइड भगवान में बिलीव करता है मैं उसी की बात कर रहा हूँ।
हम्म।
मैं वैदिक टाइम्स की बात करूंगा। क्यों? क्योंकि वैदिक टाइम्स में दोनों थे।
दोनों थे। हम्म।
अब सच, सत्य क्या है? सत्य ये है कि वैदिक टाइम्स में ना दो विचारधाराएं थी, मतलब दो कैटेगरीज थी विचारधाराएं की।
हम्म।
एक हो गया अपने जो कि थीस्टिक हो गए, मतलब जो ऐसे स्कूल्स ऑफ थॉट्स जो कि भगवानों में बिलीव करते थे, ठीक है, और वो लोग उसमें भी बहुत सारे ऐसे थे जैसे वेदांत फिलॉसफी हो गया, तो सात कुछ फिलॉसफीज थे, स्कूल्स ऑफ थॉट्स थे, उसमें से एक वेदांत फिलॉसफी था जो कि क्वेश्चनिंग में बिलीव करता था। अब वो फिलॉसफी में जो कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड है, it is like God is called Brahman. Brahman मतलब आप उसको अपनी तरह से ले सकते हो। ब्रह्मन मतलब आप ब्रह्म समझ सकते हो, भगवान, आप एक मतलब एक पर्सनल गॉड, आप उसको यूनिवर्स समझ सकते हो, ब्रह्मांड मतलब ब्रह्मांड, राइट, ब्रह्मांड।
ब्रह्मांड, राइट।
तो but at the very core was this thing about questioning. ऐसे कभी भी नहीं बोला था कि भाई आप सवाल पूछो ही मत, जो है ब्लाइंडली फॉलो करो। देखो फेथ में और रिलीजन में डिफरेंस होता है, धर्म में फेथ में डिफरेंस है। फेथ का मतलब यह होता है कि फेथ जो बोला है, whether you feel it's right और wrong, just believe it. Faith मतलब फेथ रखो। अगर मैं ऐसे बोलूंगा कि, कि मतलब मैं कोई भी चीज, कौशिक तेरे से कुछ काम करवा रहा हूं, मैं, मैं बोलूंगा भाई कौशिक तू ये चीज कर, तू एक काम कर, तू ये कॉफी पी ले, पी ले बस, ये अच्छा है तेरे सेहत के लिए। You can not question, this is faith, right. But Hindu धर्म में वैसा कभी था नहीं, जो अपना ये था जो वैदिक टाइम्स में जो धार्मिक थे।
हम्म।
अब मैंने हर धर्म अच्छे से पढ़ा नहीं है, उसमें अलग अलग स्कूल्स ऑफ थॉट्स है, लेकिन मैं वेदांत को मैंने पढ़ा है और उसमें मैं ये चीज कह सकता हूं कि उसमें क्वेश्चनिंग है।
हाँ, जो
अब ऐसे ही पांच स्कूल्स ऑफ थॉट्स ऐसे थे वैदिक टाइम्स में, वैदिक पीरियड में जो कहते हैं, जो कि एथिस्टिक थे। तो मतलब आप अगर एक, आप अगर हिंदू, अपने आप को हिंदू कहलाते हो तो आप वैदिक टाइम पीरियड के हो, तो आप अपने चॉइस के हिसाब से आपको जो बिलीव करना है, जो स्कूल ऑफ थॉट में आपको बिलीव करना है, जो स्कूल ऑफ थॉट आपको रियलिटी का एक्यूरेट रिप्रेजेंटेशन लगता है, you are at your liberty and privilege to choose that. आपको एथिस्ट विचार, विचारधारा जाना है, कौन सा एथिज्म, आप बुद्धिज्म में बिलीव करोगे, आप जैनिज्म में बिलीव करोगे, यू कैन डू दैट. आपको, आपको ऐसा लग रहा है कि मेरे को लाइफ को एंजॉय करना है, लेकिन at the same time I have to be responsible as well, मतलब मैं एंजॉय ऐसे नहीं करूँ कि आगे जाके प्रॉब्लम्स क्रिएट हो गए, तो आप उसके लिए अलग फिलोसफी है जो उसमें आप बिलीव कर सकते हो।
हम्म।
थीस्टिक जैसे वेरिएशंस हमें एथिस्टिक में हमने देखे, ठीक है, वैसे ही सेम वेरिएशंस हमें थीस्टिक में भी आ जाते हैं, ठीक है। तो ये सारे के सारे जो स्कूल्स ऑफ थॉट्स।
Exactly exactly, जैसे फॉर एग्जाम्पल क्रिश्चियनिटी में हुआ था वो चीज, क्योंकि क्रिश्चियनिटी में क्रिश्चियनिटी इज अ फेथ, तो आपको बिलीव करना है वो चीज। तो मेरा ये मानना है और मुझे ऐसा लगता है कि देखो फेथ रिलीजन्स में भी ना, फेथ वाले रिलीजन्स में भी आप सोच सकते हो, ऐसा नहीं है, क्योंकि आज हम ऐसे टाइम्स में रह रहे हैं जहां पे हम क्वेश्चन कर सकते हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सारे फेथ रिलीजन्स में भी फेथ होने के बावजूद भी एडवांसमेंट किया है। फॉर एग्जाम्पल क्रिश्चियनिटी की बात करें तो भाई आज यूएसए यूरोप क्रिश्चियन है मेजोरिटी।
हम्म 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 Correct.
अगर हम इस्लाम की बात करें तो इस्लाम का इस्लाम का गोल्डन पीरियड आया था जहां पे बगदाद में the the house of wisdom था, जहां पे दुनिया भर के सब अब्बासी डायनेस्टी में, उमायद अब्बासी डायनेस्टी में, तो फेथ होने के बावजूद भी लोगों ने क्वेश्चन किया।
हम्म
सो, इस्लाम की स्टोरी ये है कि प्रॉफिट मोहम्मद का ये था कि यार हम आगे जाके हम नॉलेज को बढ़ावा देंगे, ठीक है। तो आप फेथ को आप एथिक्स के कंसिडरेशन में रख सकते हो कि जहां पे बात आती है एथिक्स और मोरालिटी की, कि अच्छा इंसान कैसे बनना है, ह्यूमैनिटी को कैसे एक्सरसाइज करना है, तब आप फेथ रखो। लेकिन जब बात आती है नॉलेज की, जैसे साइंस की बात आती है या फिर रियलिटी को एक्सप्लेन करने की, तब आपको तो अपडेट करते ही रहना पड़ेगा। देख बिग बैंग के टाइम पे ना एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज थी, बहुत सारे साइंटिस्ट लोग ये बोलते हैं कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म और वीक न्यूक्लियर फोर्स एक हुआ करता था, इलेक्ट्रो वीक फोर्स की तरह काम करता था।
अच्छा।
आज के टाइम पे दोनों स्प्लिट हो चुका है। तो अगर बिग बैंग के बिग बैंग के जस्ट बाद कि हम फिजिक्स के लॉज को स्टडी करते थे तो उसमें हमें इलेक्ट्रो वीक फोर्स को कंसिडर करना पड़ता था, जो कि आज हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म और वीक न्यूक्लियर फोर्स को अलग तरीके से देखते हैं।
अलग अलग देखते हैं हाँ।
तो इसका मतलब जब प्रकृति ही बदल रही है तो विज्ञान क्यों नहीं बदलेगा भाई?
हम्म
जब आप एक ऐसे जगह पे रह रहे हो जो कॉन्स्टेंटली यूनिवर्स चेंज हो रहा है। अब हम अब हम बात करते हैं द ग्रेट रिप होगा, ठीक है, जहां पे डार्क एनर्जी की वजह से सारे के सारे जो गैलेक्सीज है वो आपस में वो आपस एक दूसरे से दूर जाते जा रहे हैं, राइट।
हम्म दूर चले जाएंगे। हम्म
तो ऑब्वियसली यूनिवर्स में कॉन्स्टेंट्स चेंज हो रहे हैं और वो आज भी हो रहा है। प्लैंक कांस्टेंट, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, ये सब लाइट का जो सी है, ये सबको लेकर भी कोई एक उसमें एग्री नहीं कर पाया है कि यही है करके। इट चेंजेस, कांस्टेंट चेंज हो रहे हैं। तो कहने का मतलब ये कि हम एक ऐसे यूनिवर्स में रह रहे हैं, कांस्टेंट मतलब उनकी जो वैल्यूज होती है, ठीक है, ये जो वैल्यूज है वो काफी फ्लूइड है इन नेचर।
हम्म हम्म हम्म, समझ रहा हूँ।
अब कहने का मतलब ये हम एक ऐसे यूनिवर्स में रह रहे हैं जो यूनिवर्स कॉन्स्टेंटली चेंज हो रहा है, न्यू डिस्कवरीज हो रहे हैं, न्यू ऑब्जर्वेशंस हो रहे हैं, और फिजिक्स के लॉज भी, मतलब अगर फोर्स ऑफ नेचर ही इवॉल्व हो सकता है तो और क्या ही हो सकता है। तो अब ऐसे यूनिवर्स में अगर हम ये पकड़ के बैठे कि हमारे पुराने बेस्ट नॉलेज जो कि हम धार्मिक किताब बोल सकते हैं कि वो उस टाइम के हिसाब से बेस्ट नॉलेज था, उसमें ये चीजें लिखी गई है।
हाँ। हम्म।
तो आज हम बदलेंगे नहीं अपने आप को। भाई लॉस किसका हो रहा है?
बस पॉइंट यही है मेरा कहने का।
लॉस किसका हो रहा है?
मेरा पॉइंट जो है वो ये है कि जैसे दो तरह के लोग आते हैं मेरे कमेंट सेक्शन में, एक जो हो चुके हैं जो आ, मतलब आस्तिक है, एक जो नास्तिक है, ठीक है।
हम्म हाँ, और लोगों को ना सबसे पहले ये चीज निकालना चाहिए। मैं मैं तो बोले दूंगा, ये एक चीज मैं क्लियर करता हूं कि जैसे लोगों को ये चीज निकालना चाहिए कि भाई science is equal to atheism.
अभी हाँ। हाँ, ये यही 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 ये चीज़ में क्या है कि दोनों लोग ना अलग अलग अपना पर्सपेक्टिव देते हैं। अभी जो आस्तिक है वो कहेंगे हाँ यार हिंदू धर्म में ही तो ये किया, हिंदू धर्म में ही सारा कुछ कर दिया, हिंदू ही सब है। और जो नास्तिक है वो कहेंगे अबे तू क्या मतलब चूतिया बना रहा है, बार बार ऐसे ऐसा ये लेके आता है। मेरा कहने का मतलब ये है कि देखो, अगर आप आस्तिक हो, अगर आप नास्तिक हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता है, आपको साइंस को देखना पड़ेगा, क्योंकि उस टाइम पे उस हाँ
Science is a is a methodology, मतलब वो एक एक एविडेंस खोजने का बेस्ट तरीका है आज के टाइम पे। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल अभी जैसे हम कॉफ़ी बना रहे हैं, कॉफ़ी पी रहे हैं, अब कॉफ़ी को बनाने का एक तरीका है, राइट?
हम्म।
तो आप ये नहीं बोल सकते कि भाई वो मैं कॉफ़ी को मैं इस तरीके से बनाऊंगा नहीं, लेकिन फिर भी कॉफ़ी का टेस्ट ऐसे ही आना चाहिए, वो हो ही नहीं सकता, राइट? आपको अगर टेस्ट वैसा चाहिए तो आपको कॉफ़ी को वैसा ही बनाना होगा, वही इंग्रेडिएंट्स यूज करने होंगे। तो साइंस एविडेंस खोजने का या सच्चाई ढूंढने का एक तरीका है। आप बिलीव करो भगवान में, जैसे मैंने कहा कि गलीलियो वगैरह ये सब बिलीव करते थे कि भगवान है, लेकिन वो जब साइंटिफिक मेथड से वो जब ऑब्जर्वेशंस कर रहे थे तो उनको कुछ ऐसी चीजें मिली जो कि अनइंटुइटिव थी और जो कि बाइबल को भी कॉन्ट्रडिक्ट कर रही थी। तो इसका मतलब यहां पे यह हुआ कि हम अपने रिलीजियस टेक्स्ट को अपडेट कर सकते हैं, उसमें कोई गलत बात नहीं है, क्योंकि अगर हम अपडेट नहीं करेंगे तो बदलते ब्रह्मांड के हिसाब से, बदलते दुनिया के हिसाब से हम अपने आप को नहीं बदल पाएंगे।
हम्म। और इस
क्योंकि बदलाव, देखो हमारे पास एक शक्ति थी बदलाव की, इसी वजह से तो हमारा इवोल्यूशन हो पाया ना।
बदलाव जरूरी है, करेक्ट।
अभी तूने जो बोला कि हम दो लाख साल पहले से अभी तक हमने इतना एवोल्यूशन, क्यों? क्योंकि हमारे हमारा हमारा स्ट्रक्चरल एवोल्यूशन हुआ, ठीक है, हमारे ब्रेन की मॉर्फोलॉजी बदली, हमारे ब्रेन में प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स डेवलप होने लग गया, ठीक है। प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स में सारा आ, हम हम फ्यूचर के बारे में सोच सकते हैं, हम प्लानिंग कर सकते हैं, हम कैलकुलेशन कर सकते हैं, हम प्रेपरेशन कर सकते हैं। अगर ये बदलाव नहीं होता तो क्या हम आज के ज़माने के हिसाब से सर्वाइव करते? नहीं कर पाते। हमारे बारह भाई, बारह प्रजा, जो दूसरे जो होमोनिड स्पेशीज के हमारे कजिन्स थे, वो में वो लोग में ये बदलाव नहीं आ पाया।
हम्म
अब आज के टाइम पे ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो चुका है कि वो बदलाव आपके मानसिकता में आए।
हम्म।
अब बिजनेस में इसका एग्जाम्पल देखो, जो लोग नई टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट नहीं कर पा रहे वो बिजनेस बंद हो जा रहे हैं।
बंद हो जा रहे हैं।
तो अगर आप समाज के, अगर आप बढ़ते बदलते समय के हिसाब से नहीं बदलोगे तो आप रिप्लेस हो जाओगे। अब आज के टाइम पे अगर हम ऐसे देखेंगे तो ग्रीक गॉड्स हो गए, रोमन गॉड्स हो गए, ठीक है, इजिप्शियन गॉड्स, मायन गॉड्स, एक टाइम पे कह सकते हैं ग्रीक और रोमन तो लाइक सिक्सटी परसेंट सिविलाइजेशन इनको पूछता था, फिफ्टी सिक्सटी परसेंट।
करेक्ट। अभी
आज के टाइम पे कौन पूछ रहा है? अब अब जमाना बदला, कहानियां बदली, भगवान बदले।
हाँ।
तो कहने का मतलब यह है कि हमें यह समझना है कि भगवान एक जरिया है हमारे तक ज्ञान पहुंचाने का। अगर वो ज्ञान हमें नहीं मिल रहा है तो फिर वो भगवान आप जिसमें बिलीव कर रहे हो वो एक्चुअली में वो भगवान का एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट है ही नहीं।
हम्म।
उसको आप कह सकते हो शैतान है वो, <laughs> राइट? क्योंकि अगर भगवान का कॉन्सेप्ट आपको ज्ञान से दूर लेके जा रहा है तो वो शैतान का काम है ना। भगवान तो चाहते हैं कि आपको ज्ञान दे ताकि आप लाइफ में प्रॉस्पर करो, आप अपनी जिंदगी भी बदलो और आप अपने आसपास वाले जिंदगी को, लोगों की भी जिंदगियां बदलो। तो भगवान को ज्ञान से एसोसिएट करो,
बात वही है कि बदलाव ज़रूरी है और इसके लिए आपको आस्तिक या नास्तिक होने का ज़रूरत नहीं है।
नहीं है।
आप चीज़ों को देखो, उनको सोचो, उन पे दिमाग लगाओ कि क्या ये वाकई सही है।
हम्म
अभी अगर मैं किसी को कहूँ कि भाई यार एक काम कर, जाके कुएं में कूद जा, तो आप सोचोगे ना यार। तो मेरा कहने का बस बस मतलब ये है कि इस थिंकिंग को लाओ, आप इस चीज़ से अपडेट हो।
हम्म
मेरा लाने का मोटो बस ये है कि मेरे को कहानी आपको रिप्रेजेंट करना है, मेरे को बताना कि हाँ उस टाइम के लोग ये सोचते थे, आपको भी सोचना चाहिए।
हाँ एग्जैक्टली।
आप नहीं, अब जैसे तुम ये देखो कि ए आई ए आई ए आई का बोलबाला बहुत ज़्यादा, लोग ऐसा सोच रहे हैं कि एआई से ना एक एक नया फोबिया क्रिएट हुआ है, जिसको क्या बोलते हैं टेक्निकल टर्म में टेक्नोलॉजी फोबिया या ऐसा कुछ कहते हैं।
और यार हाँ,
तो
अलग अलग चीज़ें से जॉब्स चले जाएंगे या फिर एआई हम हम पे हावी हो जाएगा, ह्यूमैनिटी को ख़त्म कर देगा।
हाँ, अब ए आई ए आई रिप्लेस कर दे, अभी के लिए एआई रिप्लेस कर देगा। तो हमने ना मतलब इस पर स्टडी किया और मेरे को पता है क्या पता चला कि जो एआई है, एआई असल में क्या है, अभी भी कॉन्शियसनेस वाला एआई डेवलप नहीं हुआ है और वो कोसों दूर है।
नहीं हुआ है। ऐसे बोलते हैं कि कॉकरोच जितना कॉन्शियसनेस आज का बेस्ट एआई कॉकरोच का भी उससे ज़्यादा कॉन्शियसनेस है।
कर करेक्ट। मेरा कहने का मतलब ये है कि एआई जो है, अगर देखो हम ह्यूमंस क्यों हैं, हम सोचते हैं ना, अभी जैसे मान ले कि मेरे सामने ये प्ले बटन रखा है, ठीक है, मैं अगर यहाँ तू लाइट को एकदम डिम कर दे, प्ले बटन को आधा छिपा दे, मैं देखूंगा, मैं पता लगा लूंगा, अरे ये तो प्ले बटन है, गोल्डन प्ले बटन है, मैं पता लगा लूंगा।
हम्म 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 हम्म
लेकिन यहीं पे एक एआई को लेके आ जिसको तूने एक साल से डेटा सेट देके बार बार उसको सिखाया कि ये गोल्डन प्ले बटन है, ये गोल्डन प्ले बटन है, उसने बार बार इसको सीखा।
हम्म
अगर तू उतना देने के बाद भी तू यहाँ पे बीच में एक मोटा सा टेप लगा देगा ना रेड कलर का, वो उसको पहचान नहीं पाएगा।
हम्म
अगर तूने देखा होगा कि ये जो ऑटो ड्राइविंग जो कार्स निकले हैं, कभी कभी ना ये जो साइड ये रोड सिग्नल्स होते हैं उनको पढ़ नहीं पाते।
हम्म हम्म
अगर मान ले एक क्रॉस लगा हुआ है और बीच में किसी ने एक ब्लैक पट्टी लगा दी, वो उसको रीड नहीं कर पाता है, एक्सीडेंट हो जाते हैं।
फिर इसके पीछे रीज़न ये है ना कि अपना जो डीएनए है वो बहुत ही स्पेशलाइज्ड है। डीएनए जो है वो एनवायरनमेंट और इन्फ्लुएंसेस के हिसाब से एक्सप्रेस होता है। तो फॉर एग्जाम्पल अभी मैं एक एक नॉर्मल इंसान हूँ, मैं किस घर में पैदा होता हूँ, मैं किस एरिया में रहता हूँ, वहाँ पे ठंडी है, गर्मी है, वहाँ पे पोल्यूशन का लेवल क्या है, रेडिएशन का लेवल क्या है, वहाँ पे मेरे फ्रेंड सर्कल क्या है, क्या है, ये सारा का सारा इंफॉर्मेशन हमारे डीएनए के संपर्क में जब आता है उस हिसाब से वो एक्सप्रेस होता है।
हम्म।
तो एक डीएनए के हजारों और लाखों एक्सप्रेशंस हो सकते हैं, राइट। ये चीज एआई में करना थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि एआई में क्या है कि तुझे फीड करना पड़ता है इंफॉर्मेशन को एल्गोरिदम्स के रूप में।
नहीं, अभी अभी मैं अभी की अभी की एआई की बात कर रहा हूँ, जो अभी के एआई अवेलेबल है, तो लोग ऐसा सोच रहे हैं ना कि एकदम से जैसे क्रिएटिव फील्ड में देखो, पहले बात ये होती थी कि जैसे कोई भी नया टेक्नोलॉजी आता था वो अदर फील्ड्स में दिक्कत करता था, बट क्रिएटिव फील्ड्स में दिक्कत नहीं करता था, क्योंकि क्रिएटिव लोग जो है वो बेस्ट, मतलब ये में माना जाता था कि इनको कोई रिप्लेस नहीं कर सकता।
हाँ।
बट अभी जो एआई आया वो सीधा क्रिएटिविटी पे ही है। बट अभी भी अगर तुम देखोगे तो एआई हाथ नहीं बना सकता सही से, उंगलियां नहीं बना सकता, कभी डाल के देखना।
हम्म। अभी
तो ये चीज़ है ना, अभी कैसा है कि उन, उनका दिमाग उतना डेवलप नहीं हुआ, बट हाँ एक चीज़ कर सकता है, क्या कर सकता है आपको, मतलब आपके काम को बहुत ईजी कर सकता है, बहुत फास्ट कर सकता है।
फास्ट कर सकता है और इजी कर सकता है।
अगर मान लो जैसे जब शुरू में आया था तो हम भी उसको यूज़ नहीं करते थे।
हम्म।
अभी कैसा है कि जैसे हम लोग आपस में डिस्कस करते हैं तो इससे क्या होता है ना कि नॉलेज का लेन देन होता है, करेक्ट।
हाँ।
तो इससे क्या होता है कि हम दोनों सीखते हैं। तो मैं कई बार ऐसा करता हूँ, कई बार मेरे दिमाग में ऐसे थॉट्स आते हैं ना, तो जब कोई चीज़ मैं पढ़ता हूँ, कहीं फंसता हूँ, तो कभी कभी मैं क्या करता हूँ, चैट जीपीटी से बैठ के बात बातें करता हूँ, मतलब पूरा एकदम जैसा डिस्कशन चलता है, और उससे ना बहुत कुछ सीख बहुत कुछ सीखने को मिलता है।
हम्म। फ्रेश आइडियाज आते हैं। हाँ।
जैसे कोई भी चीज़ है उसके बारे में मैं बोलता हूँ कि अगर ये चीज़ें हैं तो इस पर तुम्हारी राय क्या है, बताओ।
हम्म।
वो अपना राय बताता है, मैं पढ़ता हूँ, फिर फीड करता हूँ। तो ऐसे कर करके आप उससे काम को ईजी कर सकते हो, है ना।
हम्म।
लेकिन उससे डरने का नहीं, बस वही चीज़ है कि परिवर्तन जरूरी है, आपको सीखना पड़ेगा।
देख, एग्जैक्टली।
अब अब अभी आप बोलोगे कि यार आ, हमारे टाइम पे तो ना बैठ के बढ़िया ऐसा बनाते थे ड्राइंग, तभी जाके आर्ट बनता था, अभी तो यार ऐसा, अब उसी चीज़ को लेकर के बैठे रहोगे। उसको भी जानो, उसको भी जानो, बट उसके साथ इसको भी लेके चलो, तब जाके और आगे बढ़ोगे।
देखो, परिवर्तन पृथ्वी का, प्रकृति का नियम है, ठीक है। एक चीज, वो कहावत है ना कि only one thing will never change, that is change. यहाँ पर मैं इसको जैसे यूट्यूब में लूँगा कि जैसे हम जब यूट्यूब स्टार्ट किए थे तभी लॉन्ग वीडियोस बनते थे, अभी शॉर्ट्स आ गए हैं, तो हम ये शॉर्ट्स में भी अडेप्ट कर रहे हैं, जबकि हम जैसे एजुकेशनल क्रिएटर्स ये समझते हैं कि शॉर्ट्स में क्या ही पढ़ा सकता है कोई इंसान।
हम्म हम्म हम्म
अब इतने अच्छे Gravity के कॉन्सेप्ट को बताया, उस पर मीम्स बनने लग गए, सो, कहने का मतलब ये है, सिलेक्टिवली थोड़ा इंफॉर्मेशन लिया, ये बना दिया कटआउट करके, जबकि वही इंफॉर्मेशन यूट्यूब वीडियो पे प्रॉपरली बन सकता है।
अब
बट स्टिल वो चीज हमें नहीं डिटर करने वाली, हम फिर भी रील बनाएंगे भाई, और हम फिर भी शॉर्ट बनाएंगे, क्योंकि चेंज को स्वीकार करना है, राइट।
हाँ।
तो कहने का मतलब ये है कि अनकंफर्टेबल था, ऑब्वियस सी बात है।
और
मैं इंस्टाग्राम पे कितना लेट आया, लाइक मेरे को आई थिंक अभी सात आठ महीना ही हुआ रहेगा इंस्टा पे आके, ठीक है।
हम्म
उससे पहले मैं इंस्टा पे था ही नहीं ना, मैं एक्टिव ही नहीं था। तो और मैं हमेशा ऐसे ही रहा हूँ, मतलब मैं पहले भी लाइक फेसबुक पेज मैंने तब बनाया था जब मैंने यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया था, और तब फेसबुक को, फेसबुक तभी बाबा आदम के ज़माने का हो गया था, ठीक है। तब फेसबुक नीचे जा रहा था और मैं तभी बोल रहा हूँ भाई फेसबुक अकाउंट बनाएंगे अभी। तो कहने का मतलब ये है कि आ, ये मेरा मेरा ये एक ऐसी चीज़ जो मैं मानता हूँ कि सही नहीं है, लेकिन समय आने पे आपको करना पड़ता है, क्योंकि आपको ये स्वीकारना है कि प्रकृति बदलेगी और बदलाव के साथ आप, आपको अपने आप को ढालना है और हमेशा एक कदम आगे रहने, रहने की सोचनी है।
हाँ। हाँ, यही यही यही। तो और एक शॉर्ट्स के साथ मैं ये कहना चाहूँगा कि बहुत सारे शॉर्ट्स के व्यूअर्स हैं जो शॉर्ट्स में एकदम फटाफट से एकदम ज्ञान को जाना चाहते हैं। तो एक एक कहावत है, आपने भी सुना होगा, अधूरा ज्ञान जो है वो बिना ज्ञान से भी ज़्यादा खतरनाक है।
हम्म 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 एग्जैक्टली।
याद है ना? एक ऐसे ही कुछ कहावत है, मेरे को पूरा बोल याद नहीं है, बट ऐसे ही है कि अधूरा ज्ञान जो है वो ज़्यादा खतरनाक होता है, उससे ज़्यादा अच्छा है कि आपको उसके बारे में ज्ञान ही ना हो।
हम्म हम्म
तो शॉर्ट्स जो है वो अधूरा ज्ञान ही देता है हमें, क्योंकि हम भी अब अभी आप समझो कि इतना मोटा बुक है, उससे जो आपको नॉलेज मिलेगा एक दस मिनट का वीडियो आपको नहीं दे सकता, और एक दस मिनट का जो वीडियो है उससे जो आपको नॉलेज मिलेगा वो एक एक मिनट का वीडियो नहीं दे सकता।
हाँ, राइट, हाँ, एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
तो आपको अगर सीखना है तो आपको देखना पड़ेगा। मुझे ये लगा था कि जब शॉर्ट्स आएगा,
ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बोला है कि लाइक शॉर्ट्स में वो ये अधूरा ज्ञान ही मिलता है, तो अधूरा ज्ञान इज लाइक मतलब आधा आधा, इट्स वेरी डेंजरस.
हम्म,
ज्ञान नहीं होना एक बार सही है, अधूरे ज्ञान से बेटर है।
हाँ,
तो हमारी भी यही कोशिश होती है कि हम कैसे, हाँ,
जैसे अली अली बाबा के साथ हुआ था ना, अली बाबा जब गुफा में जाता है तो उसको पता था कि खुल जा सिम सिम बोलने से खुलता है, और लेकिन अंदर से कैसे खुलेगा उसको पता नहीं था।
हम्म <laughs> फंस गया।
नहीं, अ- अली बाबा, सॉरी, अली बाबा नहीं, अली बाबा ने पूरा देखा था, उसके पीछे जो था, जो अली बाबा का पीछे करके था, अ, नाम नहीं याद है यार, मैंने मेरे को ये बहुत पहले देखा था।
अच्छा, हाँ, उसके पीछे कास क्या नाम था, कासिम था उसका नाम, हाँ कासिम ही था शायद, हाँ, जो लालच में आ जाता है ना, हाँ
तो लालच में आ जाता है, बस वो ये सुनता है कि खुल जा सिम सिम बोल के अंदर जाने का, अंदर क्या बोलना है उसको ये नहीं पता था, तो वो वहाँ पे जाके फंस जाता है।
हाँ हाँ
तो यही सीन है कि देखो पूरा ज्ञान चाहिए, आप शॉर्ट्स देखो, हम हमें तो अडेप्ट करना है, हमें तो बनाना है, हम बना रहे हैं, लेकिन हाँ हम भी करें।
हाँ, और हम हुक भी कर रहे हैं आपको, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि आपने वो जो एक मिनट में ज्ञान दिया, आपने बोला भाई मैं सब समझ गया, खत्म भाई, अभी तो कुछ है ही नहीं, मैं तो अभी भाई बुलाओ आइंस्टाइन को बुलाओ, मैं उससे अभी डिबेट करता हूँ, <laughs> न्यूटन से डिबेट करता हूँ।
<laughs> तो साथ साथ में वही है कि आप बड़े वीडियोस देखो, और जब लोग देख रहे हैं, मेरे मेरे को पहले ऐसा लगा था कि अ, अभी जब शॉर्ट्स का आ गया तो काफ़ी मेरा भी चैनल डाउन जा रहा था, और मुझे ऐसा लगा था कि ये शॉर्ट्स के कारण ही है, मतलब शॉर्ट्स के कारण आदमी ना लॉन्ग वीडियोस नहीं देखने खोजेंगे।
आजकल ज़माना कैसा हो गया, रील, रील और शॉर्ट, मतलब एक मिनट में कुछ ऐसा दिखा दो जो मैं एकदम मतलब एकदम मेरे को एक इमोशनल वो मिल जाए, राइट।
हाँ
मतलब वो वो कहते हैं ना कि मतलब एकदम कम एफर्ट में ज़्यादा से अधिक खुशी मिल जाए, ठीक है। बट असल में वो तो एक तरीके का वही है ना, एडिक्शन है। सो, मैं इसको आज के ज़माने के एक एक मतलब एक डबल एज स्वॉर्ड फिनोमिनन के जैसे देखता हूँ कि मतलब आज के ज़माने में अगर आपको ज्ञान चाहिए तो चारों तरफ है, आपको आगे बढ़ना है तो अपॉर्चुनिटी चारों तरफ है, लेकिन आज के ज़माने में उतना ही मुश्किल भी हो गया आगे बढ़ना because of all these things, कि आपको अभी ज़्यादा पेशेंस, ज़्यादा डेडिकेशन और ज़्यादा आप लोग को सेक्रीफाइसेस चाहिए, ज़्यादा फियर ऑफ मिसिंग आउट को आपको ओवरकम करना है।
चारों तरफ है।
ये चीज़ में अगर आपको ये सबको ब्लॉक करके आगे बढ़ना है तो।
तो मेरे को एक क्वेश्चन आया था, उस क्वेश्चन में ये था कि कुछ यूट्यूबर हैं जो बाहर से हैं और जो एकदम मतलब से ना ब्रेन वॉश करते हैं लोगों का, एक साइड का पूरा बता करके दूसरा साइड को कभी कंपेयर करते ही नहीं है, ठीक है।
हम्म हम्म
तो मेरे से ये क्वेश्चन आया था कि तू उसके बारे में क्या थॉट रखता है?
देखो मेरे हिसाब से it's it's the part of the ecosystem, क्योंकि देखो पॉलिटिक्स में वो like everything is fair in love and war and politics is war, ठीक है, इट इज़ वॉर लिटरली.
हाँ।
मतलब पॉलिटिक्स आज के ज़माने के कोई नई उपज नहीं है, ये बहुत सालों से चलते आ रहा है। जब एक राजाओं के पास अपने मंत्री मंडल होते थे, है कि नहीं, एडवाइजर्स होते थे, तभी से ही पॉलिटिक्स चल रहा है। इसके कान भरना, उसको ये करना, ये प्रोपोगंडा फैलाना, और राजाओं की राजा राजा राजाओं को पावर भी through through stories and through यही मिलती थी, लाइक थ्रू पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज ही मिलती थी। तो आज के टाइम पे ऐसा होना कोई वो नहीं है। बस मैं ये कहूँगा कि लोगों को ये बात को रियलाइज करना चाहिए, और यहाँ पर भी अपना साइंस का क्रिटिकल थिंकिंग, बस यार दोनों साइड ऑफ द स्टोरी को समझो, क्योंकि अगर हेड्स आपको दिख रहा है तो पीछे टेल्स भी है, जो कि हो सकता है छुपाया जा रहा है, ठीक है।
हाँ। वही है।
अब यूजुअली मैं एक पॉलिटिक्स का बेसिक सिनेरियो अगर बता दूं तो देखो कैसा है कि आप हमेशा इस चीज़ से स्टार्ट करो कि आज के टाइम पे इंडियन पॉलिटिक्स में जो मेन पार्टीज है उसको आप डिफाइन कर सकते हो जैसे लेफ्ट लीनिंग पार्टीज और right leaning parties. Right parties वो हो गए जो लोग थोड़े से जैसे जो लोग नेशनलिस्टिक व्यूज़ को रखते हैं, और जो लोग थोड़ा सा मतलब लोग कहते हैं ऐसा कि रिलीजन के नाम पे यूनाइट करने की कोशिश करते हैं, ठीक है।
हम्म।
तो right right leaning parties Hindus leaning भी हो सकती है, मुस्लिम लीनिंग भी हो सकती है, ठीक है।
राइट wing.
कुछ लोग ये समझते हैं कि राइट लीनिंग का मतलब सिर्फ बीजेपी, क्योंकि वो हिंदूज लीनिंग है, राइट?
हाँ।
नहीं, ठीक है, मुस्लिम लीनिंग पार्टीज भी हो सकती है, बिकॉज इट इज की राइट है, मतलब वो वो it's more centering towards a religion और टुवर्ड्स अ पर्टिकुलर आइडियोलॉजी। और लेफ्ट वाले जो होते हैं वो थोड़ा सा कम्युनिस्टिक लीनिंग ज़्यादा होते हैं, सोशलिज्म में ज़्यादा बिलीव करते हैं, मॉडर्नाइजेशन में थोड़ा ज़्यादा बिलीव करते हैं। तो इसको एकदम से आप ऐसा ब्लैक एंड वाइट नहीं कर सकते, ठीक है, क्योंकि कुछ कुछ कॉन्सेप्ट्स होते हैं जो दोनों में ब्लेंड होते हैं प्रॉपरली।
हम्म।
अब यहाँ पर आज के टाइम पे कोई भी पार्टी ऐसी नहीं है जो कि पूरी की पूरी राइट है या पूरी की पूरी लेफ्ट है, apart from like let's say communist party.
सही, हाँ। हम्म
वो भी कम्युनिस्ट पार्टी इंडिया जो है वो भी थोड़े से राइट लीनिंग प्रिंसिपल्स लेगी, क्योंकि आइडियोलॉजीज कभी भी आप ब्लैक एंड वाइट यूज नहीं कर सकते, ठीक है। देश के अलग अलग स्टेजेस होते हैं कि आज देश जैसे फॉर एग्जांपल जैसे प्रेगनेंसी के अलग अलग स्टेजेस होते हैं, तो बच्चे का डेवलपमेंट कितना हुआ है उस हिसाब से डॉक्टर आपको न्यूट्रिशन, डॉक्टर आपको दवाइयां प्रिस्क्राइब करता है। आप डिजीज के कौन से कौन सा कौन से स्टेज में है वो उस हिसाब से ट्रीटमेंट प्लान प्रिस्क्राइब करता है।
स्टेज है।
तो उसी तरीके से देश डेवलपमेंट के कौन से स्टेज में है, देश में क्या क्या यूनिक प्रॉब्लम्स है, उस हिसाब से ये डिसाइड होता है कि कौन सी आइडियोलॉजी ज़्यादा बेनिफिट करेगी और आइडियोलॉजी से निकले हुए पॉलिसीज ज़्यादा बेनिफिट करेंगे। अब यहाँ पे क्या है कि देखो, गवर्नमेंट को तो अपना काम करना ही है, कोई भी गवर्नमेंट आए उस पर प्रेशर इतना ज़्यादा है कि परफॉर्मेंस में दो चार परसेंट का ऊपर नीचे होगा, बट काम तो होगा, डेवलपमेंट तो होगा ही होगा, ठीक है।
हम्म
लेकिन आइडियोलॉजी का नेचर ही ऐसा होता है कि वो लोगों को बांट देता है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं एक आइडियोलॉजी में बिलीव करता हूं, तू एक आइडियोलॉजी में बिलीव करता है, और हमारे दो, दोनों आइडियोलॉजी में कहीं पे एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो कि कि मतलब सिर्फ मैं ही सही हो सकता हूं या तू ही सही हो सकता है, मतलब एक एक टोटलिटेरियनिज्म का कॉन्सेप्ट है, ठीक है, कि मेरा दुनिया को देखने का तरीका ही सही है, तेरा दुनिया को देखने का सही नहीं है।
हम्म
जैसे फॉर एग्जांपल कम्युनिज्म बोल रहा है कि भाई कम्युनिज्म ही आंसर टू द क्वेश्चन है, एक ही तरीके से ह्यूमैनिटी संपन्न हो सकती है, खुश हो सकती है, फुलफिल्ड हो सकती है अगर आप कम्युनिस्ट विचारधारा को एम्प्लॉय करो तो, कम्युनिस्ट सिस्टम्स को एम्प्लॉय करो तो, कम्युनिस्ट गवर्नमेंट बनाओ तो।
सही है।
कैपिटलिस्टिक गवर्नमेंट ये बोलेगी, कैपिटलिस्टिक लीनिंग पॉलिसीज जो मतलब जो गवर्नमेंट्स है जो कैपिटलिस्टिक इकोनॉमिक मॉडल को सपोर्ट करते हैं, कैपिटलिज्म ही एक सहारा है। हमें फटाफट खोलना पड़ेगा, अपने कंपनीज को खोलना पड़ेगा, हमें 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 ऐसे ऐसे पॉलिसीज एम्प्लॉय करने पड़ेंगी जहाँ पे बिजनेस फ्रेंडली हो जाए देश, हमें ग्लोबल ट्रेड को बढ़ाना होगा, हमें बाहर हमें दस दस कंट्रीज के लीडर्स से मिलना होगा, हमें economic opportunities, free trade agreements, ये सब हमें साइन करने होंगे, ठीक है। तो ये वो उनका थॉट है। तो अब यहाँ पे दो बिलीफ्स के वजह से देखो रिलीजन में भी होता है कि अब जैसे फॉर एग्जाम्पल हिंदू मुस्लिम काफी होता है, ठीक है, आज के टाइम पे, और ये पहले से होते आ रहा है, बट यहां पे क्या है, ये आइडियोलॉजी लोगों को ना बांट दे रही है।
हम्म
असल में देखा जाए तो यार दोनों ही आइडियोलॉजी में बिलीव करने वाले लोग at the very core are homo sapiens.
हम्म
दो आंख, एक नाक, एक मुंह, एक दिमाग, सोचने का तरीका सेम, 99.99%, 999% डीएनए सेम, ठीक है, सब कुछ सेम है, लेकिन सिर्फ ये मानसिकता, मान्यता के बेसिस पे हम बट जाते हैं।
सेम है।
अब ये चीज प्रॉब्लम क्रिएट करता है। लोग ऐसे हो जाते हैं कि नहीं भाई मैं सही, क्यों मैं ये ये ईगो का गेम है। अगर आप आइडियोलॉजी के बेसिस पर सामने वाले से झगड़ा करते हो ना, ये ईगो का गेम है। इसमें कोई भी कोई भी इसमें वो नहीं है। मतलब कहते हैं ना, कमजोर इंसान को सबसे ज्यादा गुस्सा आता है, ये वैसा ही है कि आप अपने इमोशंस को हैंडल नहीं कर पा रहे।
हम्म हम्म। अभी अभी रिसेंटली
क्यों? क्योंकि आप ये सोच रहे हो कि मेरी आइडियोलॉजी को कुछ बोला तो मुझे कुछ बोल दिया और मुझे कैसे बोला,
हाँ हाँ। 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 अहम।
तो अल्टीमेटली साइकोलॉजिकली ये यही है। तो मैं तो यही लोगों को बोलूंगा कि देखो रैशनल बनो, दोनों साइड ऑफ द स्टोरी लो।
हाँ।
पॉलिटिक्स में बिल्कुल ऐसा होता है कि भाई कोई किसी एक पर्सन को, किसी एक चैनल को, किसी एक न्यूज़ मीडिया एजेंसी को, मीडिया हाउस को खरीद लिया जाता है, ठीक है, उनको खड़ा किया जाता है, बेस से खड़ा किया जाता है, ठीक है, प्रोपोगंडा फैलाने के लिए।
हम्म।
It is very common, very common.
hmm.
और आप लोग को मालूम भी नहीं पड़ेगा वो कौन क्रिएटर है या कौन चैनल है, कौन एजेंसी है, कौन सा मीडिया हाउस है वो, बट वो होगा। तो आपको सच्चाई ढूंढनी है तो आपको रैशनल बनना होगा, आपको कोर पे समझना होगा।
रैशनली हाँ।
आप थोड़ा सा कुछ कुछ अच्छे अच्छे बुक्स है, ठीक है, नेशन बिल्डिंग को लेकर, ठीक है, इकोनॉमिक पॉलिसीज को लेकर, रिफॉर्म्स को लेकर कि कैसे एक नेशन, एक मैंने पर्टिकुलरली बुक पढ़ा था बीच में कुछ टाइम पहले, बहुत अच्छा बुक था वो, उसका नाम याद नहीं आ रहा है, बट उसका मेन कोर थीम ये था कि, आ, कि मतलब जो भी कंट्रीज डेवलप हुए हैं पिछले पचास सालों में, बहुत सारे कंट्रीज डेवलप हुए हैं, ठीक है, जो भी डेवलप हुए तो उन्होंने क्या क्या पॉलिसी, क्या क्या प्रॉब्लम्स फेस किए और क्या क्या पॉलिसीज उन्होंने इंप्लीमेंट किया जिसके वजह से वो नेक्स्ट लेवल पे जा पाए।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे किताबें पढ़ो जिससे आपको पूरा डायनामिक समझ में आएगा कि भाई इंडिया में क्या प्रॉब्लम्स हैं, इंडिया में क्या चल रहा है क्या नहीं। And don't become passionate, like ideology में मत बिलीव करो कोई भी चीज़, क्योंकि आप जब भी आइडियोलॉजी में बिलीव करते हो ना तो ज़्यादा चांस है कि आप ईगो में आ जाओगे। Always keep your mind open, ठीक है। आप चाहे साठ साल के हो जाओ, सिक्सटी फाइव, सेवेंटी के हो जाओ, still you should be like कि मैं एक बच्चा हूं, मैं अभी भी कॉन्स्टेंटली न्यू न्यू चीज़ें सीख रहा हूं, right now again easier said than done, obviously it's very easier said than done, करना मुश्किल है, बट रैशनल माइंडेड बनना मुझे नहीं लगता है इतना मुश्किल है, क्योंकि एक्चुअली में जैसे हम जैसे हमें दिमाग दिया क्यों गया है यार, कुछ तो वजह है ना, प्रकृति ने हमें ये दिमाग दिया है कि हमें साइड में रखने के लिए दिया है।
हम्म हर जगह से ज्ञान लो। हर जगह से ज्ञान लो और दिमाग हम्म। हम्म। हाँ।
लाइक like, ये दिमाग के वजह से ही आज हम पूरे पृथ्वी के राजा है, ठीक है।
हम्म।
तो इस इसकी यूटिलिटी है ना। तो आप एक चीज जो आपको सबसे दुर्लभ चीज, जैसी हमने कोई चीज अभी ब्रह्मांड में नहीं देखी है, आप वो चीज को आप हल्के में ले रहे हो और उसको यूज नहीं कर रहे, तो आई थिंक वो तो प्रकृति के गिफ्ट को, गिफ्ट की तौहीन हो जाएगी।
हम्म।
तो बस वही गिफ्ट को यूज करो, थोड़ा रिसर्च करो, और जो भी आप रिसर्च करोगे ना वो आपको लाइफ में भी काम में आएगा, because at the end of the day everything connects. और अगर आप एक पॉलीमैथ बन जाते हो या पॉलीमैथिक एबिलिटी लेते हो तो वो आपके क्रिएटिव थिंकिंग, आपके प्रॉब्लम सॉल्विंग और आपके इनोवेशन में बहुत हेल्प करता है। फिर चाहे आप, आप किसी ऐसे फील्ड में काम कर रहे हो जो उस फील्ड से टोटली अनरिलेटेड है।
Right? It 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 really works.
सही कहा। आ, मैं इस इशू को इसलिए मैंने उठाया था आ, क्योंकि मैंने देखा कि ये इन्फ्लुएंस इन्फ्लुएंस जो ये है ना, ये बहुत तगड़ा गहरा पड़ते हैं। क्योंकि मैं रिसेंटली एक फ्रेंड से भी मिला था, दिल्ली से थे वो, तो उन्होंने मेरे को एडवाइस दिया। उन्होंने मुझे कहा कि देख कौशिक, अगर तेरे को आज से पाँच साल बाद सर्वाइव करना है, इंडिया छोड़ के चला जा, बाहर सेटल हो जा, इंडिया में कुछ नहीं रखा हुआ। मैंने कहा आप आप यूँ ऐसा क्यों कह रहे हो?
हाँ।
तो तेरे को नहीं दिख रहा है यहाँ पे क्या हो रहा है, तेरे को नहीं दिख रहा? मैंने कहा अच्छा खासा डेवलपमेंट तो हो ही रहा है, हम तो आगे बढ़ रहे हैं ना।
हाँ हाँ। और और यही रीज़न है कि मतलब अगर तुम देखोगे इंडिया में दो लोगों में इतना वेरिएशन आ सकता है कि एक जन बोल सकता है कि भाई इंडिया बर्बाद हो रहा है और एक जन बोल सकता है कि इंडिया अपने पीक पे है।
हम्म।
भाई रियलिटी तो एक है, परसेप्शन इतना डिफरेंट क्यों? वही है, विचारधारा है और प्रोपोगंडा है। मतलब जो आप देख रहे हो, देखो ऐसा नहीं है कि दोनों लोग सही बोल रहे हैं, reality somewhere in the between, ब्लैक एंड व्हाइट नहीं है, कहीं से कुछ चीज है, तो वो आपको देखना है कि किससे मुझे क्या लेना है, किससे क्या लेना है।
हम्म। और ऐसा भी नहीं दोनों गलत बोल रहे
लेकिन जब आपको मालूम पड़ता है कोई क्रिएटर किसी न्यूज़ चैनल या किसी उसके लिए बिका हुआ है या उसके कुछ लिंक्स निकल के आते हैं कि ये पर्टिकुलर चीज़ मतलब इस इस एजेंसी ने या इस आउटलेट ने उसको खड़ा किया है, तो आप उसकी विचारधारा समझ लो, फिर उसके बाद आप वो विचारधारा कंसिडर करके उसका कंटेंट देखो, ताकि आप इजीली समझोगे कि ये क्रिएटर बायस कहां पे हो रहा है और कहां पे ये फैक्चुअली चीजों को देख रहा है।
हम्म। सही बात। तो वही कहने का मतलब यही है कि दोनों साइड के स्टोरीज को सुनो, लेकिन अपना जो थिंकिंग है वो खुद से बनाओ।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
मैंने उनको यही बोला, मैंने बोला कि यार आप ग्राउंड रिपोर्ट जाके देखो, आप रोड पे चलो और वहाँ पे जाके देखो कि क्या वाकई हम स्माइल इंडेक्स में पीछे हैं, कि क्या वाकई में हम फ्रीडम इंडेक्स में पीछे हैं, जैसा वेस्टर्न वेस्टर्न जो जो रिपोर्ट्स बनाते हैं वेस्टर्न मीडिया, वो जो बनाते रिपोर्ट्स स्माइल इंडेक्स में हम कितने पीछे हैं, अफगानिस्तान से पीछे हैं, पाकिस्तान से पीछे हैं।
हम्म हम्म
तो आप आप उन रिपोर्ट्स को मत देखो। अभी जैसे एक बच्चा है, ठीक है, हम हम ये कहते हैं आज के ज़माने में हम ये थिंकिंग रखते हैं कि मार्क्स डजेंट मैटर, मतलब कि आपके मार्क्स जो है वो मैटर नहीं करता।
हाँ।
मैं खुद बैक मुझे लग चुका है, मैं पढ़ने में अच्छा था बट मेरे को भी लगा, क्योंकि होता है यार ज़िंदगी का उतार चढ़ाव चलता है, लेकिन उसके बाद भी क्या उससे कुछ नुकसान हुआ, क्या उससे कुछ फ़ायदा हुआ, है ना।
हम्म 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 हम्म
तो यही चीज़ है कि आप रिपोर्ट्स को मत जाओ, आप ये देखो कि क्या वा, वाकई ग्राउंड रियलिटी क्या है। अगर मैं रोड में चल रहा हूँ तो क्या मुझे ऐसा दिख रहा है कि आपस में सारे लोग एक दूसरे को मुक्का मार रहे, जैसा कि वेस्टर्न मीडिया दिखाती है कि इंडिया में तो यार एकदम एकदम खतरनाक है, ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है, मुस्लिम्स की एकदम ये हालत ख़राब है, तो क्या वाकई ऐसा हो रहा है?
हम्म हाँ। हम्म। देखो अल्टीमेटली हर देश अपना प्रोपोगंडा चला रहा है, राइट?
होता है।
मतलब ये जियोपॉलिटिक्स ना बहुत ही नास्टी है। लाइक जब आप इसको अंदर से घुसने की कोशिश करते हो ना कि वेस्ट इंडिया को क्यों ताने मारता है, ये सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें निकल के आती है।
हाँ।
At the end of the day it is just global dominance.
हम्म।
देखो यूएसए आज डोमिनेट कर रहा है सबको, वो संत बन के नहीं कर रहा है भाई। उसने जितना प्रोपोगंडा फैलाया हर जगह पे, इंडिया के खिलाफ हो गया, मुस्लिम वर्ल्ड के खिलाफ हो गया, अफ्रीकन कंट्रीज के खिलाफ हो गया, उतना किसी ने नहीं फैलाया, ठीक है।
हम्म।
तो कहने का मतलब ये है कि ये लोग जो वॉर करते हैं ना, ये लोग दिमाग से वॉर करते हैं।
हम्म।
ये जो एजेंसीज होते हैं, सीबीआई हो, सॉरी अपना एफबीआई हो गया, उसके बाद सीआईए हो गए, ये सब एजेंसीज का काम ही है कि भाई बैठो, ऑपरेशंस कंडक्ट करो दूसरों। और ये ये सब पहले सोवियत यूनियन में जो केजीबी था वो भी करते थे, अब मोसाद हो गए, अभी रॉ इंडिया ने भी स्टार्ट किया ये सारी चीज़ें।
हम्म।
बट ये लोग जो यूएस और यूरोप ये सब जो जिस लेवल पे खेलते हैं ना, ये बहुत नेक्स्ट लेवल है। ये लोग दे आर लाइक कि भाई कहाँ से क्या हम आइडियोलॉजी, आइडियोलॉजिकल मैनिपुलेशन करें कि बंटवारा है, डिवाइड कैसे हो सके, कैसे हम कंट्रीज को आपस में ब्रेक करें, कैसे हम you know इनके पावर को डाइल्यूट करें, क्योंकि उससे क्या होता है कि ये लोग पावर में रहेंगे और धीरे धीरे करके ये लोग जो डोमिनेट कर सकता है वो रिसोर्सेज को हमेशा डोमिनेट करेगा, वो बेस्ट शेयर लेगा, ठीक है। इसीलिए तो यूरोपियन कॉलोनियल पावर्स ने हमें हमेशा, they were less in numbers, but वो दिमाग से खेल रहे थे।
हम्म।
उन्हें उन्होंने जब 1857 अपराइजिंग हुआ था, उसके बाद इन्होंने आर्यन इन्वेजन थियरी निकाल दिया, ठीक है, कि भाई इनको सब सेग्रीगेट करो इंडियंस को, क्योंकि हिंदू मुस्लिम साथ में मिलके कैसे लड़े, कैसे लड़े, ये नॉर्थ इंडियन साउथ इंडियन साथ में मिलके कैसे लड़े, इनको अगर सब मिलके लड़ेंगे तो हमें भागना पड़ेगा।
हाँ।
तो उन्होंने आइडियोलॉजिकली हमें डिवाइड कर दिया कि भाई तू तो अलग है, तू तो अलग है भाई, तू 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 तो भाई इंडिया इंडो आर्यन है भाई, तू तो तू तो साउथ इंडियन द्रविडियन है, राइट।
डिवाइड कर दिया। करेक्ट। जैसा वो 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 बोला।
उन्होंने उन्होंने पूरा बकायदा सिस्टम बनाया जिसमें आपको अपने डिटेल्स मेंशन करने पड़ते थे, अपने गोत्र ये सब करके, जिससे लोगों में पूरा एक पूरा एक उनको मेंटली ही वो ये समझने लग जाए कि भाई हम अलग है।
हाँ।
देखो इंडिया ने सफर इसीलिए किया है क्योंकि इंडिया हिस्टोरिकली कभी यूनाइट नहीं हो पाया, और इसके पीछे कहीं ना कहीं वैदिक जो हमारा जो टाइम था उसमें हमें छूट तो ये थी कि हम जो चाहे बिलीव कर सकते हैं, बट इसके वजह से एक ड्रॉबैक ये भी क्रिएट हुआ कि क्योंकि लोग अलग-अलग चीजों में बिलीव करते थे तो कोई यूनाइट भी नहीं हो पाए, समझ रहे हो?
करेक्ट।
तो हमें best of the both worlds अगर लेना है तो हमें क्यूरियोसिटी, नॉलेज की थर्स्ट को तो बरकरार रखना है, हमें लिबरलिज्म को बरकरार रखना है कि भाई जिसको जो बिलीव करना है वो कर सकता है, क्योंकि ये मॉडर्न वैल्यूज है जो कि लोगों के लिए लोग, लोगों को फ्रीडम और ये सब देते हैं, जिससे कि वो खुश खुश रह सकते हैं उस सिविलाइजेशन में। उसको बरकरार रखते हुए अगर हमें यूनिटी भी बरकरार रखना है तो हमें नेशनलिज्म और देश को फर्स्ट प्रायोरिटी देना पड़ेगा ओवर आवर रिलीजियंस, चाहे हम हिंदू है, चाहे हम मुस्लिम है, चाहे हम क्रिश्चियन है। क्योंकि जब इंडिया टूटेगा ना इंडिया की लगेगी तो सबकी एक साथ लगेगी, ये चीज है।
ऑब्वियसली बात।
तो हमने जो गलतियां इतिहास में की, अगर हम उससे सीखते हैं और हम अभी अपने आप को दो चीजों में वर्क करते हैं, एक तो ज्ञान, नॉलेज, क्योंकि ये देश हमसे आगे क्यों है, इनके पास हमसे ज्यादा नॉलेज है, इनके पास तो लोग भी नहीं है इतने, राइट, हमसे ज्यादा नॉलेज है। यूएसए में आज कॉमन इंसान जो है वो काफी ज्यादा स्मार्ट है, काफी ज्यादा साइंस में वो इन्फॉर्म्ड है, right, as compare to India का कोई एवरेज इंसान, ठीक है।
हम्म
तो ये जो नॉलेज इनके पास है, जो टेक्नोलॉजी इनके पास है, जो इनके पास आधुनिक वेपन्स है, उसके वजह से ही तो ये हमें डोमिनेट करते हैं।
करेक्ट।
और किसके वजह से करते हैं? ये थोड़ी ना मतलब ऐसा है कि ये लोग हमसे ज़्यादा कोई मतलब धार्मिक काम कर रहे हैं तो दुनिया इनकी गुणगान गा रही है, राइट। ये लोग डोमिनेट कर पा रहे हैं because they they are far more sophisticated than us when it comes to intellectual development.
ठीक है, तो अभी जैसे हमने इस पे बात किया, अब यूके, यूनाइटेड किंगडम, तो अ, उनका भी रिसेंटली तूने सुना होगा जब चंद्रयान का ये हुआ तो उन्होंने जो कमेंट किया था कि अ, यार ये किए हो तो हमारा एड भी वापस करो।
हाँ। हाँ। हाँ।
ठीक है, लूट के तो यहीं से गए हैं सारा पैसा, बाप का माल समझ के, बट वो एड एड मांग रहे वापस।
हाँ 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 हाँ।
और तू अगर देखेगा तो ये जो डेवलप कंट्रीज़ है जो अपने आप को मतलब सुपर पोजीशन पर रखते हैं, ठीक है, इनके पास अपना एक रॉकेट भी नहीं है, इन्होंने अपना इंजन भी नहीं बनाया।
हम्म। हाँ।
ये जब भी सैटेलाइट लॉन्च करते, इनका विकिपीडिया का पेज चला जा जहाँ पे आ, इनके सारे मिशंस लिखे हैं, गिना चुना। लेकिन इंडिया जब कर रहा है तो ये उसको प्रेज तो नहीं कर रहे, लेकिन ऐसा बता रहे हैं जैसे पहले भी बीबीसी ने किया था कि जहाँ पे टॉयलेट्स नहीं है अवेलेबल वो मंगलयान भेज रहा है।
हम्म। हम्म।
ठीक है, तो यहाँ पे जैसे मेरे को उस बंदे ने भी कहा कि आ, ये सीन है इंडिया में, साला यहाँ आदमी के पास पैसे है नहीं, रहने का ये नहीं है, और डेवलपमेंट करके क्या फ़ायदा, चंद्रयान को भेज के क्या फ़ायदा।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ।
तो तेरे को क्या लगता है, जैसे हम तो आपस में मतलब बात करते हैं डेवलपमेंट को लेके, साइंस को लेकर के, तो ये जो इसरो कर रही है, हमें पता है कि ये क्या किस वे में जा रही है, पर अपनी राय से बता कि जैसे क्या ये पॉजिटिवली इम्पैक्ट कर रही है, क्या हमें ये ज़्यादा इम्पोर्टेंटली करना चाहिए या फिर घर घर जाके टॉयलेट्स बनाना ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंटली जाके उसको पहले करना चाहिए, क्योंकि अगर टॉयलेट नहीं होंगे तो हम तो लॉन्च नहीं कर सकते।
हम्म।
क्या लगता है?
देखो कैसा है कि knowledge always compounds with time. Compounding का प्रिंसिपल क्या है, आइंस्टाइन ने उसको seventh eighth wonder of the world कहा था।
हम्म
Wonder of the world called by Einstein.
हम्म
अब कंपाउंडिंग करने के लिए आपको समय में पहले शुरू करना होता है, ठीक है। आज यूएस और ये सब आगे क्यों है? क्योंकि ये लोग ने ना, ये लोग अपोलो मिशन कभी हुआ था भाई सिक्सटीज में, ठीक है, नाइनटीन, तभी ये लोग ने इंसान को भेज दिया था।
यहाँ पे एक और पॉइंट है तेरे को,
ठीक है, इंसान को भेजा था चांद पे, अभी हम लैंडर भेज रहे हैं।
यहाँ पे जैसे एक और पॉइंट मैं बोलूँगा, सॉरी बीच में मैं रुक रहा हूँ।
हम्म
नील डिग्रेस टाइसन जो है उनसे अभी चंद्रयान के टाइम पे उनसे भी इंटरव्यू लिया गया, तो उनसे ये पूछा गया कि इंडिया के लिए आप क्या नज़र रखते हो चंद्रयान थ्री के लिए, तो उन्होंने बहुत अच्छा बोला, मेरे को वो मतलब आदमी भी अच्छे लगते हैं।
हम्म हाँ। हम्म
तो उन्होंने बोला कि इंडिया जो है ना, इंडिया ये असल में किसी दबाव में पड़ के नहीं कर रहा, सीखने के लिए कर रहा है।
हम्म हाँ। एग्जैक्टली।
अगर तू देखेगा तो 1969 में अपोलो मिशन हुआ, इन्होंने चांद पे भेजा, उसके बाद आज तक इन्होंने नहीं किया।
हम्म हम्म हम्म
मतलब उसके बाद जो हुए अपोलो प्रोग्राम ख़त्म हुआ, फिर वो मस्त सो गए, हाँ भाई हम सुपर वर्ल्ड लीडर बन गए, हम सुपर पावर बन गए, हमें बस दिखाना था ये।
हाँ। हम्म हाँ। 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 हाँ।
उसके बाद इन्होंने क्यों किया? इन्होंने किया वॉर के कारण। अब तू अगर देखेगा ना, जैसे जो वर्ल्ड वॉर्स हुए, ये गलत तो है, लेकिन इसने बहुत जल्दी बूस्ट किया है टेक्नोलॉजी को।
हम्म हाँ। हाँ। एग्जैक्टली कोल्ड कोल्ड वॉर के वजह से टेक्नोलॉजी बहुत जल्दी बूस्ट हुई।
तो जैसे वर्ल्ड वॉर वन को भी ले ले, वर्ल्ड वॉर वन के बाद स्टार्ट होने के बाद वर्ल्ड वॉर टू तक दुनिया एकदम चेंज हो गई थी।
हाँ। हम्म हाँ। हाँ।
टू के स्टार्ट होने के पहले और टू के स्टार्ट होने के बाद एकदम चेंज हो गई।
हाँ।
एरोप्लेन्स जो इतने सालों से नहीं बने थे, फाइटर जेट्स में तब्दील हो गए तुरंत के तुरंत।
हाँ। हम्म प्रेशर था।
क्यों? क्योंकि हमें लड़ना है, हमें तुरंत तुरंत करना है।
हाँ।
तो ये जो दबाव है ना, ये चीज़ जल्दी करती है। और ये जितने सुपर पावर्स है इन्होंने दबाव में आके किया, लेकिन पढ़ाई के मकसद से नहीं किया उतना।
एग्जैक्टली। हाँ। हाँ।
अगर तू पढ़ाई के मकसद से देखेगा, वॉयजर भेजा आज तक दूर तक, उसके बाद इतना बड़ा कोई भी हुआ नहीं।
हम्म हम्म
उसका चल अलग रीज़न है कि वो वैसे जो लाइनिंग है वो बैठे नहीं, बट हम कर तो सकते थे।
हम्म हम्म
तो ये पढ़ाई की वजह से नहीं हुआ। जो लोग सोचते हैं कि मून पे काफ़ी कॉन्स्पिरेसी थियरीज आती है कि मून पे कभी भेजा ही नहीं, भेजा ही नहीं।
हाँ हाँ। हाँ।
आ, तो यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि जो इंडिया है, इंडिया ये जो चीज़ कर रहा है है ना, ये हम सीखने के लिए कर रहे हैं।
हम्म हाँ।
हमारा एक मोटो है सीखने के लिए। और, और, और जो मैं देखता हूँ, मैं इन पे जो देखता हूँ, जो वे, वेस्टर्न मीडिया है वो हमेशा से इसको दबाते आई है।
हम्म
मैंने रिसेंटली जब मैं इस पर रिसर्च कर रहा था तो एक, एक मेरे को ये मिला, तेरे को याद है इंडिया इसरो ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था 104 सैटेलाइट्स को एक साथ भेज के, ठीक है, 104 सैटेलाइट्स को एक साथ भेजा और वो वर्ल्ड रिकॉर्ड था।
हाँ राइट हाँ। हम्म
काफ़ी सारे वर्ल्ड के कंट्रीज़ ने मतलब प्रेज़ किया कि यार इंडिया के पास सभी जा रहे, यूएसए का ही सबसे ज़्यादा था।
हाँ। हाँ।
उसके बाद भी वेस्टर्न मीडिया ने क्या कहा पता है? उन्होंने बोला कि ये क्या है, सैटेलाइट का साइज़ तो छोटा छोटा है, है ना, और इसमें क्या बहुत बड़ी बात है, 104 तो मिनी मिनी सैटेलाइट्स थे, इसमें कोई बड़ी बात थोड़ी है जो प्रेज़ किया जाए।
हम्म हम्म हम्म
ठीक उसके बाद अभी रिसेंटली इसका क्या कहते हैं, स्पेस एक्स ने किया, तो स्पेस एक्स ने I think 106 या 108 ऐसे किए थे, मतलब कुछ ज़्यादा किए थे, और उसको इतना प्रेज़ किया गया कि स्पेस एक्स ने जैसे मान ले पहाड़ तोड़ दिया है, जबकि तू देखो पता है स्पेस में जब भी हम कुछ भेजते हैं तो सबसे बड़ा चीज़ क्या फैक्टर करता है?
हम्म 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 हम्म
पेलोड्स, उसका भार कितना है, ठीक है।
हाँ, पेलोड साइज। हम्म
जो इंडिया का था उसका भार ज़्यादा था और जो स्पेस एक्स का था उसके नंबर ज़्यादा थे पर भार बहुत कम था।
हम्म हम्म
पर उसका इतना वाहवाही हुआ, वहाँ पे किसी ने नहीं बोला मिनी मिनी सैटेलाइट से, वहाँ पे उन्होंने नंबर देखा कि यार इतने नंबर में तो भेज दिया स्पेस एक्स ने, तबाही कर दिया।
हम्म देखो बात ऐसा है ना कौशिक कि लाइक अभी जैसे मैं ऑब्वियसली मेरा जो दूसरा चैनल है जियोपॉलिटिकल और ये सब कंटेंट बनाता है, यार दुनिया is not fair, it's not at all fair and it will never be fair, क्योंकि हर कोई अपने एजेंडाज को सामने लेकर आ रहा है, ठीक है। अब वेस्टर्न मीडिया किन कंट्री, किन कंपनीज को, किन कंट्रीज को सपोर्ट कर रही है, अब कल को इंटरनल डायनामिक चेंज हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे फॉर एग्जांपल अभी कनाडा में अभी जैसे जो गवर्नमेंट है वो आ, अपने जस्टिन ट्रूडो की गवर्नमेंट है, बट then Justin Trudeau का और मोदी जी का अभी एक्स चल रहा है because of the Khalistani movement को सपोर्ट जो कर रहे हैं।
हम्म, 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 हम्म,
तो अब जो एंटी जो दूसरी पार्टीज है कनाडा की, वो लोग अभी प्रोपोगंडा चला रहे हैं अगेंस्ट जस्टिन ट्रूडो और बता रहे हैं कि भाई he is not capable, right.
हम्म,
तो कहने का मतलब अब वो लोग इंडिया को सपोर्ट कर रहे हैं कि मोदी को ऐसा दिखा रहे हैं और जस्टिन ट्रूडो को ऐसा दिखा रहे हैं कि he was failure. ये सेम चीज कहीं ना कहीं यूके में ऋषि सुनक के साथ भी हो रहा है।
हाँ।
अभी ऋषि सुनक जब जी ट्वेंटी में आए थे तो तीन बड़े बड़े मुद्दे लेके आए थे जिसके बारे में उन्होंने बात ही नहीं किया, एकदम वीक स्टैंड रखा कि तीन बड़े बड़े मुद्दे थे, उसमें से एक जैसे एफ टी एग्रीमेंट हो गया, एक था एक किसी आ, किसी एक आ, सिख को छुड़वाना था जिसने इधर कुछ क्रिमिनल एक्टिविटी किया था, तो ही they wanted to release him, और एक और एक कुछ मेन मुद्दा था।
हम्म,
आ, तो ये ऐसे तीन मुद्दे थे और वो तीनों के तीनों में एकदम आ, अपने एक I think health sector में उसको लेके कुछ था, तो वहां पे उनको बहुत ज्यादा बैकलैश मिला ऋषि सुनक को। तो कहने का मतलब ये है ना कि media always sides with the party जिसके साथ उनको लग रहा है कि मुझे फायदा मिलेगा शॉर्ट रन में या लॉन्ग रन में। तो ये दुनिया में जो दिखता है, media is just is trying to just paint a story, और मीडिया बहुत आसानी से बिकती है, ठीक है, बहुत आसानी से बिकती है। वंस अगेन रैशनल माइंडसेट रखो, चीज़ों को फंडामेंटल लेवल पर समझो। देखो एक लीडर में सौ क्वालिटीज हो सकते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है या you know good है, गुड टू हैव है, लेकिन एक लीडर में दो या तीन क्वालिटीज ही होगा जो कि मस्ट है, मस्ट हैव। तो आप वो सौ क्वालिटी के पीछे घूमते रहोगे ना, आप घूम जाओगे।
हम्म,
आप ये देखो कि अपने देश का लीडर क्या दूसरे देश के लीडर या तीसरे देश के लीडर में वो दो या तीन क्वालिटीज है। This is starting from fundamentals, this is starting from first principle.
hmm,
पहला जो चीज़ होता है वो होता है सैक्रिफाइस। लीडर का मतलब ये नहीं होता कि वो यहाँ पे है एंजॉय करने के लिए। लीडर का मतलब ये है कि वो उतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, उतना रिस्क वो ले सकता है, ठीक है, वो उतना सैक्रिफाइसेस कर सकता है। तो always start with the first principles. तो आप देखोगे ना, आपको जो कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशंस भी आपको अच्छे इंटुइटिव तरीके से समझ में आएंगे। लेकिन अगर आप सिर्फ न्यूज की हेडलाइंस देखोगे, इसने ये कर दिया, उसने, भाई आप सिर्फ स्टोरी खरीद रहे हो, आप सिर्फ स्टोरी खरीद रहे हो जो वो बेच रहे हैं। मीडिया को मालूम है नाइन्टी परसेंट लोग ऐसे ही होते हैं, जो लोग का पूरा टाइम अपने काम में जा रहा है और उन लोग में वो इच्छा ही नहीं है कि उनको चीज़ों को समझे। भाई स्टार्ट करो एक बुक से, कंट्रीज कैसे डेवलप होते हैं, पॉलिसीज कैसी लिखी जाती है, अच्छे लीडर्स कैसे होते हैं, ठीक है, वहां से बिल्ड करना स्टार्ट करो और फिर बाद में एनालिसिस डालो अपनी। ये चीज़ हमेशा रहेगा। और मीडिया किसी, बोलते हैं ना, मीडिया किसी की भी साइड नहीं होती, किसी की भी सगी नहीं है।
सगी नहीं है।
आज इंडिया को गाली दे रहे, कल इंडिया की वाहवाही करेंगे जब फायदा निकलेगा तो, और फिर उसके बाद इंडिया को ही गाली देंगे, ठीक है।
करेक्ट।
तो जिससे जो फायदा मिलता है उसकी वाहवाही मीडिया करती है और मीडिया बाय हो जाती है। बहुत सारे जो पॉलिटिशियंस हैं वो लोग मीडिया बनाते हैं, अपने अपने चैनल्स बनाते हैं, अपने अपने आउटलेट्स बनाते हैं और उसके थ्रू अपना प्रोपोगंडा भी चलाते हैं। ये भी होता है, ठीक है।
हाँ।
सो आपको ये सबसे इम्यूनिटी चाहिए। एक काम करो जो आपके लाइफ का बेस्ट डिसीजन होगा वो ये है कि आपको जो भी फील्ड में इंटरेस्ट है, बेसिक से स्टार्ट करो, डेप्थ में घुसो, फंडामेंटल से स्टार्ट करो, फर्स्ट प्रिंसिपल से स्टार्ट करो। इतना मुश्किल नहीं है, ठीक है। मैं यहाँ पे इलॉन मस्क को कोट करूंगा। इलॉन मस्क आज लोगों के लिए बहुत बड़ा जीनियस है, मेरे लिए भी है ऑब्वियसली, सबके लिए है।
हम्म हम्म
लेकिन इलॉन मस्क ये कहता है कि I always look after the first principle. First principle से मैं स्टार्ट करता हूँ। इसीलिए उसके कंपनीज भी देखोगे टोटली डाइवर्सिफाइड है। कहाँ बैंकिंग इंडस्ट्री से फिर फ्यूल्स, फिर उसके बाद इलेक्ट ये अपना सोलर वाला हो गया, फिर टेस्ला का इलेक्ट्रिसिटी पे बनाया, फिर स्पेस एक्स पे आ गया, ठीक है।
हम्म फिर स्पेस में।
और अलग अलग, उससे पहले वो शायद कुछ और करता था, मतलब एक एक डिस्ट्रीब अपना रिटेलर्स के सेल्स को बढ़ाने का उसका कोई ऐप था कि मतलब लोकल एरिया में कनेक्ट करना उनको, तो पे, पेपैल से पहले, राइट।
अच्छा। हम्म पेपाल से।
तो कहने का मतलब ये है कि यार बंदा सामने सामने कर पा रहा है ये सारी चीजें और वो अपना सीक्रेट भी खुद बता रहा है।
हम्म
और यही फैक्ट है यार, क्योंकि देखो जब आप बेस समझ जाते हो ना तो उसके ऊपर का जो नॉलेज है आपको इंटुइटिवली समझ में आता है, ठीक है। जब आपको मालूम है कि अब फॉर एग्जाम्पल जब आपने A B C D Z तक पढ़ लिया है तो आप वर्ड समझ पाओगे ना।
हम्म
अगर आपने A B C D Z तक पढ़ा ही नहीं है तो आप वर्ड्स कैसे बना पाओगे?
तो ऑलवेज स्टार्ट विद that, जो हमारा मेन मोटो है।
वर्ड्स नहीं बनेंगे सेंट।
बाकी रैशनल रहो और क्रिटिकल रहो। कोई भी पर्सन को अगर आप मेरे वीडियोस को देखते हो जियोपॉलिटिक्स के ऊपर, आप एक ऑल्टरनेट पर्सपेक्टिव भी लो, ठीक है। मैं मोस्टली नेशनलिस्टिक वीडियोस बनाता हूं क्योंकि मेरा ये मानना है कि हमारा देश बहुत अच्छा कर रहा है अभी। हाँ, बेस्ट नहीं कर रहा है, लेकिन बेस्ट के चक्कर में हम गुड को इग्नोर नहीं कर सकते, राइट।
हाँ।
बेस्ट के चक्कर में गुड को इग्नोर नहीं कर सकते और हम अपने देश को डीमोटिवेट नहीं कर सकते। जैसे जैसे सेल्फ कॉन्फिडेंस इंपॉर्टेंट होता है सक्सेस पाने से पहले एक इंडिविजुअल के लेवल पर, वैसे कंट्री को सक्सेस पाने से पहले nationalism, nationalism is, is the other word of self confidence, ठीक है।
हम्म
अगर हम सब नेशनलिस्ट होंगे, हम सब अपने देश को लेके गर्व करेंगे, ठीक है, in a healthy way, not in a egotistical manner. अगर हम गर्व करेंगे और हम अपने देश का मनोबल बढ़ाएंगे, आत्मविश्वास बढ़ाएंगे, तो हमारे देश और हमारे देश की जो जनता, क्योंकि देश बना किससे है, हम जैसे लोगों से बना है जो जज्बातों से चलते हैं, राइट।
हम्म सही बात।
हम कितना भी बोले कि हम फैक्ट्स एंड फिगर से चलते हैं, लेकिन at the very core we run through emotions, right. अगर आप स्टॉक मार्केट भी देखोगे, जो कि इतनी टेक्निकल चीज है, स्टॉक मार्केट को हम कहते हैं कि भाई ग्राफ से चलता है, नहीं भाई ग्राफ से नहीं चलता, दो, दो भावनाओं से चलता है, ठीक है। ग्रीड कि भाई मेरे को और पैसा कमा सकता हूं, या फिर फियर कि पैसा निकालो भाई, राइट।
हम्म
तो दो ही इमोशन से चलता है स्टॉक मार्केट। देश भी वैसे ही चलता है। तो देश में अगर कुछ बड़ा करना है तो पहले आपको देश में वो उत्साह लाना पड़ेगा, आपको नेशनलिज्म लाना, लाना होगा। और इस वजह से आ, मैं हमेशा फोकस करता हूं कि हम नेशनलिज्म लाए, और अगर क्रिटिसिज्म से तो हम क्रिटिसिज्म को भी सामने रखें, लेकिन हमारा जो फाइनल मैसेज हो वो थोड़ा एम्पावरिंग ज़्यादा हो करके। बट और दूसरे क्रिएटर्स भी है, उनका मे भी कुछ दूसरा स्टाइल है। अब देखो सबका, लेकिन आप सोचो अपना खुद का।
बस वही है, मतलब कहने का पॉइंट यही है कि जैसे इंडिया के लिए जितना स्पेस सेक्टर ज़रूरी है उतना यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट भी ज़रूरी है।
मैं यहाँ पे एक चीज़ बताता हूँ।
हाँ हाँ।
देखो, जब तूने ये चीज़ कहा ना कि जब ये चीज़ कहा कि लाइक मतलब ये एक सीखने के लिए है, ठीक है, सीखने के लिए तो डेफिनेटली है, लेकिन कोलैटरली यहाँ पे हमारी टेक्नोलॉजी भी डेवलप हो रही है, तो हमारा जो डिपेंडेंस है, हाँ हाँ हम्म
हम्म। मेरा कहने का मतलब बस वही था। मेरा कहने का मतलब यही है कि जैसे हम जितना करेंगे हम सीखेंगे, डेवलप होंगे।
हाँ। हाँ
अभी समझ कि हमारे पास पीएसएलवी था, उससे पहले अपना रॉकेट भी नहीं था, हमने खुद डेवलप किया है।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
इंजन, रॉकेट इंजन हमने खुद बनाए।
हाँ।
पीएसएलवी से हम जीएसएलवी में आए, मार्क थ्री फैट बॉय, जो कि अच्छे अच्छे कंट्रीज़ के ये को टक्कर देता है, ठीक है।
हाँ। हाँ। हाँ
और नासा की अगर बात करें तो नासा ने आज तक क्या डेवलप किया है रॉकेट में? सारा वो थर्ड पार्टी से करवाती है, वो खुद डेवलप नहीं करती है।
हम्म हम्म हम्म
स्पेस एक्स से लेती है, सैटर्न फाइव था उसका बढ़िया, पर वो स्पेस एक्स से लेती है, आउटसोर्स करती है, खुद से डेवलप नहीं करती।
हम्म
बट इसरो क्या है, इसरो खुद से बना रहा है, डेवलपमेंट कर रहा है। अभी इंडिया की अगर बात करें तो इंडिया में स्पेस ट्रक, स्पेस का जो फ्यूचर है, स्पेस का जो अम, क्या कहते हैं स्पेस सेक्टर है, वो काफ़ी तेज़ी से और बहुत अच्छे वे में, हेल्दी वे में डेवलप हो रहा है, एडवांस हो रहे हैं हम लोग।
हम्म। हाँ।
जैसे अभी चंद्रयान थ्री का देखेगा तो चंद्रयान थ्री में बहुत सारे ऐसे कंपोनेंट्स लगे हुए जो इंडिया के प्राइवेट स्पेस सेक्टर्स जो है उन्होंने बना के दिए।
हम्म।
इंडिया का जो प्राइवेट स्पेस सेक्टर है वो तो आता भी नहीं है, लोगों को उतना नाम भी नहीं पता होगा, लेकिन डेवलप हो रहा है, बन रहा है।
हाँ। बिल्कुल। पूरा एक इकोसिस्टम बन रहा है जो इकोसिस्टम बाद में ये चीज़ को फंड करेगा कि इंडिया में डिस्कवरीज और ज़्यादा तेज़ी से बढ़े, इंडिया में जो सैटेलाइट लॉन्चेस होते हैं, जो कंपनीज के टेक्नोलॉजिकल रिक्वायरमेंट्स है, जैसे फॉर एग्जांपल जियो अगर फाइव जी ला रहा है, सिक्स जी ला रहा है आगे चल के, ठीक है, तो भाई सैटेलाइट्स भेजने पड़ेंगे, फटाफट एरिया को कवर करना पड़ेगा।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म
अगर कोई नई टेक्नोलॉजी आती है जो कि हाई स्पीड में डेटा ट्रांसफ़र करा रही है या कुछ भी करा रही है, तो ये सब सैटेलाइट्स हेल्प करेंगे। अभी हम अपना खुद का हमने नेविगेशन सिस्टम निकाला है, तो वो एग्जैक्टली वो चीज़ ऑब्वियसली सैटेलाइट्स के थ्रू हो रहा है।
नाविक।
दूसरी चीज़ क्या है कि यहाँ पे दो चीज़ें हैं। पहला चीज़ तो ये है कि ये ज़रा सोच कि अगर हम इतने हाई लेवल के टेक्नोलॉजिकल फीट्स को अचीव करते हैं तो ग्लोबल इमेज क्या डेवलप होता है, इंडियंस को कैसे देखा जाता है?
हम्म
इंडियंस को ऐसे देखा जाता है कि भाई Indians can do it. Indians मतलब इंटेलिजेंट लोग, क्योंकि वर्ल्ड में कितने ही स्पेस प्रोग्राम्स हैं जो इतने बड़े बड़े फीट्स कवर कर रहे हैं।
हम्म
तो एक इंडियन और इंडिया की जो ग्लोबल इमेज है, ब्रांड है, India is a brand first, तो इंडिया का जो ब्रांड है ये इसको नेक्स्ट लेवल पे लेके आ जाता है, जिससे कि इंडिया के जो बिजनेस अपॉर्चुनिटीज है डेवलप होते हैं। लोग लोग यार ओलंपिक्स क्यों करते हैं, क्यों ओलंपिक्स किया जाता है? कंट्रीज काय को ओलंपिक्स करने के लिए सामने से वो लोग वॉलंटियर करते हैं कि भाई हमें हमारे इसमें ओलंपिक्स करना है। कितना खर्चा होता है, क्यों? क्योंकि वो उनको इकोनॉमिक बेनिफिट्स देता है। ये ये तो कोई काउंट ही नहीं करता। अब इंडिया ने जो चंद्रयान थ्री किया, अभी नील डिग्रास टाइसन यूएस में वीडियो बना रहे हैं, साइंटिस्ट, वो साइंस कम्युनिकेटर है, वो इंडिया के बारे में बोल रहे हैं, तो इंडिया की ग्लोबल इमेज किस लेवल पे वो हो रही है?
हम्म
मोदी जी जब जी ट्वेंटी में गए थे, उससे पहले आई थिंक ब्रिक्स में वो बात कर रहे थे एक अफ्रीका, साउथ अफ्रीकन प्रेसिडेंट के साथ, साउथ अफ्रीकन लीडर के साथ, तो बोल रहे हैं, और वो वीडियो कितना वायरल हुआ कि yes India has achieved this.
वही बात है। हम्म हम्म
हालांकि उसका फिर लोग थोड़ा मीम बनाने लग गए, राइट, बट वो वीडियो काफी ज्यादा वायरल हुआ। उससे इंडिया का इमेज कितना बढ़ रहा है, राइट, कि मतलब इंडिया ये सब फीट्स अचीव कर रहा है। अब ये इंडिया को इकोनॉमिक बेनिफिट्स देगा, क्योंकि अब जो दूसरे कंट्रीज है, वो कंट्रीज में जो कंपनीज है बड़े बड़े, वो ये समझ रहे हैं कि ओ इंडियंस में टेक्नोलॉजी डेवलप हो रहा है, यहाँ पे हम टेक्नोलॉजी कंपनीज ला सकते हैं। इंडिया कंज्यूमर मार्केट तो है, लेकिन यहाँ पे हमें स्किल्ड एम्प्लॉयज भी मिल सकते हैं जो हमारे बिजनेस को वहाँ पे सेट करने के लिए हेल्प कर सकते हैं।
हम्म करेक्ट।
ये चीज़ इंडिया को ओलंपिक्स जितना बिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्चा करने की जरूरत ही नहीं है, राइट। हम टेक्नोलॉजी भी डेवलप कर रहे हैं अपनी, मतलब ये चीज़ है।
हम्म
दूसरी चीज, और साथ में हम ग्लोबल इमेज भी क्रिएट कर रहे हैं। दूसरी चीज़ ये है कि लोगों को ऐसा लगता है कि भाई पैसा फेंको तमाशा देखो, मतलब हमने पैसा ले लिया, दो, दो सौ मिलियन डॉलर ले लिए, अब बस हो गया, बन गया, अभी सैटेलाइट बन जाएगा, ऊपर सीधा launch, mission to moon, mission to Mangal, mission Mangal हम सक्सेसफुली कर लेंगे।
हम्म
नहीं, यहाँ पे फेलियर्स एक पार्ट ऑफ द प्रोसेस है।
होते हैं।
तो मैं इलॉन मस्क का एक वीडियो देख रहा था, उसमें इलॉन मस्क खुद ये कह रहा था कि like it's all about numbers, it's all about numbers.
करेक्ट।
अगर आप बीस छोड़ोगे ना तो उसमें से कुछ लिमिटेड है जो कि सक्सेसफुल होंगे।
हम्म
It's about numbers, the more you, तो if you want to improve तो you should not be like कि आप एक जगह पे स्टक हो जाओ और बोलो, दिमाग लगाओ कि भाई टेक्नोलॉजी, कि भाई मैं कैसे बेस्ट रॉकेट बनाऊं।
हम्म
नहीं, आप अलग अलग डिजाइन ट्राई करो, करते जाओ करते जाओ, और फिर eventually it's like natural selection. Natural selection ऐसे ही तो है, एवोल्यूशन जो हम बोलते हैं, अलग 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 बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर्स।
हम्म
अभी ह्यूमंस में ही बारह स्ट्रक्चर्स थे, तेरह तेरह होमोनिड्स थे, वो अलग अलग तेरह होमोनिड्स में से सिर्फ हम ही सर्वाइव कर पाए क्योंकि we were the best structure.
हम्म
तो उसी तरीके से रॉकेट्स में भी होता है कि रॉकेट्स में नंबर्स है, जितने आप लॉन्चेस करोगे, जितना आपने मेक श्योर किया है कि, आ, कि you know आप बेस्ट से बेस्ट आउटकम के हिसाब से अपने हार्डवेयर को रख रहे हो, इंजन्स को बदल रहे हो, लॉन्चर्स, एरोडायनामिक्स, सबका ध्यान रख रहे हो, तो उतना ज़्यादा आपका जो स्पेस टेक्नोलॉजी है वो वो एनहांस होते जाएगा, होन होते जाएगा। It is a process. अगर वो प्रोसेस आप सोचोगे कि भाई इंडिया जब भी डेवलप्ड कंट्री बन जाएगी ना तभी हम अपना पहला रॉकेट लॉन्च करेंगे, नहीं हो सकता, क्योंकि आपको उतना ही समय लगेगा फिर बाद में वो चीज करने के लिए।
हम्म, नहीं हो सकता। इंडिया
तो वो फेलियर के प्रोसेस से गुजरना और टेक्नोलॉजी को समय देना, नॉलेज को समय देना कंपाउंड होने के लिए, ठीक है, ये भी ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसिडरेशन है जो लोग नहीं कंसिडर करते। ऐसा नहीं है कि हमने हम हम लाइक डेवलप्ड कंट्री हो गए मतलब हमारे पास बहुत पैसा है, <laughs> बहुत पैसा है तो हम स्पेस सुपर पावर बन जाएंगे पैसा फेंक के। भाई पैसा नॉलेज को नहीं खरीद सकता, और कुछ कुछ चीजें ऐसी होती है जो प्रैक्टिकल होती है, ठीक है। आप कितना भी पैसा फेंक दो, आप एक दिन में ड्राइविंग नहीं सीख सकते, आप एक दिन में स्विमिंग नहीं सीख सकते।
अभी सोचना, स्कूल जा रहे हैं, ठीक है, स्कूल जा रहे हैं, मेरे पास बहुत पैसा है, मैंने बैचलर्स की डिग्री खरीद ली, तो क्या मैं बैचलर्स हो गया, मैं ग्रेजुएट हो गया?
हाँ, वही तो है ना।
मैंने मैंने मास्टर्स की डिग्री खरीद ली।
अब आज अब आज अगर अपन बहुत पैसा दे के समझ लो हम सुंदर पिचाई के के सीट पे बैठ जाते हैं, क्या हम गूगल चला लेंगे?
हाँ, ऑब्वियसली not.
नहीं चला पाएंगे। गूगल एक कॉम्प्लिकेटेड इकोसिस्टम है जो नुक्स एंड क्रुक्स में कैसे काम करता है वो सिर्फ सुंदर पिचाई ही जानता है, और सुंदर पिचाई को सुंदर पिचाई बनने के लिए सदियां लग गए, राइट?
हाँ। हम्म। सही बात है।
तो आज अगर स्टार्ट नहीं करेंगे तो कब स्टार्ट करेंगे? दूसरी बात, लोग इतने सारे एडवांटेजेस नहीं देखते हैं ना कि इंडिया का इकोनॉमिक बेनिफिट भी हो रहा है। भाई पैसा तो कवर हो ही रहा है, टेक्नोलॉजी भी डेवलप हो रही है, it is like an investment.
हम्म।
देखो आज के टाइम पे कैपिटलिज्म ये कहता है कि पैसा को अपने बैंक में रखना सबसे खराब बात है, पैसे को इन्वेस्ट करो।
हम्म।
आज वो पैसे की वैल्यू दस है, कल को उसकी वैल्यू सात हो जाएगी।
हम्म।
आज वो दस को आपको कल के लिए बीस पच्चीस बनाना है, तो this is like an investment.
Correct.
ये हम इसके मल्टीपल बेनिफिट्स हैं।
तो अ, गौरव, मेरे पास काफ़ी सारे मतलब सवाल भी आते हैं।
हम्म
अ, मैंने एक पोस्ट डाला था और लोगों ने उसमें काफ़ी पॉजिटिव रिएक्ट किया, बहुत बहुत ज़्यादा मतलब अच्छा खासा रिप्लाई आ रहा है, लोग काफ़ी ज़्यादा शुरू से ही चाहते थे।
हम्म
तो उन्होंने थोड़ा तेरे बारे में पूछने को कहा है कि अम, जैसे बता कि तू जैसा है ऑन कैमरा जैसा है, क्या ऑफ कैमरा ज़िंदगी अलग होती है?
हम्म।
अ, शादी कर लिया है या नहीं किया? <laughs> और अ, ऐसी है कि मतलब लाइफ में कभी ऐसा फेस किया है कि यार अम, किस किसी जगहों में ऐसा लगा हो कि यार अ, जो मैं कर रहा हूँ वो सही कर रहा हूँ या फिर गलत कर रहा हूँ, ऐसा कभी कुछ इंसिडेंट अपना शेयर कर।
सो मतलब मैंने स्टार्ट कैसे किया था ना, ये मैं बताता हूँ कि obviously like every human being, मैं कोई भाई अलग तो इंसान हूँ नहीं, मैं जैसा हर इंसान है।
हम्म,
I feel कि बड़े से बड़ा स्टार में भी वो ह्यूमननेस है ही, क्योंकि हम सब same emotion, same neurotransmitters, same adrenaline, same cortisol, same stress hormone पे सेम रिस्पॉन्स, हर किसी का सेम बचपन, सेम इनसिक्योरिटीज।
हम्म,
तो मेरे लाइफ में एक इंटरेस्टिंग चीज़ थी जो कि जिसने मेरे ज़िंदगी को देखने का नज़रिया बदल दिया था, और आज शायद वो किसी और के लाइफ को भी थोड़ा सा डायरेक्ट करने में हेल्प करे। तो एक टाइम था जब भी सो मेरा जो मेरा जो एटीट्यूड था वो नेचुरली बहुत ही ज़्यादा क्यूरियस था, मतलब ओवर क्यूरियस, मतलब मुझे जानना है चीज़ों के बारे में। मुझे जब तक मेरे कन्विक्शन के हिसाब से मैं जब तक कन्विंस नहीं हो जाऊँ तब तक मुझे चीज़ों के पीछे का लॉजिक नहीं मिलेगा ना, तो मेरे दिमाग में वो एक ब्लॉक क्रिएट हो जाता था, एक ब्लैक होल क्रिएट हो जाता था, जो कॉन्स्टेंटली उसके आसपास की जो मतलब चीज़ों को सक करता था, मतलब एनर्जी और फोकस और अटेंशन सारी चीज़ों, मतलब मैं चीज़ों पे फोकस नहीं कर पाता था, मेरा ध्यान वहीं पे अटक जाता था। अब मैं इस चीज़ को सबसे बड़ी लाइबिलिटी समझता था, सबसे बड़ा बेन, सबसे बड़ा पेन, बेन और पेन दोनों समझता था। Because देख, अपन जब एक नॉर्मल लाइफ जीते हैं तो हमेशा ऐसा होता है कि आपको जो आप काम कर रहे हो उस पर आपको बहुत ज़्यादा फोकस करना है, आप खो नहीं सकते।
हम्म,
अगर आप खो गए तो आप धो दिए जाओगे, चाहे स्कूल हो चाहे वो अगर आप एक मतलब मैं तो कॉल सेंटर्स में जॉब कर रहा था तो वहाँ पे आपको बिल्कुल लाइक नाइन आवर्स का आपका शिफ्ट है तो आपको नाइन के नाइन आवर्स आपको प्रेजेंट रहना है, ठीक है, और आपको एक्टिव रहना है।
हम्म।
और स्कूल में भी आपको पढ़ाई पे ही फोकस करना है, आप स्कूल टेक्स्ट बुक के बाहर का कुछ पूछ नहीं सकते। तो इमेजिन करो एक ऐसा बंदा जिसका दिमाग कॉन्स्टेंटली इधर उधर घूम रहा है कॉन्स्टेंटली, और वो फील नहीं कर रहा कि भाई वो वो काम अच्छे से कर सकता है। अब इसमें थोड़े इनसिक्योरिटीज भी छिड़क दो, क्योंकि बचपन टीनेजर्स में किसको इनसिक्योरिटी नहीं होता भाई।
हम्म। सबको।
जो बोल रहा है मेरे को इनसिक्योरिटी नहीं था, तो वो इनसिक्योरिटी की वजह से ही बोल रहा है कि मेरे को कोई इनसिक्योरिटी नहीं था <laughs> राइट। तो हर किसी को इनसिक्योरिटी होता है। तो इनसिक्योरिटी प्लस नोइंग अबाउट मतलब विलिंगनेस टू अंडरस्टैंड थिंग्स कि दुनिया कैसे काम कर रही है, ये कैसे हो रहा है, वो हजारों क्वेश्चंस। ऑब्वियस सी बात है, मेरा पढ़ाई में और काम में इतना मन नहीं लगता था। मैं अपने आप को जोर ज़बरदस्ती करके ये काम करता था कि चलो सोसाइटी की ये ज़रूरत है इसलिए मुझे करना है। मैं इसको एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज समझता था। मैं अपने आप को एक विचित्र इंसान समझता था जो अपने भविष्य को लेके बहुत ही अनसर्टन था। फिर बाद में सवाल ये आया कि भाई वो वो चेंज वाला जो एक टाइम आया, वहां पे ये आया कि ऐसी कौन सी चीज़ है जो मैं कर सकता हूं जो मुझे बहुत अच्छा लगता है और जिसकी अपॉर्चुनिटी बाहर क्रिएट हो रही है। तो वो टाइम पे यूट्यूब ऑन द राइज था और मैंने देखा मार्केट में कि ये चीज़ की ज़रूरत है, लाइक साइंस, साइंटिफिक थिंकिंग, और मेरे जैसे लोग दुनिया में और भी रहेंगे। मैंने रिसर्च किया था, मुझे मालूम पड़ा था कि भाई ह्यूमन बींग्स तो नेचुरली क्यूरियस होते हैं, तो तू अलग नहीं है, you are nothing, you are nobody different. तो वो टाइम पे मुझे ऐसा लगा कि यार ऐसा हो सकता है कि मैं कोई विचित्र इंसान नहीं हूँ, पूरी दुनिया ही ऐसी है, जस्ट हमें इस समाज ने कंडीशन ऐसे कर लिया है कि बोला जाता है कि भाई अपने काम से काम रखो, ना दिमाग ज़्यादा दौड़ाओ, ना दिमाग ज़्यादा, ना ना ज़्यादा सवाल पूछो, क्योंकि मैं आपका बॉस हूँ, आप मुझे सवाल पूछोगे मुझे उसका जवाब नहीं मालूम, मेरे मेरी मेरा ईगो हर्ट हो जाएगा, तो चुप बैठो। मैं आपका टीचर हूँ, मुझे सवा, सवाल का जवाब नहीं मालूम तो मेरा ईगो हर्ट हो जाएगा। तो वो टाइम पे मुझे ये चीज़ प्रॉम्प्ट की कि भाई तू साइंस, ये जो तेरा काम है ना, तू अपने अंदर का जो ये जो ये जो क्यूरियोसिटी है इसको खोल दे और तू और रिसर्च कर। ये काम करने में तो तू नेचुरली अच्छा है और तुझे बहुत अच्छा मज़ा भी आता है, you don't, it doesn't feel like work to you.
हम्म।
और लोग भी है उनके अंदर भी दबी हुई है ये क्यूरियोसिटी। तो मैंने रिसर्च किया था, जैसे मैंने बताया कि curiosity is a natural emotion.
तो मुझे मालूम था इस चीज़ की मार्केट है बाहर, लेकिन यहाँ पे कोई है नहीं जो लोगों को अनलॉक कर रहा है। वो मोमेंट था जब मैंने रियलाइज किया कि मेरे अंदर कोई हिडन पोटेंशियल है जिसको मैं अभी तक डिसएडवांटेज समझ रहा था, लेकिन शायद वो मेरे लाइफ का सबसे बड़ा एडवांटेज है जो मेरे अंदर है, राइट।
हम्म।
तो I think हमारे हर किसी के लाइफ में ऐसा ही होता है, उनके पास कोई ना कोई एक ऐसा एक्स फैक्टर होता है जो कि समाज हमें बताता है कि उसमें कोई वैल्यू नहीं है।
हाँ।
हाँ, और हो सकता है कि समाज सही है, ऐसे ये कोई मोटिवेशनल लेक्चर नहीं है कि राइट आपके दिल में जज्बा है तो सब दुनिया को झुकना पड़ेगा।
हम्म।
देखो, मैंने रिसर्च किया था कि क्यूरियोसिटी हर किसी के अंदर है, लेकिन बाहर दिख नहीं रही, तो मे बी वो सोई हुई है, तो मैं अगर उनको जगाऊं तो नीड क्रिएट हो जाएगा।
हम्म।
लेकिन आप कोई ऐसा काम करते हो जिसका मार्केट ही बहुत छोटा है और उसका डिमांड ही नहीं है, और आप वो डिमांड को अनलॉक भी नहीं कर सकते, तो आपको शायद वो फील्ड में उतना मेहनत नहीं करना चाहिए। Always do your research, try as well, आप थोड़ा काम करके देखो ट्रैक्शन गेन कर रहा है कि नहीं, बट रिसर्च करो और फंडामेंटल से स्टार्ट करो। मैं ये कहना चाहूंगा।
हम्म, मतलब कहने का मतलब ये है कि गौरव जो है वो ऑन कैमरा और ऑफ कैमरा जो गौरव था वो भी नॉर्मली था,
हाँ, एग्जैक्टली, हर कोई,
बट वही है वही है कि जैसे लोग सोचते हैं कि यार ये तो अलग से एकदम पैदा हुआ है, इसको तो पहले से ही इतना समझ हो, तो ऐसा नहीं होता। सारे लोग नॉर्मल ही होते हैं, बस वही है कि लोग अपने भूख को मिटाने की कोशिश करते हैं, है ना।
हाँ, हम्म, आई थिंक आई थिंक यहाँ पे ना देखो, आप अपने, वही है बात, यही है कि आप अपने क्यूरियोसिटी को बंद मत होने दो, क्योंकि क्यूरियोसिटी की ऐसी चीज़ है ना, आपको आपके लाइफ में कहीं पे भी काम में आएगी।
हम्म।
आप जो भी कर रहे हो, आप साइंस से रिलेटेड काम नहीं भी कर रहे, फिर भी आपको उसमें सी-, क्योंकि देखो इंसान आगे कब बढ़ता है, जब वो वैल्यू डिलीवर करता है, और वैल्यू डिलीवर करने के लिए आपको नॉलेज होना ज़रूरी है, राइट।
हम्म।
अगर आपके पास नॉलेज ही नहीं है तो आप वैल्यू कैसे डिलीवर करोगे? Because अगर वैल्यू डिलीवर करना ईजी होता तो दुनिया की आबादी सेवन फिफ्टी करोड़, तो उतनी आबादी है, तो अगर आप वही काम कर रहे हो जो बाकी आपके जैसे लाखों लोग कर सकते हैं, तो फिर आप मार्केट में कैसे स्टैंड आउट होगे, राइट।
हम्म। तो वही बात है, मतलब कहने का मतलब ये है कि सभी नॉर्मल ही है, बट कुछ है जो इन प्रेशर्स से बाहर निकल पाते और कुछ निकल नहीं पाते।
हाँ, और दूसरी चीज़ मैं एक और एक चीज़ यहाँ पे बोलूँगा, देखो हर किसी में ना कुछ ना कुछ एक्स फैक्टर है, ठीक है, कुछ में मल्टीपल है, मल्टीपल चीज़ें हैं जो उनका एक्स फैक्टर है।
हम्म।
लेकिन मेरे को ऐसा लगता है कि एक कामयाब और एक नाकामयाब इंसान में डिफरेंस यही है कि कामयाब इंसान ढूंढ लिया और वो एक्स फैक्टर पे बहुत ज़्यादा काम किया और उसको रिफाइन करते गया, हार नहीं माना, मेहनत किया, और फिर बाद में वो ऐसा कुछ बन गया कि चार लोग के सामने वो स्टैंड आउट हो रहा है।
हम्म। करेक्ट।
और नाकामयाब इंसान अपने जो उस जो उसको पसंद नहीं वो ही चीज़ वो करते रह गया, क्योंकि वो समाज के अगेंस्ट कभी नहीं जा पाया, या फिर उसकी मजबूरी थी।
हम्म
मजबूरी के केस में देखो आप कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। हाँ, आप थोड़ा सा आप अपने आप पे ध्यान देके आप आइडेंटिफाई करके कि मेरी मजबूरी है, मेरे को इस मजबूरी से बाहर पहले निकलना होगा, आप कर सकते हो। लेकिन उसमें मैं ये नहीं कहूँगा कि मतलब कि मतलब you know कि आपकी लाइक कि आ, कि आपकी गलती उसमें है पूरी की पूरी, क्योंकि लाइक डेफिनेटली यहाँ पे लाइफ can be unfair.
हम्म
कोई एक इंसान है जिसको बेटर एजुकेशन मिल जाता है, कोई एक इंसान है जिसको अच्छा एजुकेशन नहीं मिलता है, तो जो अच्छा एजुकेशन जिसको मिला उसको हेड स्टार्ट ज़्यादा रहेगा लाइफ में, ठीक है, वो तो रहेगा। लेकिन आपकी अगर अभी मजबूरी है तो आप पहले वो मजबूरी को टेक केयर करो, फिर बाद में आप अपने सेल्फ डिस्कवरी पे ध्यान दो और अपने एक्स फैक्टर को पहचानो और फिर बाद में आगे बढ़ो। बट आपका एक्स फैक्टर पहला ढूंढना पहला स्टेप है।
हम्म
सेकेंड स्टेप है मार्केट में उसकी डिमांड को ढूंढना। अगर डिमांड नहीं है तो शायद आपको वो चीज़ परस्यू नहीं करनी चाहिए, ठीक है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मैं अपना बेस्ट भी दे दूंगा फिर भी डिमांड क्रिएट नहीं होगा, तो यार आप सक्सेस लाइक गुफा में जाके मेडिटेशन करके नहीं हो सकते हो। आपको कस्टमर्स चाहिए होंगे, आपको बायर्स चाहिए होंगे, आपको व्यूअर्स चाहिए होंगे सक्सेसफुल होने के लिए, राइट।
हम्म
तो अगर आप आपकी कोई आपकी कोई ऑडियंस ही नहीं है, आपके कोई कस्टमर्स ही नहीं है, डिमांड ही नहीं है उस चीज़ के, तो आप जो काम करते हो वो वैल्यूएबल कैसे कहलाया जाएगा, राइट। तो इस वजह से आ, दो चीज़ें ध्यान रखो, एक तो अपने हिडन टैलेंट को आइडेंटिफाई करना इंपॉर्टेंट है, और दूसरा ये कि मार्केट में बाहर उसकी <clears throat> क्या डिमांड है। <clears throat> फर्स्ट पार्ट जो है ना वो बहुत सारे लोग मिस कर देते हैं, क्योंकि सोसाइटी कांस्टेंट प्रेशर हम पे डालता है कि भाई आपको इंजीनियर बनना है, आपको डॉक्टर बनना है, देखो आपका दोस्त वो है, देखो वो आईआईटी एग्जाम क्रैक कर रहा है, वो यूपीएससी क्रैक कर रहा है, वो आईएएस की तैयारी कर रहा है। हर इंसान ये सोचता है कि भाई सक्सेस मतलब डॉक्टरी, सक्सेस मतलब आईएएस, सक्सेस मतलब, भाई आपका सक्सेस कुछ और हो सकता है।
हम्म
हो सकता है आपके हाथ में गिटार दे दो और आप अगले सुपरस्टार बन जाओ, आप आईएएस की तैयारी काय को कर रहे हो, राइट। <clears throat> आइंस्टाइन ने भी वो कहावत कही थी ना कि if you जज जज a fish fish's ability, a fish by its ability to climb a tree, it would live its entire life thinking it to be stupid.
हम्म, Correct है। तो बात वही है, अम, पहले का तो आंसर हो गया, दूसरा शादी कर लिया।
सही भाई, और आई थिंक मुंबई में ये उम्र में कोई शादी नहीं करता यार।
हाँ, तो ये काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहा था, <laughs> बहुत सारे लोगों ने ये पूछा था, तो शादी नहीं हुआ है। चल उसके बाद जैसे, अम, आते हैं अपने शुरुआत के दिनों में। तो शुरुआत में हमने काफ़ी अच्छे से, मतलब अच्छे से क्या, शुरुआत में हम सभी ने एकदम बेसिक से स्टार्ट किया था। बट तेरे को क्या लगता है जैसे आज का जो यूट्यूब है और जो पहले का यूट्यूब था, अभी अगर किसी को क्रिएटर बनना है तो उसको क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए?
हम्म। इस तरीके से समझो इसको कि इंडिया का मार्केट है, इंडिया के मार्केट में किसी ने कॉफ़ी पिया ही नहीं है। पहला बैच कॉफ़ी का आया, लोग टूट पड़े, लोग बोले भाई ये कॉफ़ी चीज़ क्या है भाई, मज़ा आ गया पी के।
हम्म।
किसी ने पिया ही नहीं है। असल में वो कॉफ़ी बहुत ही घटिया क्वालिटी की है, लेकिन फिर भी हाथों हाथ बिक रही है क्योंकि नई चीज़ है, लोग ट्राई कर रहे हैं, लोग पी रहे हैं, लोग को आनंद आ रहा है, मज़ा आ रहा है, डिमांड बढ़ रहा है उसका। एक पॉइंट आएगा जब ये बढ़ते डिमांड, बढ़ते बिजनेस अपॉर्चुनिटी को देख के हज़ारों कंपनीज आ जाएंगे कॉफ़ी बेचने के लिए। अब लोग कॉफ़ी में अलग अलग वेरिएशन के साथ आएंगे कि ये कॉफ़ी विद क्रीम है, ये कॉफ़ी में इलायची डाल के मिल रहा है, कॉफ़ी में ये वो करके। उसके बाद अगर आप बेकार क्वालिटी की कॉफ़ी बेचोगे ना, जानवर भी नहीं खाएंगे उसको, <laughs> जानवर भी मतलब वो भी देखेंगे नहीं उसके तरफ, क्योंकि वो बोलेंगे कि भाई इतनी अच्छी अच्छी ऑप्शंस अवेलेबल है तो मैं ये लेके अपने पैसे क्यों बर्बाद करूं। यूट्यूब में आज एग्जैक्टली यही हो रहा है। यूट्यूब में आज इतने क्रिएटर्स हो गए हैं कि अगर आप आ रहे हो और आप फुल फुल तरीके से कमिटेड नहीं हो, आप बेस्ट कंटेंट नहीं दे सकते, तो आप शायद अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। और बेस्ट कंटेंट देने का मतलब ये नहीं है कि बहुत हाई, मतलब आपको हाई प्रोडक्शन कंटेंट बनाना है।
हम्म।
अरे भाई कॉन्सेप्ट अच्छा रखो। अगर आप स्क्रिप्ट राइटिंग करते हो, स्क्रिप्ट ऐसा लिखो जो लोगों के दिल पे टच हो रहा है, जो लोगों को वैल्यू क्रिएट कर रहा है।
हम्म।
मार्केट में कुछ लूपहोल आइडेंटिफाई करो कि ऐसा कौन सा टाइप का कंटेंट है जो कंटेंट कोई बना नहीं रहा, मैं उसमें वेरिएशन लाके कंटेंट बनाऊंगा तो उसकी डिमांड अनलॉक हो जाएगी। जैसे मैंने अपने टाइम पे ये चीज़ देखा था कि क्यूरियोसिटी तो नेचुरल इमोशन है भाई, कोई क्यूरियोसिटी को साइंटिफिक मेथडोलॉजी, साइंटिफिक science के थ्रू क्यों नहीं कोई क्यूरियोसिटी को एक्सप्लोर कर रहा है, तो वो एक हिडन चीज़ था, कि हिडन वर्टिकल था जो कि अभी तक अनटैप्ड था।
हम्म।
तो अगर आप स्ट्रेटेजिक तरीके से आते हो और आप अच्छा कंटेंट कंटेंट डिलीवर करते हो, ऑल the while आपका माइंडसेट है value giving not value taking. ठीक है, अगर आप आ रहे हो यूट्यूब पे कि भाई मेरे को तो मिलियन सब्सक्राइबर तक पहुंचना है, मेरे को तो फेमस होना है, मेरे को तो इतना कमाना है,
आजकल जैसे आजकल जैसे कुछ शॉर्ट्स वाले हैं जो कि कुछ भी मतलब जनरली उठा के इधर उधर से फैक्ट वैक्ट डाल के दस दस मिलियन के चैनल्स कर चुके हैं, बट उनके पास अर्निंग के अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है।
हाँ,
वो ये नहीं सोचते कि मतलब वो उनको बस वही था कि मेरे पास मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं।
राइट, हाँ, उनका गेम मतलब उनका गोल ही ये था कि भाई मुझे मिलियन चाहिए, लो मिलियन आ गया। देखो अल्टीमेटली अभी जैसे तूने भी कहा था कुछ टाइम पहले कि, और ये मैंने फिर एग्जाम्पल दिया था कि जैसे अगर हम सुंदर पिचाई की जगह पे चले जाएंगे, हमने पैसे देके खरीद लिया, ठीक है, कल से टाइटल में आएगा Gaurav Thakur सीईओ गूगल, ठीक है, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है कि भाई मैं असल में मैंने वो सारी चीज़ें सीख ली जो सुंदर पिचाई ने सीखी है।
हम्म,
तो असल में it's journey that actually adds value, right? तो अगर आपने सही जर्नी से आप पास नहीं हुए हो, आपने आपने ऑडियंस को ध्यान में रखते हुए कि ऑडियंस को एक्चुअल वैल्यू कैसे देना है, कैसे उनके लिए बेस्ट कंटेंट बनाना है, वो माइंडसेट से अगर आपने काम नहीं किया है तो आपका जो एंटायर प्रोसेस था वो ही फ्लॉड था और एंड फाइनल डेस्टिनेशन में आपको सिर्फ टाइटल मिल जाएगा, बट आपने सीखा कुछ नहीं और अच्छा चांस है कि आपको टाइटल भी नहीं मिलेगा।
हाँ। हम्म। तो कहने का मतलब यही है कि जैसे आपको एक क्रिएटर बनने से पहले पहले एक ऑब्जर्वर बनना होगा।
हम्म।
चीज़ों को ऑब्जर्व करो, पहले ये देखो कि क्या मेरा वीडियो मैं खुद ही देख रहा हूँ, मेरे को खुद नहीं पसंद आ रहा,
राइट, वो I think general rule of thumb है कि अगर वो चीज़
और क्या मैं वैल्यू दे रहा हूँ, तो फिर लोग कहाँ से देखेंगे। तो आज के इस podcast में हमने काफ़ी ज़्यादा टाइम बिताया है और कितना टाइम हो गया होगा, तीन घंटे लगभग।
भाई पता नहीं यार, समय तो उड़ गया, समय तो बह गया झरने की तरफ।
यार ऐसे ऐसा टाइम पार हुआ, ऐसा टाइम पार हुआ ना, मतलब हमें भी एकदम पता नहीं, बहुत अच्छा।
और अभी ऐसा लग रहा है हमने सिर्फ वन परसेंट टॉपिक ही डिस्कस किए।
हाँ, तो जो है अभी भी बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं जो हमने अभी तक डिस्कस किए नहीं हैं, और हम चाहेंगे कि आगे भी हम जो है इस ऐसे ही कॉन्वर्सेशन करें, क्योंकि जैसा कि हमने डिस्कस किया कि आज का जो ज़माना है ये कोलैबोरेशन का ही ज़माना है। और
कोलैबोरेशंस का भी है और दूसरा ये है कि यार हम लोग जो है वो ऑडियंस के सामने लाना बहुत ज़रूरी है, राइट?
करेक्ट,
तो जैसे अब मैंने बताया कि लाइक पूरा कॉन्वर्जेशन फ्लो में चला गया, कहीं पे ऐसा लगा ही नहीं कि हम कंटेंट बना रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि हम बस बात कर रहे हैं, you know एक कॉन्वर्जेशन हो रहा है अच्छा साइंस के बारे में।
हाँ।
तो I think uh, ये लोगों को भी मालूम पड़ना चाहिए कि लाइक हम एक्चुअल में हम सिर्फ वीडियो बनाने के लिए हम साइंस साइंस नहीं करते, we are actually so crazy about science because science scientific नज़रियों से चीज़ें देखोगे तो दुनिया जीने का एक अलग ही मज़ा आता है।
हाँ। करेक्ट। तो यही था। I hope कि आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा, और अगर आप चाहते हो कि हम वापस से ऐसे कभी करें तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दो और जितना हो सके शेयर करो, तबाही मचा दो, क्योंकि साइंस के जो फील्ड है, साइंस अपना इंडियन साइंस का जो फील्ड है, ये इसमें काफ़ी सबसे बड़ा ही कह लो कोलैबोरेशन है आ, साथ में आने का, क्योंकि बहुत ज़्यादा डिमांड थी। तो बस मैंने अपना काम कर दिया, आप अपना काम करो और जितना हो सके वीडियो को शेयर करो। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना। कुछ कहना चाहते हैं?
अच्छा, जाने से पहले एक सवाल पूछना चाहूँगा मैं, मतलब सवाल मतलब एक टास्क है।
ओके। हम्म।
तो जैसे मालूम है कि इंस्टाग्राम का मेरा वो जो अंडे वाला वीडियो था बहुत वायरल हो गया था, तो अभी क्या आप लोग को वो कॉन्सेप्ट समझ में आया?
हम्म।
अगर नहीं, अगर आया तो यस बोलो, बहुत अच्छी बात है, आप जीनियस हो। बट अगर नहीं आया तो आपका आगे का क्या एक्शन होगा?
हम्म।
क्या आप बोलोगे कि भाई मुझे नहीं समझ में आया तो छोड़ रहने दे, मैं आगे बढ़ता हूं, या फिर आप थोड़ा सा रिसर्च करोगे और ये podcast को एज अ रेफरेंस यूज़ करोगे और दूसरे वीडियोस भी चेक करोगे जो आपको अच्छे से समझा रहे हैं, ठीक है। I think एक वेरिटासियम का भी वीडियो अच्छा है जो ये बताता है कि gravity is not a force करके।
हम्म। हम्म।
तो आप ऐसे और दूसरे वीडियोस देखोगे और ये कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझोगे ताकि आपको दुनिया के बारे में ये फैक्ट रियलाइज हो कि भाई दुनिया जैसी दिखती है वो असल में वैसी है नहीं बहुत जगहों पर, राइट right? और science का मतलब ही ये है कि एविडेंसेस के बेसिस पर अपने कॉमन सेंस को थोड़ा सा साइड में रखो और जो एक्चुअल एविडेंस है जो हम एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू प्रूफ कर पा रहे हैं, जिसके जो कि एक्यूरेट है क्योंकि उसके बेसिस पर टेक्नोलॉजी बन रही है और उसके बेसिस पर रियलिटी को हम अच्छे से प्रेडिक्ट कर पा रहे हैं कि आगे क्या होगा, तो उस चीज में आप बिलीव कर पाओ। तो यही मेरा मैसेज होगा। तो गाइस नीचे कमेंट्स में लिख के बताना कि आपको वो कॉन्सेप्ट समझ में आया नहीं, अगर नहीं आया तो कहाँ से आप कैसे रिसर्च करोगे और आ, आप you know उसके बाद आके यहाँ पे भले मैसेज कर दो कि मैं अभी समझ गया।
चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया रहा गौरव तुम्हारे साथ मिलके, और हमारे दो मुलाकात होती रहती है बट ऑन स्क्रीन अभी हुई। तो थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए, और लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। बाय बाय, टेक केयर और जय हिंद।
जय हिंद।